वेलकम बच्चों, मैं प्रवीण अरोड़ा टीम CLC से आज अपन बात करने जा रहे हैं DCM test series for JEE 2021 के लिए, जो आपकी टेस्ट सीरीज है 20 नंबर। यहाँ अपन पेपर डिस्कस करेंगे हाइड्रोकार्बन, HALOGEN DERIVATIVES और GRIGNARD REAGENTS। ये आपका टॉपिक था, इस टॉपिक से रिलेटेड आपने पेपर दिया, अच्छा हुआ होगा। अगर फिर भी उसमें किसी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है बच्चों तो उसका अपन सॉल्यूशन देखते हैं क्या है। देखिए बेटा, सबसे पहले अपन सेक्शन ए की बात कर रहे हैं। सेक्शन ए में क्या है? The section contain 13 single choice question. यहाँ अपन कहें इस सेक्शन में 13 क्वेश्चन आएंगे, 1 से 13 तक, तो वो सिंगल चॉइस के क्वेश्चन है। एंड 3 पैराग्राफ, इसी सेक्शन ए में 3 पैराग्राफ भी हैं। In paragraph there are 2 question, तो uh, जो 3 पैराग्राफ है, पैराग्राफ के साथ आपके टू टू क्वेश्चन भी रहेंगे, तो ओवरऑल 3 पैराग्राफ में 6 क्वेश्चन वो रहेंगे, 13 क्वेश्चन ये रहेंगे। Each question has 4 option, 1 2 3 4। तो यहाँ जो आपके पास फर्स्ट 13 क्वेश्चन है और उसके बाद जो 6 क्वेश्चन है, इन सब में ऑप्शन 4 रहेंगे। Only one of these 4 option is correct. In 4 option में से सिंगल वन आपका करेक्ट होगा बेटा, और you will be awarded 3 marks for correct answer और minus one marks for incorrect answer. तो सही जाने पे बच्चों मार्क्स मिलेंगे 3 और गलत हो जाने पे माइनस वन, नेगेटिव मार्किंग है बेटा। चलिए तो देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले कह रहा है SN1 and SN2 product are same with, आपके पास मॉलिक्यूल गिवन है बेटा और मॉलिक्यूल में कंडीशन है SN1 या SN2 pattern, कहीं किसी भी पैटर्न से अपन रिएक्शन करवाएं तो प्रोडक्ट सेम आएगा। और यहां पे अपन ये भी कह रहे हैं एक्सक्लूडिंग स्टीरियो आइसोमर, ये जो कंडीशन एप्लीकेबल है उसमें ये भी है कि स्टीरियो आइसोमर जो हैं उनके स्टीरियो आइसोमर यहाँ पे अपन एक्सक्लूड कर रहे हैं। स्टीरियो पे नहीं सोचेंगे अपन, सिर्फ स्ट्रक्चरल के पॉइंट ऑफ व्यू से अपन को देखना है। तो देखो बेटा जी, फर्स्ट जो ऑप्शन है ये इसके अकॉर्डिंग परफेक्ट नहीं है, ये अपन को नहीं लेना चाहिए। रीजन उसका, अगर मैं यहाँ SN1 कराना चाहूंगा तो Br को लिविंग ग्रुप की तरह रिमूव करूंगा और 2 डिग्री कैटायन को फिर मैं अपडेट करके यहां लेके जाऊंगा इस लोकेशन पे 3 डिग्री, क्योंकि SN1 में आपको मालूम है रीअरेंजमेंट होता है, तो इसलिए इसमें SN1 का प्रोडक्ट अलग होगा और SN2 में रीअरेंजमेंट का चांस नहीं होता, तो जहां Br add है वहीं न्यूक्लियोफाइल की एंट्री होगी, तो ये तो अपना आंसर नहीं है। सेकंड में जाएं, सेकंड में भी ऐसा ही है बेटा, आपका ये वाला जो कार्बन है ये 1 डिग्री, यहां से जब आप लिविंग ग्रुप रिलीज कर देंगे तो फिर आपका कैटायन रीअरेंज हो सकता है SN2 के लिए, सॉरी SN1 के लिए, लेकिन SN2 में एज यूजुअल जहां Br है वहीं पर अटैक कराएंगे, तो SN1 SN2 का प्रोडक्ट डिफर डिफर होगा, ये भी ऑप्शन छोड़ दीजिए। थर्ड में जाइए बेटा, थर्ड में ये Br रिमूव होके यही न्यूक्लियोफाइल आए, ये तो है SN2, और ये Br रिमूव होके यही न्यूक्लियोफाइल आएगा, क्योंकि अगर आप रिएक्शन SN1 भी करा रहे हैं बेटा तो आपके पास Br रिमूव करने के बाद ऐसा कैटायन होगा और उसको अपडेट करने का, रीअरेंज करने का कोई ऑप्शन नहीं है बेटा। अगर अपन चाह रहे हैं हम यहाँ जाएं यहाँ जाएं, तो रीअरेंजमेंट का एक रूल है बच्चों, न्यू फॉर्म प्रीवियस से Best होना चाहिए। तो अभी आपके पास प्रेजेंट में जो कार्बोकैटायन है वो फोर अल्फा एच कंटेनिंग है। अगर आप इसको कहीं माइग्रेट भी करते हैं, हाँ ऐसा तो पॉसिबल होता नहीं है कि अपन यहां से एच उठा के इसको डायरेक्ट थ्री डिग्री बना लें, ऐसा आप सोच रहे हैं तो बच्चों ये रीअरेंजमेंट का रूल ही नहीं है। रीअरेंजमेंट में one two one two migrate होते हैं और हर माइग्रेशन में नेक्स्ट वाला जो कैटायन है प्रीवियस से Best होना चाहिए। तो इसलिए ये ये वो स्पीसी है, ये वो मॉलिक्यूल है जिसमें एस एन वन में भी रीअरेंजमेंट का चांस नहीं है, तो नहीं है तो यहाँ पे S N one S N two दोनों ही केस में बी आर की लोकेशन पे ही न्यूक्लियोफाइल एंटर करेगा। यही आपका आंसर है बेटा। और स्टीरियो के पॉइंट ऑफ व्यू से अपन इसमें देख नहीं रहे हैं, स्टीरियो उसने कहा एक्सक्लूड है। स्टीरियो की बात करते फिर अपन जरूर कहते कि भाई ये वाला बी आर जो है अबव द प्लेन है या बिलो द प्लेन है, बैक अटैक होगा फ्रंट अटैक होगा, तो फिर अपन इसमें भी नहीं कह सकते थे, लेकिन स्टीरियो एक्सक्लूड है इसलिए अपन कह पा रहे हैं। नेक्स्ट वाला जो है ये भी आपका आंसर नहीं है बेटा, बी आर को यहीं रिमूव करके यहीं न्यूक्लियोफाइल एंटर करोगे एस एन टू, लेकिन अगर आप अपडेट करोगे तो यहां से नेक्स्ट वाली लोकेशन थ्री डिग्री पे जाओगे, ठीक है बेटा। तो ये आंसर आपका रहेगा थर्ड, जहां S N one S N two दोनों ही पैटर्न, लेकिन एक्सक्लूडेड स्टीरियो, स्टीरियो स्टीरियो की बात अपन उसमें नहीं कर रहे, ओनली स्ट्रक्चरल की बात कर रहे हैं। तो बेटा ये एक ऐसा ऑप्शन रहेगा, इस ऑप्शन में अपन कहें तो आपके पास आपके पास ये वाली एक लोकेशन रहेगी, वन कराइए टू कराइए, जहां पे आपने अटैक करना है, तो यही फाइनल आंसर है बेटा। चलिए नेक्स्ट देखिए बेटा इसके बाद। हाँ जी बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू में देखें तो क्या है, आपको एक एसिमेट्रिक एल्कीन गिवन, एक ऐसी ईन जिसके अंदर अपन कहें तो डबल बॉन्ड की दो टाइप की ओपनिंग हो सकती है, थ्री डिग्री कैटायन भी बन सकता है, टू डिग्री भी बन सकता है। आप वहां कुछ ऐसा लीजिए जो इस ईन के ऊपर OH एंड Br की एंट्री करते, क्योंकि जो मेथिल है वो तो ऑलरेडी पहले से अवेलेबल है आपके पास, तो OH और Br और वो भी एंटी। तो वैसे तो ये डायरेक्ट एक इंफॉर्मेशन की भी बात है, एक एल्कीन के ऊपर अपन एंटी एडिशन में हेलोजिनेशन, हाइपोहेलस या अपन कहें तो ऑक्सीमर्क्यूरेशन, डीमर्क्यूरेशन, ऐसी कुछ रिएक्शन पढ़ते हैं, और या NOCl। तो यहाँ पे OH और Br के लिए आपको मालूम है HOX लेना पड़ता है, HOX या फिर अपन कहें तो वाटर और हेलोजन का कॉम्बिनेशन ले लो तो भी एक ही बात। तो यहां इन फोर ऑप्शन को अगर अपन देखें तो इस तरह का ऑप्शन यहां पे आपके पास फोर नंबर पे गिवन है।
फोर में फर्स्ट नंबर पे बी are to water और सेकंड कुछ लेना ही नहीं पड़ा, बिल्कुल ऐसा हो सकता है, बिल्कुल ऐसा ये लेते हैं तो इसका मतलब बच्चों एच ओ बी आर ही है, क्योंकि बी आर, बी are to का अटैक कराओगे तो बी are to में से बी आर इलेक्ट्रोफाइल होगा, बी आर न्यूक्लियोफाइल होगा। और जो वाटर है आपका, आपको मालूम है वाटर की प्रेजेंस में ये अच्छी न्यूक्लियोफिलिसिटी शो नहीं कर पाएगा, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है तो वाटर OH देगा, तो एक बी आर प्लस मिल जाएगा और एक OH माइनस मिल जाएगा, तो आप उसको यूं से देखिए ये है। लेकिन अगर अपन बाकी ऑप्शन पे भी बात करें कि बाकी क्या दिए हुए हैं, क्योंकि ठीक है हमें सीधा सीधा स्टेट इंफॉर्मेशन में ये भी मिल रहा है, बाकी में आप देखो बच्चों आपको बी are to दिया क्लोरोफॉर्म, तो अगर आप ये लेते तो यहां पे बी आर बी आर add होता, बी आर ओ एच नहीं, B R B R N T. और फिर अगर आप एन ए ओ एच की रिएक्शन करवाते तो बी आर बी आर की एक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में वो कन्वर्ट हो जाते ओ एच ओ एच में, तो ये अपन को लेना नहीं चाहिए। अब बात आती है बच्चों जो सेकंड ऑप्शन दे रखा है एन ए ओ एच, तो डायरेक्ट अगर आप इस एल्कीन पे एन ए ओ एच की रिएक्शन करवाएं तो बेटा स्टार्ट होने का कोई पॉइंट ही नहीं है, डायरेक्ट न्यूक्लियोफाइल की एंट्री एक ईन पे कैसे होगी, तो ये ये इसलिए काम का नहीं। तीसरे में जाएं बी एस थ्री और फिर H two O two basic medium में, पूरी रिएक्शन का नेम होता है बच्चों हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। अब हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में तो हम ये पढ़ते हैं A M K R water add होना, तो बोले तो इसका मतलब यहां पे वाटर ऐड होता तो वाटर जैसा ऐड कुछ नहीं है, यहां जहां आपने बी आर लगा रखा है वहां पे आपका क्या आता OH, और अगर आप एच बी आर से रिएक्शन कराते एस एन वन रिएक्शन होती हुई वो OH, जो, जो बी आर यहां पे आपने OH लगाया वो बी आर में कन्वर्ट होता और एस एन वन थी तो वो बी आर भी यहां जाता। तो ओवरऑल बाकी कोई ऑप्शन सुटेबल नहीं है, बिल्कुल सीधा सा है B R two H two O, या फिर इसकी जगह वो देना चाहता अपन को तो एक ऑप्शन और दे सकता था, और वो मैंने बोला बी are to water दे सकता था बेटा। ठीक है, समझ में आई? तो ये अपना फाइनल आंसर रहेगा सेकंड के लिए। चलो बेटा नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं बेटा। थ्री नंबर क्वेश्चन में देखिए बेटा क्या कहना चाह रहा है अपन को। थ्री में the major product for the given reaction, आपको एक मॉलिक्यूल गिवन है, आपको रिएजेंट गिवन है, उसका मेजर प्रोडक्ट आपको बताना है। तो देखो बच्चों क्या करना है, आपको ये दिया हुआ हेलोजन बी are to, अकेला हेलोजन है, साथ में जो मीडियम है, मीडियम वैसा नहीं है जैसे अभी पहले वाली रिएक्शन में देखा, बी are to के साथ अगर आप लेविस एसिड लेते हैं तो सिर्फ हेलोजिनेशन, B R two C C L four में लेते हैं तो भी हेलोजिनेशन, और बी are to के साथ अगर अपन वाटर लेते हैं तो फिर वहां उसका न्यूक्लियोफिलिक पोर्शन आ जाता है। लेकिन यहां अपने पास सिर्फ बी are to है, तो इसका मतलब इलेक्ट्रोफाइल भी बी आर प्लस है और न्यूक्लियोफाइल भी बी आर माइनस, ऐसा होगा। लेकिन आपके सामने जो मॉलिक्यूल है उसका जो ये वाला सेगमेंट है बेटा, ये इस बी आर प्लस को एंट्री देगा और क्या बनाएगा, ब्रिज्ड कार्बोकैटायन। ठीक है, तो यहां पे अपन कुछ इस तरह का सा देखेंगे।
इसमें अपन कहें तो <clears throat> अपने पास रहेगा ये ऑप्शन, ये ये आपका मॉलिक्यूल था, और यहां पे अगर मैं कहूं तो Br की एंट्री से इस तरह का एक सेतु यहां पे निर्माण होगा, ब्रिज यहां पे बनेगा, ठीक है। सेतु धन आयन बनता है, हेलोनियम आयन बनता है, नॉन क्लासिकल जो रीअरेंजमेंट नहीं करता। अब बात आती है कि अब इसके बाद Br माइनस अटैक करेगा क्या? नहीं बच्चों, बिल्कुल Br माइनस अटैक करता, लेकिन यहां पे अगर ये OH इस मॉलिक्यूल में दिया हुआ ना होता तो वहां पे ऐसा ऑप्शन अपन सोच सकते थे। पर अब यहां पे एक चांस और बन रहा है, वो क्या, ये ये OH का जो न्यूक्लियोफाइल है, ये जो लोन पेयर है, ये यहां पे अटैक कर दे। अब आप सोचेंगे सर वहां क्यों नहीं? भाई आपको मालूम है, आपको हेलोजिनेशन जो होता है उसमें रीअरेंजमेंट तो नहीं करना होता, पर अटैक तो एमकेआर करना ही होता है। तो आप टर्मिनल कार्बन पे क्यों जाएंगे, इस टू डिग्री पे जाएंगे। तो बेटा इस बॉन्ड को यहां ओपन कर दो, ये हट जाएगा। तो ओवरऑल ऐसा करने से क्या होगा बेटा, यहां एक, ये दो, ये तीन, ये चार और एक ऑक्सीजन, टोटल पांच की एक रिंग बनेगी, और ऐसी रिंग बनेगी जिसमें एक ओ भी होगा। भाई ये तो फोर मैंने कार्बन बता दिए, एक ऑक्सीजन बता दिया, और आपको मालूम है जैसे ही अटैक होगा ये H तो यहां से रवाना हो जाएगा, क्योंकि अटैक करते ही O पे क्या आएगा, प्लस, प्लस आने पे H को हटना होगा, और ये हट के दूसरी साइड। अब देखो क्या है, मैंने यहां पे एक, दो, तीन, चार और पांच को लेकर के एक रिंग तो बना ली, लेकिन कुछ और भी बचा। उस रिंग में आप ये देखो बच्चों, एक ऑक्सीजन जिस कार्बन पे अटैच हो रहा है, इस पे अटैच हो रहा है, तो ऑक्सीजन एक कार्बन से बॉन्डेड है, वो जिस कार्बन पे भी बॉन्डेड है उसके ऊपर आपको क्या लिखना है, CH2 और फिर Br। तो आपका ऑक्सीजन जो है बच्चों या तो यहां अटैच है या यहां अटैच, दोनों में से किसी पे भी आप क्या लगा दो, CH2Br। ऐसा सा प्रोडक्ट होना चाहिए। देखो बच्चों आपके सामने है, अगर अपन देखें तो ज्यादा कोई चक्कर ही नहीं है। ये रहा अपने सामने, ये ये ऑप्शन आपके पास रहा बिल्कुल ऐसा ही, और यहां पे इसने इसको भी वेज डैश में दिखा दिया, तो बिल्कुल अपन को मालूम है sp3 carbon है, हो सकता है ऐसा, कोई दिक्कत नहीं। तो रीजन उसका क्योंकि इंट्रा रिएक्शन के चांसेस ज्यादा है। बाकी पे भी अगर आप सोचें तो एक Br और एक ये CH3, जब कुछ नहीं दिया तो ये CH3 है, तो बेटा ये तो वैसे भी नहीं बनता। अगर आप सिर्फ और सिर्फ पूरे मॉलिक्यूल में यहीं पे रिएक्शन कराने का मानस बनाते तो Br Br लगाओ ना, एंटी लगाओ ना, तो यहाँ पे तो जगह ही खाली छोड़ दी, तो ये ऑप्शन वैसे ही गलत है। यहां पे HOBr कैसे कर सकते हो आप, आपके रिएजेंट में OH कहां है, तो ये ये वाले ऑप्शन का ऐसे मतलब नहीं है। अब बचा ये और HOBr, तो ये भी नहीं है बच्चों। तो ज्यादा अगर आप थोड़ी ऑप्शन की मदद ले ले तो ज्यादा कुछ करना भी नहीं था, डायरेक्ट समझ में आ रही थी बात। चलो बच्चों, तो यहां पे फाइनल आंसर रहेगा आपका टू नंबर, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद, तो ये ये इसका फाइनल आंसर रहा। भाई यहां पे आप हेलोनियम बनाओ और फिर इसको अटैक करा दो, एक रिंग बनेगी, रिंग वाला ऑप्शन ही एक सिंगल वन था।
नेक्स्ट देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। फोर में देखिए बेटा क्या कहता है। फोर में वो आपसे कहना चाह रहा है, in the given pair of reaction in which pair the second reaction is more reactive than first toward S N two. देखो बच्चों, एक तो आपको ये देखना है कि सेकंड वाली रिएक्शन, इधर आपको फर्स्ट दी है, इधर आपको सेकंड दी है, सेकंड वाली जो है वो मोर रिएक्टिव होनी चाहिए, लेकिन उसमें मैकेनिज्म कौन सा अप्लाई हो रहा हो, एस एन टू। चलो देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने देखा मेरे पास एथिल क्लोराइड था और उसके ऊपर एथॉक्सी अटैक कर रहा था और एक प्रोडक्ट बन रहा था। एथिल क्लोराइड पे ही मैंने एथेनॉल का अटैक करवाया और वो एक प्रोडक्ट बन रहा था। तो मुझे मालूम है बच्चों, अगर एस एन टू होती है तो वहां एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल की रिक्वायरमेंट होती है और नेगेटिव वाला न्यूक्लियोफाइल न्यूट्रल से स्ट्रॉन्ग होता है। तो बेटा ये नेगेटिव है और वो न्यूट्रल है, तो इसका मतलब ये अपने ऑप्शन में नहीं आ सकता। रीजन, क्योंकि अपन को तो सेकंड वाले की रिएक्टिविटी मोर चाहिए और एस एन टू में चाहिए, तो ये ऑप्शन ठीक नहीं है। सेकंड ऑप्शन में जाओ बच्चों, एथिल क्लोराइड पे आपने एथॉक्सी का अटैक कराया, ठीक, और एथिल क्लोराइड पे आपने थायो एथॉक्सी का मतलब सल्फर ले लिया। तो अगर आप ये अटैक करा रहे हैं इसके अंदर, तो यहां मुझे लग रहा है ये ज्यादा सूटेबल है, ये अपना आंसर हो सकता है, बिल्कुल है ये वाला आंसर। रीजन उसका, क्योंकि अगर अपन यहां पे देखें तो एथॉक्सी और थायोएथॉक्सी दोनों में से ज्यादा बेटर न्यूक्लियोफाइल कौन सा होगा, ये। रीजन उसका, वैसे दोनों नेगेटिव है, लेकिन ऑक्सीजन से सल्फर का साइज बड़ा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, ज्यादा अच्छा डोनर होगा, ज्यादा अच्छी न्यूक्लियोफिलिसिटी शो करेगा, अच्छा न्यूक्लियोफाइल है तो एस एन टू में अच्छा रेस्पॉन्स देगा सेकंड वाला। और यही अपना क्वेश्चन था, सेकंड रिएक्शन मोर रिएक्टिव होनी चाहिए एस एन टू के रेस्पेक्ट में, तो बिल्कुल सेकंड दीजिए। बाकी देख लो बच्चों, आप एथिल क्लोराइड पे मेथॉक्सी का दो मोल लेके अटैक करा रहे हो, उसी एथिल क्लोराइड पे एक मोल लेके करा रहे हो, तो आपको मालूम है बच्चों एस एन टू रिएक्शन, अब रिएक्शन बिल्कुल same, attacker same, molecule same, सीधी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, पर अगर एस एन टू है तो न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन का भी तो रोल रहता है रिएक्शन में, उसकी कंसंट्रेशन इंक्रीज करते हो तो रिएक्टिविटी इंक्रीज होती है। तो बेटा कंसंट्रेशन यहां हाई है, टू मोल का मतलब हाई है, मतलब रिएक्टिविटी फर्स्ट की ज्यादा है, मतलब अपना आंसर नहीं है ये, ठीक। फिर लास्ट में जाएं, आपने एथिल ब्रोमाइड पे इस पूरी स्पीसी का अटैक कराया, उसी एथिल ब्रोमाइड पे इसका अटैक कराया, तो अगर दोनों में देखें बच्चों वो ट्राइफिनाइल फास्फीन है और यहां ट्राइफिनाइल अपन कहें तो नाइट्रोजन यहां पे ले रखा है। तो जैसे आप सेकंड में कह रहे थे कि एथॉक्सी और थायोएथॉक्सी में से थायोएथॉक्सी बेटर न्यूक्लियोफाइल है, तो इन दोनों में अगर आप कंपेयर करें तो ये ज्यादा बेटर है, लोअर ईएन का बिग साइज का, तो एस एन टू के लिए ये ज्यादा बेटर होगा। तो बेटा ये अभी अपना आंसर नहीं, आंसर तो वैसे आ गया था, बाकी चीजों पे अपन देख रहे थे कि बाकी ऑप्शन क्या है, ठीक है। चलो बेटा नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद सेकंड आंसर इसका रहेगा फाइनली।
क्वेश्चन नंबर, ये अपना फोर नंबर क्वेश्चन हुआ। फोर के बाद देखें अपन तो फाइव नंबर, फाइव नंबर क्वेश्चन में देखिए बेटा क्या कहा जा रहा है आपसे। फाइव नंबर में आपको कह रहा है वो क्या, चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। भाई आपके पास फोर स्टेटमेंट है, फोर में लास्ट है ऑल ऑफ these, अगर थ्री के थ्री करेक्ट हुए तो ऑल ऑफ these they देंगे। चलो चेक करते हैं बच्चों स्टेटमेंट को। सबसे पहले कहता है कि इस मॉलिक्यूल पे आप एनबीएस की रिएक्शन करवाइए तो प्रोडक्ट इज ऑप्टिकली इनएक्टिव। तो बेटा जी कंसेप्ट आपको मालूम होगा कि डबल बॉन्ड से नेक्स्ट कार्बन का जो H होता है जिसको अपन एलाइलिक H कहते हैं, बेंजीन रिंग से नेक्स्ट कार्बन का जो H होता है जिसको अपन बेंजाइलिक H कहते हैं, इन एलाइलिक या बेंजाइलिक H को अपन एनबीएस या एनसीएस से क्या करा पाते हैं, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन। तो इसका मतलब ये ये जो बीच की लोकेशन है ये बोथ साइड से डबल बॉन्ड वाली है, तो इसका मतलब बीच की लोकेशन का नेम क्या कहोगे, एलाइलिक। और एलाइलिक लोकेशन पे क्या प्रेजेंट है, HB है, तो उस H को निकाल के आप उसकी जगह एनबीएस की वजह से क्या रखोगे, Br। तो इसका मतलब प्रोडक्ट कुछ इस तरह का सा अपना बनेगा यहां पे। अब ऐसा बनेगा और इसके लिए कह रहा है कि ये जो है प्रोडक्ट इनएक्टिव है, बिल्कुल इनएक्टिव है। आप बताओ ये ये कोई कायरल कार्बन थोड़ी बन रहा है, लेफ्ट और राइट में जब दोनों ग्रुप सेम है तो बिल्कुल इनएक्टिव है। तो पहला स्टेटमेंट तो भाई करेक्ट ही है। अब आइए बेटा दूसरे वाले स्टेटमेंट पे, आपको एक मॉलिक्यूल गिवन है क्लोरोब्यूटेन, टू क्लोरोब्यूटेन, और टू क्लोरोब्यूटेन में भी ये क्लोरो आपको दे रखा है अबव द प्लेन, मतलब ये जो ऑप्टिकल एक्टिव मॉलिक्यूल है उसकी भी एक फिक्स फॉर्म आपको दे दी, <coughs> या तो डेक्स्ट्रो है या लेवो है, आरएस नेमिंग अपन कर सकते हैं, उससे भी देख सकते हैं, लेकिन ऐसा दिया हुआ है, कहता है कि क्लोरिनेशन कराओ, वही बच्चों F S R free radical substitution alkane वाली कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन होगी। तो कहता है number of possible four structural isomer of the product. अगर मैं यहां प्रोडक्ट बनाऊं, प्रोडक्ट कौन से बनाऊं ये ध्यान से पढ़ो, स्ट्रक्चरल आइसोमर बनाऊं तो उनका जो नंबर रहेगा वो कितना रहेगा, फोर रहेगा। क्या ऐसा ठीक है क्या? चलो देखते हैं बच्चों। आ, आ, जब हम रिएक्शन कराते हैं तो हमें यह देखना है कि उसमें वैरायटी ऑफ एच क्या है। वैसे यहां देखूं तो ये यहां पे वन डिग्री वैरायटी है, यहां टू डिग्री वैरायटी है, फिर रिपीट होने लगेगी वैरायटी। लेकिन रिपीट होने के साथ साथ अगर मेरे को सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल ब्यूटेन दिया जाता तो मैं उसमें दो ही ऑप्शन मान के चलता, लेकिन अभी मेरे को नॉर्मल ब्यूटेन नहीं दिया बच्चों, तो इसलिए मैं यहाँ पे सभी ऑप्शन चेक कर लेता हूं। सबसे पहली बार जो क्लोरो मेरा था वो तो मेंटेन रहा, एक क्लोरो मेरा यहां पे एंटर कर गया, एक नंबर ऑप्शन।
दूसरे नंबर ऑप्शन में बच्चों क्लोरो जो था वो तो पड़ा रहने दो, वहीं पे अगर अपन कहें तो डैश के ऊपर एक क्लोरो और लगा दो, क्योंकि वेज पे आपके पास पड़ा है, डैश पे जो एच है वो निकाल दो। तीसरे ऑप्शन में बच्चों ये क्लोरो तो आपका पड़ा ही है, एक क्लोरो आप यहां एंटर करा लो। और लास्ट ऑप्शन में बच्चों एक क्लोरो यहां पड़ा ही है, एक क्लोरो यहां एंटर करा लो। ये मैंने चार कार्बन थे, चारों ऑप्शन ले लिए। अब मैं देखता हूं क्या ये चारों ठीक हैं या इसमें से कोई हटाने वाला है। देखो बच्चों पहले को मैं नाम दूंगा वन टू डाइक्लोरोब्यूटेन, फिर मैं नाम दूंगा टू टू डाइक्लोरोब्यूटेन, फिर मैं नाम दूंगा टू थ्री डाइक्लोरोब्यूटेन, फिर मैं कहूंगा बच्चों वन थ्री, क्योंकि मैं नंबरिंग इधर से कर लूंगा one two three four one three. तो वन वन आया, टू टू आया, टू थ्री आया और वन थ्री आया, तो ये तो सारे पोजीशन आइसोमर बन रहे हैं। और बिल्कुल बोला गया है बच्चों ऐसा कि अपन क्लोरिनेशन करें तो फोर स्ट्रक्चरल आइसोमर प्रोडक्ट बने, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी अपना ठीक जा रहा है। अब आपको दिया बच्चों ये मॉलिक्यूल और नाम दिया कि आप इसका इलेक्ट्रोलाइसिस कराइए, तो आपके माइंड में एक रिएक्शन आई होगी कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस। एल्केन, एल्कीन और एल्काइन बनाने का पैटर्न होता है। तो उसमें अपन कहें तो जब अपन एसिड लेकर के उसमें बेस डाल के पूरा सॉल्यूशन रेडी करके एनोड कैथोड लगाते हैं, तो यहां से अपन कहें तो NaOH, अगर आप वाटर से रिएक्शन करा रहे हो तो यहां पे अपन कहें NaOH, क्योंकि रिएक्शन कराओगे, इलेक्ट्रोलिसिस जब करोगे तो सॉल्यूशन बनाओगे, सॉल्यूशन बना के इलेक्ट्रिसिटी पास करोगे तो ये NaOH निकल जाएगा, यहां से बच्चों CO2 निकल जाएंगे, और फिर बनी हुई जो इस टाइप की स्पीसी है जिसमें ऐसे दो इलेक्ट्रॉन बचेंगे वो दोनों दोनों आपस में अटैच होकर के क्या बना लेंगे बच्चों, साइक्लोहेक्सीन, ऐसा सा प्रोडक्ट बना लेंगे। अब ऐसा प्रोडक्ट बनाएंगे तो major product is optically inactive, तो ये इनएक्टिव है क्या? हाँ बेटा बिल्कुल इनएक्टिव है, साइक्लोहेक्सीन में कोई ऑप्टिकल एक्टिविटी की बात नहीं होती, तो ये भी ठीक है। अगर सारे ठीक हैं तो फिर फाइनली अपन को क्या देना चाहिए, फोर नंबर दे देना चाहिए। ठीक है, तो बस इजी थी बातें, इंफॉर्मेशन थी, लेकिन जरूरी ये था कि आप उसको पहले सभी को वन बाई वन चेक करें, फिर आप अपने आंसर तक जा पाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए फिर देखें अपन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। फाइव नंबर क्वेश्चन के बाद आइए सिक्स नंबर। अब सिक्स नंबर क्वेश्चन को देखते हैं अपन क्या कहता है सिक्स में। सिक्स वाले में आपको कहा जा रहा है बच्चों, which molecule will give the following dicarboxylic acid on heating with acidic solution of KMnO4। KMnO4 है, एसिडिक दिया हुआ है, और यहां पे चाहता वो क्या है, इस वैरायटी का प्रोडक्ट।
मतलब ये आपको फोर मॉलिक्यूल दिए हैं, इन मॉलिक्यूल पे आप KMnO4 acidic medium की रिएक्शन करवाइए, प्लस हीट भी करिए। देखो हीटिंग की बात भी आई, KMnO4 लेना, एसिडिक लेना है, हीट करना है, और हीट करने पे ये, ये प्रोडक्ट आपको चाहिए। ठीक, बड़ा आसान होता है बच्चों, पहले तो इसका कंसेप्ट जान लो। कंसेप्ट क्या है? कंसेप्ट इसका ये कहता है, ये, ये KMnO4 H plus heat जो होता है वो एल्कीन का एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेशन है। इस स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडेशन को करने का पैटर्न क्या होता है, जहां पे आपको डबल बॉन्ड दे रखा है, जैसे इन मॉलिक्यूल में दिया हुआ, तो आप वहां पे बॉन्ड को तोड़ दीजिए और ऑक्सीजन को जोड़ दीजिए, तो इस तरह से आपके पास बन जाएगा बेटा कार्बोनिल। कार्बोनिल में अगर कहीं कीटोन बन रहा है तो वो तो आगे कुछ उसका होगा नहीं, क्योंकि कीटोनों का ऑक्सीडेशन टफ होता है। लेकिन अगर वहां पे कोई एल्डिहाइड है तो उसे आप फर्दर एसिड में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि एल्डिहाइड का इजी ऑक्सीडेशन होता है। तो यहां दोनों में से ध्यान आपको देना है, अगर कोई एल्डिहाइड बन जाए तो आपको उसे एसिड में कन्वर्ट करना है। ये कंसेप्ट है। और ये रिएक्शन बच्चों KMnO4 acidic hot में भी होती है, K2Cr2O7 acidic hot में भी होती है, ओजोन वाटर में भी होती है, जिंक ना लो आप, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस, सबके लिए यही पैटर्न चलता है। चलो अपने को तो जो दिया है अपन उसकी बात करें, तो यहां पे मैं अगर ये देखना चाहता हूं तो अब मेरे पास आ, सारा टारगेट आ गया, करना क्या है, लेकिन ऑप्शन की मदद लेनी है बच्चों। ये यहां करना इजी है, अब नया ड्रॉ करने की कोई जरूरत नहीं। देखो आप क्या देख रहे हैं, आप एक ऐसा प्रोडक्ट बनाना चाह रहे हैं जिसके अंदर पांच की एक रिंग लास्ट में बच जाए। तो मैं पहले ऑप्शन से चलता हूं। ये लो बच्चों, मैं इसको यहां से काटूंगा, फिर मैं इसको यहां से काटूंगा, ये दोनों कट लगने के बाद ये जो रिंग है छह की, ये खुल जाएगी, वो जो रिंग है वो भी खुल जाएगी, लेकिन नीचे पांच की फिर भी एक सेफ बची रहेगी जो नहीं कटी है। पर उस पांच की रिंग जो यहां पे सेफ पड़ी है उसमें है क्या क्या? उसमें बेटा जी ये ये एक कार्बन है जिसके ऊपर कार्बोनिल ग्रुप कीटोनिक बनेगा, और कीटोनिक के बिल्कुल पड़ोस में एक मेथिल वाला कार्बन होगा। बाकी जो कुछ होगा वो देखेंगे अपने प्रोडक्ट में। देखो क्या कुछ ऐसा है क्या, पांच की रिंग बिल्कुल है, कीटोनिक ग्रुप बिल्कुल है, पर पांचों कार्बन पे कहीं मेथिल नहीं है, तो ये तो ऑप्शन तुम्हारा फिट बैठ ही नहीं सकता, क्योंकि ये मेथिल तो रखना पड़ेगा, इसका तो आगे क्या होना है, तो इसका मतलब इनकी मैचिंग नहीं है, छोड़ दो, ये अपना आंसर नहीं है। अगले में चलो, इसको काटो, इसको काटो, दोनों को काटा, काटने के बाद ये छह खत्म हो गई, ये पांच वाली खत्म हो गई, ये पांच की बच गई, पर इस पांच वाली में फिर आप देख रहे हो बच्चों कीटोनिक ग्रुप के पड़ोस में क्या है, मेथिल, तो कीटोनिक में मेथिल नहीं है भाई, तो ये वाला ऑप्शन भी आपके काम का नहीं है। तीसरे ऑप्शन में चलो बेटा, इसे काटा, इसे काटा, इसे काटा, तो इतना काटने के बाद तो बेटा पांच की कोई रिंग ही नहीं बची, ये पांच की भी खुल गई, ये छह की भी खुल गई, ये पांच की भी, क्योंकि कटने का मतलब ओपन हो गई, तो इसका मतलब ये तो बिल्कुल भी काम का ऑप्शन नहीं है। तो इसका मतलब आप अपने आंसर तक पहुंच चुके हैं। लेकिन अब फिर अब चेक करने की बात कि क्या ये ठीक है क्या ऑप्शन, बिल्कुल अभी चेक कर देते हैं बच्चों। अपन यूं करते हैं, इसे काटते और इसे काटते, ये दोनों कट लगने के बाद क्या हुआ होगा, इसमें अगर अपन देखें तो ये वाली जो मैं टिक कर रहा हूं, ये रिंग मेरी पांच की बच गई, बिल्कुल पड़ी। पांच की रिंग जो ये बची है उसमें बेटा एक, दो और तीन कार्बन लगातार पे ग्रुप पड़े, बाकी दो खाली रहेंगे। देख लो बच्चों, ये रहा ग्रुप, ये रहा ग्रुप, ये रहा ग्रुप, और दो बिल्कुल खाली पड़ी है, खाली जगह कुछ भी नहीं। अब वो तीनों पे ग्रुप भी मिलान कर लो। अगर मैंने इसे यहां से काटा है तो कीटोनिक बना है, बिल्कुल परफेक्ट है। फिर उसके बाद अगले जो दोनों हैं उन दोनों के अंदर क्या कनेक्शन है बेटा, अब यहां से अगर मैं देखूं अगले कार्बन पे, ये रहा, ये ये वाला जो है इससे मिलान करो, ये आगे जाके यहां से कट के आपको सीओ दे रहा है, बिल्कुल सीओ दे रहा है। सीओ के बाद इधर चल पड़ो, अब भाई अब ये नीचे वाला पोर्शन तो अलग हो गया, ये तीसरा कार्बन आ गया CH2 CH2, और यहां पे एल्डिहाइड बनेगा जो आगे अमल में बदल जाएगा। तो ये देख लो बच्चों CH2 CH2 ये अमल बन गए, ये ये वाला हिस्सा लटक के नीचे हो गया, एक कार्बन दो कार्बन, और ये लास्ट वाला जो एल्डिहाइड बना वो अमल बन गया, वो इधर देख लीजिए। और बचा हुआ पोर्शन जो ये था, ये कार्बन के आगे ये CO, फिर CO के आगे वाले कार्बन पे मैथिल, CO के आगे वाले कार्बन पे मैथिल, और फिर उसके आगे CH2, ये रहा CH2, फिर आगे COH। ये तरीका है, मतलब ऑप्शन की पूरी पूरी मदद लें तो आप, थोड़ा ट्रिकी है बच्चों सवाल, इजी बहुत है, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं होता, लेकिन आपने ऐसी प्रैक्टिस करी है जैसे मैंने वे बताया, बस आप उसे कट करिए, उसके ऊपर मिलान करते रहिए, टारगेट आपके सामने पड़ा है, मॉलिक्यूल आपके सामने पड़ा है, तो ऑप्शन जो रहेगा आपका बच्चों फोर्थ रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद आते हैं बच्चों सेवन नंबर पे। सेवन वाले में क्या कहा जा रहा है हमें, सेवन वाले में कहता है identify correct order of leaving group ability for given leaving groups. आपके पास आ, सभी ग्रुप दे रखे हैं, लिविंग ग्रुप दे रखे हैं। आपको मालूम है जब आप न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कराते हैं वहां दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, न्यूक्लियोफाइल का अटैक होना न्यूक्लियोफिलिसिटी, मतलब इलेक्ट्रॉन रखना एक अलग चीज होती है, अटैक करना एक अलग बात होती है, ये तो न्यूक्लियोफिलिसिटी होती है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज होती है ग्रुप का निकलना, वो आसानी से निकलेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेट होगा तो इजीली जाएगा, उसको अपन लिविंग ग्रुप कहते हैं। आपके सामने फोर है, फोर का ऑर्डर लगाना है, तो यहाँ पे सीधा सा कंसेप्ट अगर आपको याद है क्या होता है, conjugate Acid of strong acid best leaving group होते। अच्छे अम्ल के संयुग्मी, अच्छे एसिड के कॉन्जुगेट अच्छे लिविंग होते। फॉर एग्जाम्पल मैं बेटा सल्फोनिक एसिड का नाम लूं, ऑर्गेनिक में ठीक ठाक अच्छा सा एसिड होता है, तो बेटा जब वो H plus छोड़ता है तो वो आपको एक इस तरह का कॉन्जुगेट देता है जो बढ़िया अच्छा लिविंग ग्रुप होता है, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग एसिड से बिलोंगिंग हुआ। अब बेटा इस बात को आप यूं भी समझ सकते हो, एक नेगेटिव स्पीसी अगर किसी को छोड़ के जा रही है तो उसको छोड़ के जाने के लिए कुछ ऐसा कॉन्फिडेंस तो चाहिए ना कि सब मैं अपना नेगेटिव मेंटेन कर लूंगा। बिल्कुल हमारे सल्फो को ऐसा करना आता है, क्योंकि बेटा वो इस तरह से रेजोनेंस कर लेगा, रेजोनेंस स्टेबलाइजेशन पालेगा, इसलिए वो अच्छा लिविंग। तो यहां पे जो दिया ये OH माइनस कहां से आया होगा, H2O से। H2O का कंजुगेट ये कहां से आया होगा, ये तो बेटा फिनॉल का कंजुगेट। ये कहां से आया होगा, ये तो एसिटिक एसिड का कॉन्जुगेट है। ये कहां से आया होगा, ये तो भाई सल्फोनिक एसिड का कॉन्जुगेट है। तो अगर आप इन एसिड के बारे में, एसिडिक बिहेव के बारे में सोचें तो आपका नंबर वन एसिड है सल्फोनिक, नंबर टू एसिड है कार्बोक्सिलिक, फिर उसके बाद फिनॉल, फिर उसके बाद वाटर। तो जो जितने अच्छे एसिड का कंजुगेट है उतना ही अच्छा लिविंग है। तो ये अगर एसिडिक बिहेव का ऑर्डर है तो इधर आने पे लिविंग ग्रुप नेचर भी बढ़ रहा है, फोर फिर थ्री फिर टू फिर वन। तो पहले पहले फोर आना चाहिए, यहां आ रहा है, फिर इसके बाद फोर यहां आ रहा है, फोर के बाद थ्री ही आना चाहिए, इसमें टू आ गया, बस यहां गड़बड़ है, तो आपको आंसर ये देना है, बाकी ऑप्शन का तो मतलब ही नहीं था। ठीक है बच्चों, चलिए और देखते हैं फिर इसके बाद। नेक्स्ट देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। एट में देखो बेटा अब की बार क्या पूछा, नाभिक स्नेहिता पूछ लिया आपसे। ठीक है, तो नाभिक स्नेहिता बतानी है आपको। देखिए न्यूक्लियोफिलिसिटी, लोन पेयर होना, नेगेटिव होना, पाई बॉन्ड होना किसी सिस्टम को न्यूक्लियोफाइल बनाता है, पर न्यूक्लियोफाइल होना अलग चीज है, डोनेट करना एक दूसरी बात है। डोनेट करने को कहते हैं न्यूक्लियोफिलिसिटी। तो यहां पे अपन इनको न्यूक्लियोफाइल देख रहे हैं। अब यहां पे मैं कहूं तो ये वो लोकेशन है जहां से वो किसी के लिए न्यूक्लियोफाइल बनेंगे। आप कहेंगे बाकी क्यों नहीं सर, लोन पेयर तो यहां भी पड़े। बेटा जी यहां पे मेरे पास नेगेटिव पोल पड़ा है, तो नेगेटिव पोल अगर पड़ा है तो ज्यादा बेहतर बात है, और चारों में कंपेरेबल भी है, तो चारों इस पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक है कि चारों नेगेटिव है, फेनॉक्सी है, सामने वाले पे अटैक करेंगे, बहुत अच्छे तो मैं उनको नहीं कह पाऊंगा। रीजन क्योंकि जिसका लोन पेयर रेजोनेंस में बिजी होता है वो अच्छा न्यूक्लियोफाइल नहीं हुआ करता। लेकिन बात इन चारों की है, चारों अच्छे नहीं है, आप तो उन चारों में बताओ ऑर्डर क्या लगना है। तो बेटा यहां पे ये इतना एरिया सेम है, लेकिन नीचे के ग्रुप डिसाइड कराएंगे कि Best क्या है। इस रिंग पे तो कुछ लगा नहीं, इस रिंग पे लगा हुआ ये सी एच थ्री कहता है कि मैं प्लस एच और प्लस आई इफेक्ट से इस रिंग को रिच कर दूंगा और रिंग जो है उसका जो रिच कैरेक्टर है वो इस फेनॉक्सी को अच्छा बना देगा। यहां जाऊं अगर मैं तो बच्चों प्लस आर इफेक्ट, हालांकि माइनस आई भी लग रहा है, मेथॉक्सी का माइनस आई होता है, पर रेजोनेंस के सामने इंडक्टिव कंसिडरेबल नहीं है, तो आर इफेक्ट की वजह से इस वाले से भी ज्यादा बेटर डोनर हो सकता है। और अगर मैं Cl ले लूं, हालांकि देखने में ये प्लस आर होता है और रेजोनेंस बड़ा इफेक्ट होता है, लेकिन हेलोजन का स्पेशल केस आप जानते हैं, हेलोजन डोनर नहीं माना जाता, विड्रोवर माना जाता है, वेरी पुअर विड्रोवर। तो ओवरऑल यहां पे चारों में सबसे बेहतर मुझे लगा तीसरा, क्योंकि वहां यहां इस फेनोक्सी का एक अच्छा सपोर्टर साथ में है। थ्री आगे आगे होना चाहिए, ये आंसर है, थ्री आगे आगे होना चाहिए। तो इसका मतलब अपने को फर्स्ट आंसर तो नहीं देना, अपन को फोर्थ तो नहीं देना, अपन को इन दो पे काम करना है। थ्री के बाद मुझे चाहिए बेटा टू, ये लो टू रहा, ये लो टू रहा, तो अभी तक तो बराबर चल रहा है। फिर थ्री के बाद टू के बाद इस लास्ट वाले से तो फर्स्ट अच्छा है, क्योंकि लास्ट वाले में थोड़ा भी विड्रॉ करे तो विड्रॉ तो कर रहा ही है ना, तो यहां पे फर्स्ट लेना है। ये लो बच्चों फर्स्ट ले लिया, तो बस यही आंसर फाइनल होगा। तो ऑप्शन की पूरी हेल्प लीजिए बच्चों, क्योंकि ऑप्शन अपने पास होते हैं तो कुछ ऑप्शन हटा लें तो अपना काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। चलिए बेटा नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट के बाद आइए बेटा नाइन नंबर पे। अब नाइन नंबर क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है? नाइन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है select the correct option for true और फॉल्स स्टेटमेंट। देखो बेटा जी, आपको ट्रू स्टेटमेंट बताने हैं, स्टेटमेंट दिए हैं S one, S two, S three, S four, चार स्टेटमेंट दे रखे, ट्रू बताना है, फॉल्स बताना है। फिर नीचे देखो ऑप्शन किस तरह के हैं, आप यहां पे देखो true false true false false true true true, तो ये वाले हैं। तो अपने हर स्टेटमेंट को पढ़ते जाते हैं और उसके ऊपर ट्रू है या फॉल्स, गलत है या सही है लिखते जाते। सबसे पहले कहा dimethyl sulphoxide DMSO is good solvent for SN1। तो बेटा जी ये स्टेटमेंट तो फॉल्स है। डीएमएसओ के बारे में आप जानते होंगे, ये होता है बच्चों डीएमएसओ, ऐसा सा डाईमिथाइल सल्फॉक्साइड। तो डीएमएसओ पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट होता है और पोलर एप्रोटिक सॉल्वेंट जो होता है वो SN2 का फेवर करता है, SN1 का नहीं। SN1 के लिए तो polar protic water like solvent अच्छे होते हैं। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग था। फिर देखिए H2O act as a ionizing solvent for tertiary alkyl halide, बिल्कुल ट्रू है बच्चों। देखिए बेटा क्या है, जब अपन बात करते हैं SN1 reaction की, तो वहां अपन किसी टर्शरी हैलाइड को ले लें तो टर्शरी हैलाइड में हम कहते हैं सबसे पहले स्लो स्टेप में लिविंग ग्रुप रिलीज होगा। अब बेटा जी हम थ्योरेटिकल तो कह देते हैं कि रिलीज हो गया, लेकिन एक पंगा यहां पे ये होता है जब ये बॉन्ड कट होता है ना, कट होते ही दो पोल बन जाते हैं प्लस माइनस, और उनमें फिर एक अट्रैक्शन स्टार्ट हो जाता है, आयोनिक अट्रैक्शन। तो ये जॉब इतना इजी नहीं होता कि आप इसे कट कर लें, इसके लिए आपको सॉल्वेंट की रिक्वायरमेंट होती है, एक बड़ी एनर्जी नहीं, सॉल्वेंट। आयंस का सॉल्वेशन करना पड़ेगा, कैटायन का सेपरेट से, एनायन का सेपरेट से, इसीलिए अपन वाटर लाइक या अदर पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट यहां पे यूज करते हैं। तो इसने कहा वाटर, वाटर तो पोलर प्रोटिक में बहुत अच्छा है, वाटर को आप इस पर्पज से काम लेंगे, एस एन वन के लिए वाटर होता ही पोलर प्रोटिक, तो ये बच्चों ट्रू माना मैंने। और देखिए the reactivity of H X for alcohol H I H B R H C L, ये भी बिल्कुल ओके स्टेटमेंट है बच्चों, ट्रू स्टेटमेंट है। आपने अल्कोहल के ऊपर एच एक्स की रिएक्शन और स्पेशली एच सी एल की रिएक्शन देखी होगी, ल्यूकास, ल्यूकास टेस्टिंग थ्री डिग्री में बहुत अच्छा ल्यूकास टेस्ट आता है, इमीडिएट आता है, वन डिग्री में टाइम लग जाता है, थर्टी मिनट तक लग जाते हैं, ठीक। तो उन हाइड्रोजन हैलाइडों को आप अल्कोहल से रिएक्शन कराते हैं तो एस एन वन होती, और एस एन वन के अंदर अगर अपन यहां पे कहें तो ये जो एसिड सब लेते हो इनमें से एच आई सबसे ज्यादा अच्छा एसिड है, सबसे इजी प्रोटॉन देता है, इजी प्रोटॉन देता है, तो आपके पास कहीं अल्कोहल पड़ा है तो उस OH को एक लिविंग ग्रुप की तरह रिलीज करना चाहते हो तो H plus की डिमांड होती है बच्चों रिएक्शन के फर्स्ट स्टेप में, तो यहां पे HI ले लो तो बहुत अच्छी बात है। HI HBr में काम नेचुरली हो जाएगा, HCl में अगर थोड़ी प्रॉब्लम आती है तो अपन लुईस एसिड की यहां पे मिक्सिंग भी लेते हैं। चलो फिर ये होने के बाद आगे देखिए, protonated alcohol is less reactive than alcohol for S N one. देखो बेटा, एक है आपके पास ये वाला अल्कोहल प्रोटोनेटेड और एक है आपके पास ये वाला, रिएक्शन आप करा रहे हो एस एन वन, तो एस एन वन में कह रहा है कि ये वाला जो है वो जो प्रोटोनेटेड अल्कोहल है वो लेस रिएक्टिव होगा, लेस रिएक्टिव होगा मतलब अल्कोहल मोर रिएक्टिव होगा, तो ये मुझे ठीक नहीं लगा बच्चों। अल्कोहल में OH एक पुअर लिविंग ग्रुप है, उस पुअर लिविंग ग्रुप को बेटर करने के लिए हम उसका प्रोटोनेशन करते हैं ताकि ये इजीली यहां से कट हो जाए, इजीली रिमूव हो जाए। तो ये तो बच्चों अच्छा फैक्टर होता है, जबकि ये कह रहा है कि रिएक्टिविटी कम होती है, तो बेटा जी अपन इसे फॉल्स में डाल देते हैं। तो क्या आया, एफ टी टी एफ। अब चेक करो क्या ऐसा फर्स्ट ऑप्शन में है, नहीं है, टी से शुरू हो रहा है। क्या सेकंड ऑप्शन में है, बिल्कुल है, यही अपना आंसर है, कहीं और तो नहीं है। तो यहां पे एफ से शुरू हुआ लेकिन लास्ट एफ नहीं है, कट कर दो। यहां एफ से शुरू हुआ, लास्ट वाला भी एफ है लेकिन बीच वाले में दोनों टी नहीं है, इसलिए ये भी कट हो गया। सारे ऑप्शन पे काम करिए बच्चों, तो ये अपना क्वेश्चन सॉल्व है बेटा, समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अपन आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। टेन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा, टेन में कहता है ये Which of the following compound will not give white precipitate with aqueous AgNO3? सबसे पहली बात तो बच्चों एक्वस AgNO3 की ये जो रिएक्शन हम कराना चाहते हैं इन मॉलिक्यूल्स पे, ये SN1 pattern की होती है, जहां पे आप polar protic solvent water alcohol ले लेते हैं, या फिर अपन कहें ये जो एक्वस मीडियम आपने ले लिया वहां SN1 की अप्रोच अच्छी होती है, ठीक है। और जब आप AgNO3 की रिएक्शन कराते हैं और सामने वाला मॉलिक्यूल उसे Cl दे देता है तो AgCl का व्हाइट पीपीटी भी बनता है। यहां पे इसने कहा व्हाइट प्रेसिपिटेट, ये क्या होता है, जब हैलाइड AgNO3 से रिएक्ट होते हैं तो Ag plus जो है वो X को लेकर के AgX का प्रेसिपिटेशन देता है। AgX में AgCl आप लोगे तो वो व्हाइट पीपीटी आएगा, और अगर आप AgBr AgI की साइड जाओगे, AgI तक जाते जाते कलर जो होगा वो चेंज होगा, येलो कलर का पीपीटी आने लगता है। तो बात यह है, रिएक्शन आपके समझ में आ गई कि एक आपको दिए हैं RX, और RX पे आप AgNO3 की रिएक्शन करा के AgX का पीपीटी, AgCl का पीपीटी बनाना चाहते हैं, और वो कहना चाह रहा है which of the following compound will not give, कौन से वाला ऐसा है जो ऐसा नहीं कर पाएगा। तो बच्चों बात अगर SN1 की है तो आपको यह देखना चाहिए कि कैटायन कहां बेटर नहीं बन रहा, क्योंकि SN1 की रिएक्टिविटी कैटायन से देखी जाती। तो बेटा मैंने सबसे पहले इस Cl को कट किया, यहां पे प्लस लाया और प्लस से पूछा कि हाँ कैसा लग रहा है, तो उसने कहा बहुत बैड फील हो रहा है क्योंकि मैं तो एंटी एरोमेटिक बन गया हूं। तो बस यही आपका आंसर है भाई। और देखो मैंने जब इसको निकाला, यहां पे मैं प्लस लाया तो इसने कहा शानदार फील हो रहा है क्योंकि मैं तो ट्रोपोलियम कार्बोकेटायन, एरोमेटिक कार्बोकेटायन बन गया। बिल्कुल ऐसा ये, ये आंसर में नहीं आएगा, आंसर में नहीं लेना, आंसर तो वो लेना है जो AgCl का व्हाइट पीपीटी प्रोवाइड नहीं कर पाता, जो रिएक्शन जिसके लिए फेवरेबल नहीं है, वो ये वाली, ये हो सकता है। यहां पे मैं Cl को निकालता हूं, प्लस बनाता हूं, तो फिर मेरा सिस्टम एरोमेटिक साइक्लिक है, प्लेनर है, रेजोनेंस है 2 पाई का, साइक्लिक है, प्लेनर है, रेजोनेंस है 6 पाई का। यहां जाऊं बच्चों तो ये Cl को निकालने के बाद आपको मालूम है आने वाला प्लस दो दो बेंजीन रिंग से क्या करेगा, रेजोनेंस, और इस एच से क्या करेगा, हाइपर कॉन्जुगेशन, और बाकी पोर्शन से इस मेथिल से क्या लेगा, इंडक्टिव। तो इतने सारे फैक्टर स्टेबल करने वाले हैं बच्चों, क्यों नहीं होगी SN1? बिल्कुल होगी। 3 डिग्री टाइप का मॉलिक्यूल, और 3 डिग्री में भी अपन कहें तो Best कार्बोकेटायन वहां पे बन रहा है। तो वैसे आंसर में नहीं है भाई, ध्यान से सुने, आंसर ये नहीं, आंसर ये है, क्योंकि लैंग्वेज में कहा है वो आपको लेना है। Following compound will not give white PPT with aqueous AgNO3, तो वो वो ये वाला ऑप्शन है बेटा, फर्स्ट वाला, ठीक है। चलिए और देखिए बेटा नेक्स्ट, अब आगे बात करें अपन टेन नंबर क्वेश्चन के बाद इलेवन पे आते हैं। इलेवन में अपन को क्या कह रहा है वो देखिए बेटा। इलेवन में उसने हमसे कहा आपको मेजर प्रोडक्ट बताना है। मेजर में ये मॉलिक्यूल गिवन है phenyl magnesium bromide, E X मतलब एक्सेस में जितना चाहिए उतना गिवन है, हाइड्रोलिसिस भी करा सकते। तो बेटा जी होना क्या है, आपके सामने जो मॉलिक्यूल है वो एसिड डेरिवेटिव कैटेगरी का है। तो यहां पे सबसे पहले आप फेनिल का अटैक करेंगे तो यहां सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप Cl रवाना हो जाएगा। लेकिन यहां कहानी खत्म नहीं होगी क्योंकि एक्सेस दिया है, और फिर एक फेनिल को और ले आना इसी के ऊपर, तो यहां पे ये वाला भी ग्रुप रवाना हो जाएगा। दोनों तरफ से लिविंग ग्रुप, एस्टर भी रिएक्शन कर लेगा, हैलाइड भी रिएक्शन कर लेगा, तो अपने कहां पहुंच जाएंगे, फेनिल बीच में CO, फिर फेनिल। लेकिन कहानी यहां भी खत्म नहीं होने वाली है। पहला फेनिल डाला Cl निकाल के, दूसरा फेनिल डाला एथॉक्सी निकाल के, इसको कहते हैं acyl NSR, acid acid derivative की न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो गई। अब बेटा ये जो फेनिल है ये फिर अटैक करने आ रहा है, इस फिर अटैक का नाम है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन कार्बोनिल पे, और ये बॉन्ड ओपनिंग कर रहा है। ऐसा करने के बाद बेटा यहां तीन फेनिल हो जाएंगे, ओ पे नेगेटिव हो जाएगा, MgBr हो जाएगा। जब आप उसे हाइड्रोलाइज करेंगे तो Mg, MgBrOH निकल जाएगा, ये H इसके ऊपर दिखाई देगा, तो आपको एक थ्री डिग्री अल्कोहल दिखाई देगा जिस कार्बन पे तीन फेनिल है। ये देखिए बच्चों वन टू थ्री, बिल्कुल परफेक्ट ऑप्शन। ये बच्चों अपना रॉन्ग ऑप्शन है। इसका मतलब ये तो कहना चाह रहा है कि आपने सिर्फ एथॉक्सी हटाया, वैसे भी गलत बच्चों, आपको तीन बार रिएक्शन करनी थी एक्सेस के अंदर, तो ये नहीं ले पाओगे आप। यहां कहें तो आ, मतलब Cl निकाल दिया, एथॉक्सी रख लिया, ये भी नहीं ले सकते। दो फेनिल ले लिए, आगे रिएक्शन नहीं कराई, तो ये तो वैसे भी अच्छा नहीं माना जाता। एसिड एसिड डेरिवेटिव से जब अपन अल्कोहल बना रहे होते हैं, इस पैटर्न से कार्बोनिल बना रहे होते हैं, तो उसको अपन अच्छा नहीं कहते, क्योंकि कार्बोनिल आगे फर्दर जीआर से रिएक्शन जरूर करता है। तो ये वाला प्रोडक्ट अपन को देना चाहिए। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखिए। इसके बाद अब अपन बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व में आइए बेटा, ट्वेल्व में क्या कहना चाह रहा है वो आपसे। ट्वेल्व में एक मॉलिक्यूल ले लिया, साइक्लिक ईथर ले लिया, उसके ऊपर आपको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन दे रहा है, फिर आगे एक रिएक्शन और दे रहा है। तो सबसे पहले बात तो ये बेटा, जो आपको गिवन है वो एसिमेट्रिक साइक्लिक ईथर है। एसिमेट्रिक साइक्लिक ईथर के लिए जीआर का ये सी एस थ्री एक न्यूक्लियोफाइल का अटैक करेगा और मीडियम यहां पे बेसिक माना जाएगा। तो यहां एक कंडीशन होती है, एसिमेट्रिक मॉलिक्यूल में बेसिक मीडियम में अटैक होते हैं तो अटैक लोअर क्राउडेड साइट पे एस एन टू पैटर्न से होते हैं।
अगर मीडियम एसिडिक होता तो फिर अपन उसको मोर स्टेबल कैटायन पे न्यूक्लियोफाइल को एंट्री देते और वो एस एन वन पैटर्न माना जाता। लेकिन अभी प्रेजेंट में आपका जो सी एच थ्री है वो एक बहुत अच्छा न्यूक्लियोफाइल है, एक बहुत अच्छा बेस है, तो अपन उसको बेसिक मीडियम की तरह ट्रीट करते हुए यहां अटैक कराएंगे, यहां नहीं भाई, यहां मत कराना। तो यहां पे अटैक कराओगे तो ये रिंग इधर खुलेगी और O पे MgBr आएगा, हाइड्रोलिसिस में वो अल्कोहल में बदल जाएगा। तो इधर तो बेटा दोनों कार्बन पड़े रहेंगे, इस कार्बन के ऊपर एक मैथिल आ जाएगा और यहां पे बच्चों O जो बना, सोल्ट जो बना, वो हाइड्रोलिसिस यानी पूरा सोल्ट देखना तो ऐसा होगा O नेगेटिव MgBr। जब आप अटैक करा लेंगे, ये सी एच थ्री आपका उसमें ऐसे एंटर किया है। अब उसके बाद जब आप हाइड्रोलिसिस करा लेंगे, ये जो दूसरा स्टेप दिया है, तो MgBrOH निकल जाएगा। निकलने के बाद आप देखेंगे कि यहां पे क्या हुआ, OH बन गया। अब बच्चों ये जो कॉम्बिनेशन है बड़ा इंपॉर्टेंट, मेरे प्रोडक्ट को देख के, इसको देख के मुझे अल्कोहलों की टेस्टिंग याद आ जाती है, कैटेलाइटिक डिहाइड्रोजिनेशन। अगर मैं इसको यूज करूं वन डिग्री अल्कोहल पे तो एल्डिहाइड देगा, टू डिग्री पे कीटोन देगा, थ्री डिग्री पे एल्कीन देगा, क्योंकि थ्री डिग्री पे डिहाइड्रोजिनेशन तो बेटा हो नहीं पाएगा। वैसे अगर एक डिग्री दो डिग्री की बात करें तो H two निकलता है इस कैटलिस्ट की प्रेजेंस, लेकिन यहां ऐसा पॉसिबल नहीं है। पर यह बड़ा टेम्परेचर थ्री डिग्री अल्कोहल में एलिमिनेशन को मोटिवेट कर देगा, तो H और OH निकल के अगर अपन कहें तो यहां इस तरह से एक सेटजेफ एल्कीन बन जाएगी, ठीक है। तो ये होता है बच्चों यहां पे। तो अगर मैं देखूं तो पहला ऑप्शन मेरा किसी भी तरह से सूटेबल नहीं है क्योंकि वो एल्डिहाइड है, दूसरे वाला बिल्कुल इस जैसा ही है, बस और कुछ नहीं, एच एच पूरे फिलअप कर रखे हैं, यही अपना आंसर है। थर्ड वाला नहीं है, फोर्थ वाला भी नहीं है। तो ये था बेटा, क्योंकि ये था सेलेक्टिव ऑक्सीडेशन, इसकी जगह पीसीसी भी अपने एनसीईआरटी में दिया हुआ, पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, वो भी ऐसा ही सेलेक्टिव होता है जो वन डिग्री अल्कोहल को एल्डिहाइड बनाता है, आगे एसिड में कन्वर्ट होने नहीं देता। चलिए बेटा नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। थर्टीन में क्या दिया है आपको, थर्टीन में वो कहना चाह रहा है मॉलिक्यूल गिवन है अल्कोहल, फिर आपको दे दिया एल्यूमिना। वैसे अपन आ, कहें तो जो डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल अपन पढ़ते हैं वो अपन एच थ्री पी ओ फोर में पढ़ते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक में पढ़ते हैं, लेकिन यहां पे वो ना देके एल्यूमिना दिया है तो कोई बात नहीं, एल्यूमिना में भी, एल्यूमिना भी डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, हीट आपको दे ही रखी है, OH के साथ आप बीटा एच ले लो भाई, ये ले लो, नीचे वाला ले लो, पीछे वाला ले लो, तो ओवरऑल इस तरह से आपका जो ए प्रोडक्ट है, ए प्रोडक्ट में आपको इस तरह की एक एल्कीन मिल जाएगी।
ए बन गया अपना। ए बनने के बाद आप ले रहे हो एच बी आर पेरोक्साइड, तो आपको बहुत फेमस रिएक्शन याद आएगी एल्कीन पे, Kharasch effect, peroxide effect, A M K R, अपन कहें तो एच बी आर का एडिशन। तो यहां पे जब मैं एच बी आर पेरोक्साइड लेता हूं तो इसमें से आपको मालूम है जो बनता है वो बी आर फ्री रेडिकल, और वो जाता कहां है, वो उस कार्बन पे जाता है जिस पे अटैक करने से इंटरमीडिएट ज्यादा अच्छा फील करे। तो यहां पे वो उस जगह पे गया, बीच वाली लोकेशन पे 3 डिग्री पे फ्री रेडिकल अच्छा था, तो फाइनली आपको प्रोडक्ट भी फिर वैसा ही मिल जाता है जिसको अपन क्या कहते हैं, A M K R product, anti Markovnikov. अपन यहीं से सीखना शुरू करते हैं, ऐसा प्रोडक्ट बना। अब बेटा उसकी आपने रिएक्शन करवाई एक्वस NaOH के साथ, क्योंकि अब आप बी पे आ चुके हैं। एक्वस NaOH का मतलब आप बात कर रहे हैं कौन सी रिएक्शन की, SN2, OH माइनस एक न्यूक्लियोफाइल बन के इस पे अटैक करेगा और Br को कट कर देगा, कट कर देगा तो बच्चों यहां पे OH आ जाएगा। बस यहां पे ये देखना है, ये SN1 नहीं है, SN2 है। एक्वस NaOH, एक्वस KOH, ये जो होती है वो आपकी SN2 टाइप की रिएक्शन ये हुई। अब ये होने के बाद अगर अपन कहें तो रिएक्शन क्या होनी है, phenyl magnesium bromide. Phenyl magnesium bromide एक ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का ये जो स्पीसी है वो न्यूक्लियोफाइल भी होती है, न्यूक्लियोफाइल के साथ क्षार भी होती है। फिलहाल ये क्षार बन के इस अम्लीय एच को चुरा लेगा। ये एक फेमस रिएक्शन है, जीआर को आप कोई एसिड प्रोवाइड करा दे तो उसका प्रोटॉन वो कैप्चर कर लेता है, तो दोनों दोनों मिलके बेंजीन बना देंगे और अल्कोहल को सॉल्ट बना देंगे। तो मैं ऑप्शन देखूं यहां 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 यहां, तो मेरे पास कोई अल्कोहल वाला तो कोई केस ही नहीं है बच्चों, क्योंकि सब में बेंजीन के ऊपर कुछ कर रखा है, तो बेंजीन के ऊपर कुछ प्रोडक्ट बनाना है तो वो ये वाला बेटर, बेंजीन ही बनानी है, फिर बेंजीन का तो यही बनेगा भाई, यहां से फेनिल ले लिया, यहां से एच ले लिया तो बेंजीन, क्योंकि बाकी तो कोई ऑप्शन ही नहीं है उसके अंदर। ठीक है, क्लियर हुआ। चलो बेटा ये 13 नंबर क्वेश्चन था। और देखिए इसके बाद ये अपने आ, सिंगल चॉइस वाले क्वेश्चन 13 हो गए। अब पैसेज शुरू होते हैं, हर पैसेज में दो क्वेश्चन है, उसके लिए भी सिंगल आंसर ही रहेगा। चलो शुरू करते हैं बेटा, क्या कह रहा है ये, यहां पे आपको दिया बेटा ये, अब ये पैराग्राफ दे दिया है बच्चों, कंसीडर द फॉलोइंग रिएक्शन, एक पूरा सीक्वेंस रिएक्शन का आपको दे रखा है। इस सीक्वेंस से रिलेटेड आपको ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व करना है 14 नंबर, और इससे नेक्स्ट वाला 15 जो है वो भी इसी से बिलोंगिंग है। पूरी थीम अपन समझते हैं पहले। देखो बेटा ये ऐसी मेरे को एक एल्कीन दी, मुझे उसके ऊपर किसी का अटैक कराना है और ए बनाना है, फिर मुझे पीसीसी की रिएक्शन करानी है, बी बनाना है, फिर आगे रिएक्शन करा के सी और वाई। देखो क्वेश्चन की डिमांड क्या है वो सुनते हैं। In above reaction X and A are respectively, एक तो आप ये एक्स बता दो, एक आप ये ए बता दो इस मॉलिक्यूल के साथ, मॉलिक्यूल आपके पास गिवन है। तो देखो बच्चों सभी ऑप्शन में आपको शुरू में तो दिया हुआ है रिएजेंट और उसके बाद दिया हुआ है आपका प्रोडक्ट, मतलब इसको तो आप मानो एक्स और दूसरे वाले को मानो आप ए। चलो देखते हैं क्या है। सबसे पहले मुझे यहां तक का जो कॉम्बिनेशन है उसमें मुझे समझ में आता है ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। और ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन क्या होता है, अपन को एक ईन के ऊपर वाटर ऐड करना होता है, एमकेआर करना होता है। तो मैं मेरे मॉलिक्यूल में देखता हूं, मेरे को एक बिल्कुल ईन दी हुई है और उस ईन के अंदर अगर मैं इस लोकेशन पे OH एंटर कराऊं तो बिल्कुल वो एमकेआर वाला वाटर एडिशन हो जाएगा। तो इससे लेकर के मैं ये बनाता हूं, बिल्कुल परफेक्ट है ये तो मैचिंग, ये तो ठीक है। अब मैं अगले पे गया बच्चों, इसमें मैंने देखा तो मैंने यहां तक जो पढ़ा इसको कहते हैं हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन जो होता है वो क्या करता है, एमकेआर वाटर बनाता है। तो एमकेआर वाटर बनाएगा तो सॉरी एएमकेआर, ये एमकेआर बनाता है विदाउट रीअरेंजमेंट। रीअरेंजमेंट होने का चांस इसमें नहीं होता है, बिल्कुल ऐसे यहां भी रीअरेंजमेंट नहीं होता, लेकिन कौन से वाला वाटर ऐड करता है, एएमकेआर, उल्टा बोरोन जहां जाएगा वहीं OH जाएगा, ऐसा पैटर्न रहता है। तो इस लिहाज से ये लोकेशन गलत होगी, टर्मिनल सिरे वाली लोकेशन पे OH लगना है, बिल्कुल सिरे पे OH लगाया है, तो पहला भी अपनी जगह ओके है, दूसरा भी ओके है, दोनों ठीक लग रहे हैं मुझे। तीसरे में जाऊं बच्चों, तीसरा है डाइल्यूट H2SO4, मतलब आपको एल्कीन जो दी गई है आप उसमें वाटर ऐड कर रहे हैं एसिडिक मीडियम में, ये कहना चाह रहा है। डाइल्यूट H2SO4 मतलब H2SO4 तो सिर्फ कैटलिस्ट है, वैसे अटैक OH का ही होना है। तो बेटा उसके अंदर अपन कहते हैं रीअरेंजमेंट करके OH लगाओ। इन दोनों में रीअरेंजमेंट नहीं करना होता, इस वाले वाटर एडिशन में रीअरेंजमेंट करना होता है। लेकिन बच्चों रीअरेंजमेंट होने का ऑप्शन भी तो होना चाहिए। जो तुम्हें मॉलिक्यूल दिया है उसमें ये जो टू डिग्री कैटायन बन रहा है ये आगे अपडेट नहीं हो सकता, क्योंकि अभी फिलहाल यहां पे जब तुम कैटायन बनाओगे तो उसको फाइव अल्फा एच मिलेंगे, और अगर आप अगले लोकेशन पे चले गए तो अगली लोकेशन पे तो अल्फा एच और कम हो जाएंगे। हालांकि वो अच्छा हो सकता है यहां जाके, पर बच्चों इतना बड़ा जंप नहीं होता रीअरेंजमेंट में। तो इसका मतलब ये भी बिल्कुल वैसा ही प्रोडक्ट देगा जैसे इसने दिया। देख लो बच्चों दोनों का सेम है, तो ये भी मुझे ठीक लग रहा है। अब आए बच्चों फोर्थ पे, मैंने लिया सोडियम एथोक्साइड।
उस सोडियम एथॉक्साइड ने जाके क्या किया, इस मॉलिक्यूल का ये Br उड़ा दिया। तो बच्चों ये तो बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं। आपको मालूम है जो एरिल हैलाइड होता है उसकी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन इतनी भी इजी नहीं होती, उसके लिए अलग पैटर्न चलता है, हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे होता है, या फिर अपन NaNH2 liquid ammonia लेके बेंजाइन बना के रिएक्शन कराते हैं। तो ये तो बच्चों पूरी तरह गलत है, अपन को इनमें से कुछ चूज करना है। चलो करेंगे अभी ये एक बार अपन होल्ड पे रखते हैं कि अपन को ये चाहिए, क्योंकि आगे पूरी स्कीम कंप्लीट होनी चाहिए ना, सिर्फ ऐसा नहीं। अब ये पैसेज वाले में ये चक्कर है, आपको अगला क्वेश्चन भी देखना पड़ेगा, उसके ऑप्शन भी देखने पड़ेंगे, फिर अपन को बात समझ में आएगी कि साहब अपन को ओवरऑल क्या करना चाहिए। भाई इन दोनों ने हमें सेम सा दिया, ये दोनों ले सकते हैं, दोनों दो, दो ऑप्शन तो क्या आने हैं, लेकिन ये वाला एक अलग तरह का प्रोडक्ट है, AMKROH add हुआ है। अब अगली डिमांड सुनते हैं बच्चों क्या करना है। देखो आपको दिया है पीसीसी, पीसीसी क्या करेगा, आप देखो इस या इस पे बात कर लो। अब आप पीसीसी आपको मालूम है पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट 2 डिग्री अल्कोहल को बनाता है कीटोन, 1 डिग्री को बनाता है वो एल्डिहाइड। ये पीसीसी का फंक्शन है पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट का। और फिर उसके बाद पीसीसी से रिएक्शन कराने के बाद क्या हुआ, आगे अपने उसको जो जो बना प्रोडक्ट उसको अपने मैग्नीशियम से रिएक्शन कराई, हाइड्रोलिसिस कराया तो कुछ बना, फिर उसको जो बना उसको वाई से रिएक्शन करा के ऐसा प्रोडक्ट बन गया। तो बेटा अब अपन अगले ऑप्शन पे थोड़ा सा विचार करते हैं, क्या दिया है अपन को उसने। देखिए इतने तक अपन ने जानकारी हासिल कर ली कि अपन को फोर्थ तो देना नहीं है इसमें, जो एक्स और ए है वो इनमें से या इनमें से जाएगा, ज्यादा चांस इसके कारण क्योंकि ये दो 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 टाइप की रिएक्शन हो गई, तो दो ऑप्शन अपने को देने नहीं, अपन को तो एक ही देना है। चलो बाकी फिर भी क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन से ज्यादा क्लियर हो जाएगी बात। 15 नंबर पे आइए बेटा, ये देखिए अब 15 में क्या कहता है, 15 में कहता है in the above reaction, 15 number question में कहें अपन तो देखो बेटा क्या है, 15 में चेक करिए, 15 में क्या है, अपन यहां तक आ गए थे, ये ये वाला प्रोडक्ट अपन ने ए, ए की बात हो गई थी, ए के बाद पीसीसी का फंक्शन अपन को समझ में आ गया। अब कहता है in above reaction compound C and Y. अब बेटा इस सी को पूछना चाहता है और वाई को पूछना चाहता है, जो आपको ये दे दे बेटा, ठीक है। पिछली बार की रिएक्शन याद है आपको, अपन कहां तक पहुंच गए थे, यहां पे बी आर ऐसा का ऐसा पड़ा ही था, इस पे कोई इंप्रेशन नहीं आया था। एक चीज यहां पे क्या थी, 1 2 3 4, क्योंकि यहां पे आपके पास 1 2 3 और 4 कार्बन है, तो एक बार आपने इस थर्ड पे कहें तो OH लगाया था और एक वाले ऑप्शन के अंदर आपने क्या किया था, Br यहीं पड़ा रहा था, वन टू थ्री फोर, और यहां पे आपने OH फोर नंबर पे लगा लिया था। बस लास्ट वाले 14 में तो ये दो ही ऑप्शन हुए। अब अपना आगे का काम देखें क्या होगा। अगर बेटा मैं यहां पे पीसीसी लेता हूं, पीसीसी लेने पे मुझे पता है कि ये जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये वाला जो पोर्शन है ये ये वाला पोर्शन कन्वर्ट हो जाएगा कीटोन में, और इधर वाला जो पोर्शन है ये वाला मेरा कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों एल्डिहाइड में। ओके, अब फिर मैं मैग्नीशियम टीएचएफ ले लूं तो मुझे यहां पे दोनों में ही क्या नजर आता है, ये वाली जो लोकेशन है, ये वाली जो लोकेशन है, इसमें मैग्नीशियम की एंट्री करा के मैं क्या बना दूंगा, जीआर। ये लो बच्चों, मैं यहां पे इसको और इसको अब जीआर में कन्वर्ट कर लेता हूं। यहां पे बन गया एमजीबीआर, यहां बन गया एमजीबीआर। ठीक, जैसे ये जीआर बना, आपको मालूम है इस न्यूक्लियोफिलिक लोकेशन के लिए अटैक के लिए जगह बन गई, ये जाके यहां अटैक कर सकता है, इसे ओपन करके अल्कोहल बना सकता है, ये यहां पे जाके अटैक कर सकता है, इसे ओपन करके अल्कोहल बना सकता है। तो यहां पे इस रिंग के एडजॉइनिंग, देखो यहां पे पहले से बॉन्डिंग है, अब ये ये वाली लोकेशन आकर के यहीं पे चिपक रही है, तो ओवरऑल रिंग के फ्यूजन में एक रिंग बनेगी, कितने की, वन टू थ्री फोर और फाइव, इसमें तो फाइव की बनेगी, इसमें अपन कहें तो one two three four, sorry one two three four five और सिक्स की। तो यहां देखो बच्चों, जितने भी ऑप्शन आप देख रहे हैं बेंजीन के फ्यूजन में छह का सिस्टम बन रहा है, पांच का नहीं बन रहा, मतलब इस पे अपन को काम करने की जरूरत नहीं है। मतलब इससे ये तो कंफर्म हो गया कि अपन जो जस्ट पहले करके आए हैं, पहले अपन उसको फाइनलाइज करें। अब तो ये अपन को क्लियर होते ही ये स्पष्ट हो गया अपने पास कि अगर अपन क्वेश्चन नंबर 14 में जाके देखें तो 14 में जाने के बाद बच्चों ये इसका आंसर मैंने श्योर कर लिया कि मुझे ये लेना। क्यों? आपने देख लिया बच्चों, यहां OH होता है और यहां पे उसका अटैक होता है तो फ्यूजन की रिंग का साइज बैठ रहा है। लेकिन अगर अपन ये लेते हैं, यहां पे यहां पे इसका अटैक कराते हैं तो वो वाले प्रोडक्ट ही नहीं बन रहे जो अगले वाले थीम में अपन को दे रखे हैं। चलो तो 14 कंफर्म, 14 डन है। 14 के बाद 15 पे चलते हैं, उसे भी फाइनल करते हैं बच्चों। तो यहां देखिए आप, ये होने के बाद अब आओ बेटा 15 पे आ जाते हैं। 15 को भी अपन सॉल्व कर लेते हैं अभी। ये लीजिए बेटा, कहां थे अपन, अपन बात कर रहे थे अपने पास ये पोजीशन है वन टू थ्री फोर, फोर पे OH है, यहां Br है, ये आपका बेंजीन रिंग ऐसा का ऐसा ही है। अब आपने जब इसके अंदर पीसीसी डाली तो पीसीसी ने आपके इस वाले पोर्शन को बना दिया एल्डिहाइड, और एल्डिहाइड बनने के बाद यहाँ एल्डिहाइड जैसे ही बना और यहाँ फिर आपने यहाँ Mg THF पहला ये लिया तो उसने इस वाले पोर्शन को बना दिया GR, GR ने इस न्यूक्लियोफाइल ने यहाँ पे अटैक किया तो यहाँ से 1 2 3 4 5 और 6 की फ्यूजन में बेंजीन के पड़ोस में ही एक फ्यूजन में ये, ये वाले दोनों कार्बन कॉमन हो जाएंगे, ब्रिज हेड वाले बन जाएंगे और एक रिंग बनेगी। और रिंग के अंदर यहाँ पे इस बॉन्ड को ओपन करके आप इसको देखो हाइड्रोलाइज भी करा रहे हो, इसका मतलब आप इसको क्या बना रहे हो, अल्कोहल बना रहे हो बच्चों। तो इसका मतलब कुछ इस तरह का सा सीन होगा, ये यहां रहेगा इस लोकेशन पे अगर मैं कहूं तो यहां 1 2 3 4 और यूं से अपन कहे ये 1 ये 2 ये 3 ये 4 ये 5 और ये वाला 6 और 6 नंबर ये जो कार्बन है उसके ऊपर बच्चों O नेगेटिव MgBr होगा, जिसे अपन हाइड्रोलिसिस से OH में बदल लेंगे। तो इस तरह का ऑप्शन देखो बच्चों, ये बैठ रहा है, ये भी, ये नहीं बैठ रहा। इन दोनों में देखें तो ये वाला ज्यादा बेटर है, ये वाला रॉन्ग है, ये OH की लोकेशन नहीं फिट बैठ रही, छोड़ दीजिए। और आगे वाले ऑप्शन में अगर मैं देखूं बच्चों तो आगे वाले ऑप्शन में तो इसने Br को अफेक्ट ही नहीं किया, मतलब ये Br साथ में, Br कहां रहा, Br ring पे, इधर वाली रिंग पे कैसे Br आ गए भाई? Br तो आपकी बेंजीन रिंग में था ना, आप रिएक्शन जब करा रहे थे तो Br था बेंजीन पे, साथ वाली रिंग पे Br कैसे ट्रांसफर हो सकता है? तो ये लो बच्चों ये भी हट गया, तो ऑप्शन तो यही बैठता है। तो ये रहा। अब अगर आपके पास ये बन गया था तो आपने POCl3 में क्या कराया, डिहाइड्रेशन, OH और H निकाल दिया, तो ये लो बच्चों आप लास्ट वाले फाइनल प्रोडक्ट तक भी पहुंच गए। स्पष्ट है। थोड़ा सा आपको दोनों दोनों क्वेश्चन में एक बार घूम के देखना पड़ेगा। कई बार ऐसा भी होता है कि बाद वाला क्वेश्चन पहले सॉल्व होता है, ठीक है। चलिए बेटा नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट पैराग्राफ 2 में चलें अगर अपन, तो पैराग्राफ 2 में अपन को बात करनी है अब नेक्स्ट दो क्वेश्चन की, क्योंकि इससे रिलेटेड भी टू टू क्वेश्चन है। According to experimental evidences, aromatic electrophilic substitution reaction proceed through the following step. भाई अगर अपन एक्सपेरिमेंटल एविडेंस की बात करें तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन एरोमेटिक मॉलिक्यूल की जो रिएक्शन है उसके क्या स्टेप्स रहते हैं? जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, बिल्कुल सबसे पहले जब रिएक्शन स्टार्ट करते हो तो आप इलेक्ट्रोफाइल फॉर्म करते हो, सेल्फ आयोनाइजेशन से कर लो या फिर किसी कैटलिस्ट की हेल्प ले लो। फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट, बिल्कुल ठीक बात, आप इलेक्ट्रोफाइल फॉर्म करने के बाद जब ऐसे एरोमेटिक सिस्टम में एंटर कराते हैं तो फिर कार्बोकैटायन फॉर्म होता है, सिग्मा कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है। Removal of proton from carbocation intermediate, ये भी बिल्कुल ओके है। जब आप रिंग के अंदर इलेक्ट्रोफाइल एंटर कर देते हैं तो रिंग को लगता है मेरी एरोमेटिसिटी का लॉस हो गया, तो लास्ट में एक लिविंग ग्रुप लूज कर दिया जाता है और सिस्टम फिर से एरोमेटिसिटी गेन कर लेता है। बिल्कुल इलेक्ट्रोफिलिक सबस्टिट्यूशन में ऐसा ही होता है, ठीक। तो फिर अब कहता है कि आइडेंटिफाई द पोजीशन.
Where electrophilic aromatic substitution can can take place. तो यहां पे आपको मॉलिक्यूल गिवन है, मॉलिक्यूल में बेटा वन और टू और थ्री और फोर चार लोकेशन दे रखी हैं और आपसे पूछना चाहता है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन आप कौन सी लोकेशन पे कराना चाहोगे। मतलब वो आपसे इस टॉपिक में डायरेक्टिव इफेक्ट की बात कर रहा है कि आखिर इलेक्ट्रोफाइल को कहां जाना चाहिए। तो बेटा देखो, आप जानते हैं जो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन है वो इधर या इधर होगा, दोनों दो ऑप्शन है आपके पास। अब उन दोनों ऑप्शन में से बेटर ऑप्शन की बात करूं मैं तो देखो बेटा यहां ये जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है वो लेफ्ट वाली रिंग को भी रिच कर रहा है, वो राइट वाली रिंग को भी रिच कर रहा है, दोनों तरफ उसका रेजोनेंस है। तो ये तो बच्चों कॉमन फैक्टर हो गया। उसके अलावा जो राइट वाली रिंग है उसके ऊपर मेथिल भी है, जो भी प्लस एच से प्लस आई से रिंग को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, ईएसआर के लिए एक्टिवेटिंग ग्रुप का रोल प्ले करेगा। तो पक्का हो गया कि अपन यहीं अटैक कराएंगे, यहां क्यों कराएं। तो ये तो कंफर्म है अपना आंसर वन और टू आना है, पर वन आए या टू आए अब ये सोचने वाली बात है। तो बच्चों अगर मैं बात करूं वन के लिए तो वन नंबर वो वाली लोकेशन है जिसको रिच करने में नाइट्रोजन का रेजोनेंस रोल प्ले कर रहा है। लेकिन अगर मैं टू की बात करूं तो टू नंबर तक नाइट्रोजन का रेजोनेंस नहीं जाएगा, क्योंकि बेंजीन रिंग पे अटैच ग्रुप रेजोनेंस करे, हाइपर कॉन्जुगेशन करे, डोनेट करे तो ऑर्थो पैरा को ही रिच कर पाता है। तो बेटा जी नाइट्रोजन का ऑर्थो वन है तो अपन टू पे क्यों जाएं, तो अपन वन पे ही अटैक कराएं। ये सीधा सीधा डायरेक्टिव इफेक्ट से रिलेटेड बात थी बच्चों, ये जानना चाह रहा था। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड एक और है, वो देखो बेटा क्या कह रहा है। अब इसमें आपसे पूछना चाह रहा है, वो तो आपने पढ़ ही लिया जो पैराग्राफ था, what is correct order of rate of nitration of the following compound. आपके साथ मॉलिक्यूल दिए हैं बच्चों ए से लेके जी तक, आप उसमें कराना चाहते हो नाइट्रेशन, मतलब इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन में एक रिएक्शन होती है नाइट्रेशन, जिसमें नाइट्रिक एसिड या नाइट्रेटिक मिक्सचर लेते हैं, वो अगर आप यहां पे करा रहे हैं तो आपको उनकी रेट बतानी। देखो बच्चों बेंजीन पे अगर मेथिल जुड़ा है तो no doubt electrophilic aromatic substitution ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि डोनर हाइपर कॉन्जुगेशन वाला प्लस एच वाला बेंजीन रिंग पे है। बेंजीन है, ड्यूटीरियम वाली बेंजीन है, ट्रिटियम वाली बेंजीन है, तो ये तीनों बच्चों वो हैं जिनके लिए नाइट्रेशन की रेट बराबर आएगी।
अब आप कहेंगे ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए बच्चों, जो इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन होता है उसकी रिएक्शन के आरडीएस में इलेक्ट्रोफाइल एंटर करता है अगर आरडीएस में और लिविंग ग्रुप रिलीज नहीं होता, तो आपको मालूम है कि जब आप ईएसआर कराएंगे तो इसमें से एच निकलेगा, इसमें से डी निकलेगा, इसमें से टी निकलेगा। हालांकि सबसे इजी एच निकलता है क्योंकि बॉन्ड एनर्जी कम होती है, पर उनका निकलना नाइट्रेशन में रेट डिटर्मिनेटिंग नहीं होता कि रेट उस पर अफेक्ट हो जाए। यही देखना चाहता है वो, इन तीनों में तीनों की रेट बराबर बतानी है बच्चों, ठीक है, नाइट्रेशन के लिए। हाँ, कुछ एग्जाम्पल में ऐसा होता है कि वहां पे जो आरडीएस के अंदर एच निकलता है, रेट डिटर्मिनेटिंग में अगर एच का निकलना होता है तो रेट पे उसका इंप्रेशन आता है, इसको सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटॉपिक इफेक्ट भी कहते हैं। लेकिन इधर ऐसा नहीं है, यहां पे अपन कहें तो प्राइमरी काइनेटिक आइसोटॉपिक इफेक्ट लगेगा, क्योंकि आरडीएस में अपन एच को, डी को, टी को निकाल नहीं रहे हैं, तो रेट पे उसका कोई इंप्रेशन नहीं आना, तीनों सेम रेट की। और तीनों से ज्यादा बढ़िया आपका ए रहेगा क्योंकि रिंग के ऊपर कोई एक एक्टिवेटर भी बैठा है। अब ये तो बच्चों डीएक्टिवेटर है, हेलोजन विड्रॉवर होता है बच्चों। हाँ, कंफ्यूजन हो सकता है कि सर ये तो प्लस आर होता है, नहीं बेटा, इसमें विड्रॉविंग इफेक्ट लगता है। आर और आई में डोमिनेटिंग अपन कहें तो आई रहता है इसमें। और एन आर थ्री प्लस ये भी विड्रॉ करेगा, बहुत अच्छे से विड्रॉ करेगा, इंडक्टिव से ही करेगा। और अगर मैं कहूं बच्चों इसकी बात, तो नाइट्रोजन पे आपको पता है लोन पेयर होता है, लोन पेयर वाला बेंजीन रिंग को अगर एक्टिवेट करेगा फिर तो बेटा वो ए से भी ज्यादा आगे चला गया। तो एक समरी सी मेरे पास ये बनी सारों को देखने के बाद कि सबसे शानदार मुझे जी लग रहा है क्योंकि मेरी बेंजीन के ऊपर एक प्लस are वाला ग्रुप अटैच है जो रिंग को इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन के लिए सबसे ज्यादा अच्छा तैयार करेगा। तो जी आगे आगे लेना है, जी लेना है, जी लेना है, जी लेना है, कोई फायदा नहीं हुआ इस नॉलेज का। क्यों? देखो चारों ऑप्शन में दे दिया, ये जनरल बात थी, सबको पता थी, ये मान लो आप। जी के बाद कहें अपन तो अपन को ए लेना चाहिए क्योंकि ये दोनों तो विड्रोवर है, वो सब के सब पहले वाले से पीछे, तो जी के बाद ए, जी के बाद ए आना है, जी के बाद अपन कहें तो ए आना है, यहां बी आ गया, छोड़ दो इसे, यहां भी ए आया, तो अभी तक अपने पास तीन ऑप्शन का फिर भी बात आगे बनी हुई। चलो हमने ले लिया ए, हमने ले लिया जी, तो अब बचा कौन? ये दोनों तो लास्ट में लगाने हैं, अब बच गई ये, क्योंकि रिंग पे कोई डोनर भी नहीं है तो कोई विड्रोवर भी नहीं है, और तीनों को बराबर रेट देनी है। तो बच्चों यहां पे आपको दिया जी ए के बाद बी, फिर सी, फिर डी, बी सी डी, लेकिन उनकी रिएक्टिविटी में डिफरेंस है, नहीं कर सकते आप, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नहीं होगा। चलिए फिर उसके बाद बी सी डी बराबर रिएक्टिविटी मान लूंगा, लेकिन अभी और भी देखूं क्योंकि अभी बाद वाला स्टेप भी तो पड़ा है। यहां देखिए अपन B C D, C D को बराबर माना, बी को अच्छा माना, ये लो साहब क्वेश्चन सॉल्व हो गया आपका। जी आया, जी के बाद ए आया, फिर बी सी डी बराबर आया, ई और एफ में से पहले उसने ई बताया, फिर उसने एफ बताया। क्यों? हेलोजन विड्रॉवर भले ही हो, पर यह भी ध्यान रखें बीआर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कार्बन से कोई बहुत बड़ा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं होता, वेरी पुअर विड्रॉवर आप उसे मान सकते हैं। कार्बन जिसपे वो जुड़ रखा है उसकी ENB 2.75 है और खुद की ब्रोमीन की 2.8 है, तो बड़ा गैप तो है नहीं बच्चों, पर फिर भी है। लेकिन यहां पे एक बड़े गैप वाला केस है। हाँ, कंफ्यूज करने के लिए तीन ब्रोमो जरूर लगाए, पर तीन का क्या करें बच्चों, नंबर से थोड़ी होना है, क्वालिटी भी तो होनी चाहिए। NR3 को अगर आपने पढ़ा हो इंडक्टिव इफेक्ट में बहुत आगे रखते हैं अपन, नाइट्रो से भी ज्यादा अच्छा विड्रॉवर मानते हैं, तो इसलिए वो वो आएगा यहां पे। तो यहां अपन कहें तो थर्ड आना है बेटा। चलिए फिर देखिए इसके बाद अगले सवाल पे चलते हैं बच्चों। ये अपना पैसेज टू हो गया, अब एक पैसेज और बचा है बच्चों, लास्ट पैसेज है, इसमें बात करते हैं। देखिए क्या कहता है ये, Hydrocarbon A has molecular formula this. एक हाइड्रोकार्बन है बच्चों जिसमें 8 कार्बन और 12 हाइड्रोजन है। तो फिर आगे क्या कहता है, on treatment with aqueous NaNH2 followed by reaction with CH3Br give C9H14। ठीक है, तो गिव बी। देखो यहां पे क्या है, हाइड्रोकार्बन ए है। क्वेश्चन भी देखिए साथ साथ, 18 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, which structure of A satisfying all the condition are. देखो उधर वो आपको कह रहा है एक हाइड्रोकार्बन ए है जिसका फॉर्मूला ये है, ट्रीटमेंट अगर आप एक्वस NaNH2 से कराते हैं फिर उसकी रिएक्शन करवा देते हैं CH3Br से, तो आपको इस फॉर्मूला का एक बी मिलता है। ओके, देखो बच्चों यहां पे अगर मैं आ, बात करूं C8H12 की, तो मेरे फर्स्ट मॉलिक्यूल में भी 8 कार्बन है, नेक्स्ट वाले में भी 5 और 3 8 है, 5 और 3 8 है, 6 और 2 8 है, क्योंकि यहाँ पे दो कार्बन है, यहाँ और यहाँ, ये 8 वाला है। ठीक है, तो सभी अपन कहें तो 8 कार्बन 12 हाइड्रोजन के हो सकते हैं, लेकिन उसके बाद उसने कंडीशन डाली है ट्रीटमेंट विद एक्वस NaNH2। अब NaNH2 से रिएक्शन अगर आपने करानी है तो NH2 minus जो है वो एल्काइन के टर्मिनल H पे रिएक्शन करता है, एसिड बेस रिएक्शन होती है, तो उस चक्कर में ये लाइन से बाहर हो गया क्योंकि इसके पास टर्मिनल H है ही नहीं। ये लाइन से बाहर हो गया क्योंकि टर्मिनल H है ही नहीं। तो अब लाइन में है सिर्फ दो, एक ये वाला एक ये वाला, तो इनमें होगा क्या बेटा, ये वाला जो H यहां पाया जा रहा है, ये H जो पाया जा रहा है इसको तो बेटा NH2 minus ले जाएगा, और NH2 minus को ले जाने के बाद यहां पे होगा क्या, यहां पे पोजीशन बनेगी C नेगेटिव Na positive, यहां पे C नेगेटिव और ये अगर निकल गया तो यहां पे Na पॉजिटिव. ये यहां दोनों में हो सकता है, मतलब अपनी रेंज में अब दो ऑप्शन है। आगे बढ़ो, क्या कहता है, with aqueous NH2 followed by reaction with CH3Br। अब इतना कराने पे रोकना नहीं, अब आप CH3Br से रिएक्शन करवाइए। बेटा जी मैंने यहां CH3Br डाला तो एक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हुआ, इस न्यूक्लियोफाइल ने इस पे अटैक किया तो ये कार्बन यहां पे फिट हो गया। बिल्कुल ऐसा यहां पे भी CH3Br आया तो इस न्यूक्लियोफाइल ने अटैक किया और ये रिमूव हो गया, तो आपके पास प्रोडक्ट बन गए बच्चों कौन से वाले, नाइन कार्बन और फोर्टीन हाइड्रोजन। बेटा एट तो पहले पड़े ही थे, एक कार्बन उसमें और आ गया, एट तो पहले पड़े ही थे, एक उसमें और आ गया, ठीक है। अब क्या कहता है, चलो मतलब ओवरऑल यहां तक की मैं समरी कहूं तो यहां तक की समरी ये है बच्चों कि आपके पास हमने ये देख लिया, ये हमें लेने नहीं, क्यों नहीं लेने, लॉजिक मैंने बता दिया। इससे आपको एक प्रोडक्ट मिलेगा थर्ड वाले ऑप्शन से, थर्ड वाले ऑप्शन से जो प्रोडक्ट मिलेगा वो कुछ इस तरह का होगा, और जो फोर्थ वाला है उस फोर्थ वाले का प्रोडक्ट आपका कुछ इस तरह का होगा। ये ये या तो ये आपका बी है या ये आपका बी है, अपन देखते हैं अपनी कंडीशन आगे कौन सेटिस्फाई करता है। B on oxidation with acidic solution of KMnO4। देखो एसिडिक KMnO4 से अगर मैं इनका ऑक्सीडेशन करता हूं तो C बनने वाला है, और C में सेवन कार्बन ट्वेल्व हाइड्रोजन O2 है as one of the product. ठीक है, तो बच्चों KMnO4 acidic लूंगा तो मैं यहां से इसे कट मारूंगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था अभी KMnO4 acidic, अभी बात अपनी हुई है, क्या करता है वो, अगर आप इन पे ले रहे हैं तो उसे कार्बोनिल बनाता है, कार्बोनिल आगे एसिड बनता है, तो यहां पे भी अपन कहें तो दोनों दोनों पोर्शन जो है वो एसिड में कन्वर्ट होंगे, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा बेटा आपका इस तरह सेवन कार्बन के एक एसिड में। अगर आप यहां जाते हैं तो यहां पे भी फाइव की तो बच्चों ये रिंग रहेगी जो पहले थी, और उसके ऊपर यहां सेकंड कार्बन के ऊपर कार्बोक्सी रहेगा, इसमें भी ऐसा हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका बी सी में कन्वर्ट हो गया, बी आपका सी में कन्वर्ट हो गया। सी का फॉर्मूला अगर मैच करना हो तो सेवन कार्बन बिल्कुल सेवन है, सेवन के ऊपर हाइड्रोजन ट्वेल्व है, और तो टू फोर सिक्स एट एट और नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्व, बिल्कुल फॉर्मूला भी मैच कर रहा है। इसमें करें तो फाइव कार्बन पे वन टू थ्री फोर फाइव पे टेन और यहाँ इलेवन और ये ट्वेल्व, बिल्कुल ये भी ठीक है। आगे बढ़ो बेटा, क्या कहता है, C on heating with soda lime. अब जो सी आप देख रहे हैं उसको आप सोडा लाइम से हीट करेंगे और सोडा लाइम से हीट करने पे followed by chlorination product in presence of light. पहले आप इसको सोडा लाइम से रिएक्ट कर लो और सोडा लाइम से रिएक्शन होने के बाद आप क्लोरिनेशन करो और क्लोरिनेशन जब आप करेंगे लाइट और क्लोरीन में तो सिंगल मोनोक्लोरिनेटेड डेरिवेटिव बनेगा C six H eleven C L. तो बेटा अगर मैं सोडा लाइम की रिएक्शन कराता हूं तो सोडा लाइम तो इस पर्पज के लिए बना होता है, मॉलिक्यूल में से CO2 निकाल देता है। अगर CO2 निकल जाएगा तो यहां पे बना जो प्रोडक्ट होगा वो कुछ इस तरह का होगा। यहां अगर मैं कहूं तो इसके अंदर अपन आ, अच्छा सेकंड कार्बन के ऊपर, ठीक है, ये ये रहेगा, ये ये आपके पास मॉलिक्यूल बनेगा। जबकि इसमें जब CO2 निकलेगा तो प्रोडक्ट कैसा होगा, साइक्लोहेक्सेन। अब आप इस पे क्लोरिनेशन कराना चाहते हैं, एफएसआर रिएक्शन। एफएसआर में आप चाहते हैं एक ही टाइप का प्रोडक्ट बने, तो बेटा जी वो तो इसमें पॉसिबल है, इसमें तो पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें तो वन डिग्री लोकेशन भी है, इसमें थ्री डिग्री भी है, इसमें टू डिग्री भी है, ये वाली और भी है, तो मोनोक्लोरिनेशन का ऑप्शन बेटा एक नहीं है, इसमें तो एक से ज्यादा ऑप्शन है, तो ये अपना नहीं है। तो इसका मतलब हमने अब तक जो पढ़ा उसके हिसाब से पहला दूसरा तो मैंने पहले ही बता दिया था, तीसरा भी आपका ऑप्शन नहीं बैठ रहा, आपका ऑप्शन बैठ रहा है चार नंबर के साथ। चार नंबर के साथ आप पूरी थीम यहां पे आपका ये ठीक है जो आपको पूछा गया है ए, तो ए में आपका चार नंबर सारी कंडीशन को अब तक सेटिस्फाई कर रहा था, ठीक है। तो यहां पे आपने इसे देख लिया कि सब क्या होता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगले क्वेश्चन में कहें अपने, क्योंकि ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया है, अगले क्वेश्चन में क्या है? हाँ जी बच्चों, 19 नंबर क्वेश्चन में देखिए, which of the following statement is correct regarding B. B के बारे में बताना है। तो देखो आपके पास जो मॉलिक्यूल था वो मॉलिक्यूल आपने देख लिया था, क्या था, कुछ इस टाइप का मॉलिक्यूल था, ठीक। इस मॉलिक्यूल में जब आपने NaNH2 की रिएक्शन कराई तो ये निकल गया, यहां से ये न्यूक्लियोफाइल बना, और उसके ऊपर जब आपने CH3Br की रिएक्शन कराई तो फाइनली आपको यहां पे कुछ इस टाइप का प्रोडक्ट मिला। यही तो बेटा बी था। अब बी पे अपन को आगे काम करना है। अगला क्वेश्चन बी से शुरू होता है, तो आपके पास पहले यहां तक की रिएक्शन होनी चाहिए। ये जो आपने ए फाइनल किया था उसको आपने NaNH2 से रिएक्शन कराने के बाद अगर CH3Br से रिएक्शन कराई तो जो बना उसी को बी कहते हैं। बी कुछ ऐसा दिखता है। चलो अब अपन बी लिख लेते हैं और बी के बाद की बात शुरू करते हैं। हमें दिया गया है ये, और यहां पे ऐसा प्रोडक्ट, ये अपना बी है। अब बी के लिए कहता है, बी के लिए आपको देखना है करेक्ट स्टेटमेंट। ये स्टेटमेंट है बी के लिए। सुनिए, बी को आपको लेंडलार की प्रेजेंस में रिएक्शन करानी। लेंडलार होता है बच्चों एक एल्काइन को सिस एल्कीन बनाने का काम करता है, बर्च होता तो ट्रांस एल्कीन बनाता। तो बिल्कुल हम यहां पे क्या माने, हम ये मान के चलें ये आइन जो है वो सिस ईन बनने जा रही है, मतलब दोनों एच सेम साइड, मैथिल और ये वाला साइक्लोहेक्सिल आपका सेम साइड, ऐसा कुछ होने वाला है। हो गया। फिर by reaction with alkaline KMnO4 will give mesodiol. देखो आपने सबसे पहले लेंडलार कैटलिस्ट से रिएक्शन कराई, फॉलोड बाय मतलब ये होने के बाद फिर और करानी किससे, एल्केलाइन KMnO4। तो आपको याद होगा KMnO4 basic होता है, तो ये जो है वो एक ईन के ऊपर OH OH सिन डाइओल देता है, ठीक है। तो अब इसमें से सिन OH आने, मॉलिक्यूल सिस पड़ा, ठीक है, तो ये ये वाला सिस और इसके ऊपर सिन OH आता है, तो सिस और सिन सेम सेम मिलते हैं तो सिमेट्री आ जाती है, मॉलिक्यूल मीजो बनता है। पर उसके लिए भी एक बात होती है, देखो ये स्टेटमेंट बड़ा ऐसा है जो ऐसे लगता है कि अपन इसको एक्सेप्ट कर लें। अब अगर आप ट्रिकी सवाल कर रहे हैं, अगर ये वाली एल्कीन में ये ये दोनों ग्रुप अलग ना होते तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही जा रहा था, क्योंकि सिस एल्कीन पे सिन एडिशन अगर करूंगा तो मीजो बनेगा, पर मीजो बनने के लिए बेटा मॉलिक्यूल का टॉप और बॉटम सेम होना चाहिए, मतलब उसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आने का कुछ तरीका बनना चाहिए, सेंटर ऑफ सिमेट्री आने जैसा कुछ होना चाहिए, लेकिन ये अभी ठीक नहीं है। कारण क्योंकि वो ट्रिक कब अप्लाई होती, अगर यहां पे कुछ सिमेट्रिक होता, ये ये वाले दोनों ग्रुप सेम होते तो सेम नहीं है, छोड़ दो स्टेटमेंट को। B on treatment with one equivalent Br2, छोड़ो, अब ये पहले वाला तो गलत हो ही गया। अब अपन चलते हैं दूसरे वाले के अकॉर्डिंग। बी अपने सामने है, ये पड़ा बी। बी के लिए कहता है कि आप उसको Br2 के वन मॉलिक्यूल से रिएक्शन कराओ, ठीक है, करा देंगे। Br2 की रिएक्शन हमें मालूम है किस तरह की होती है, एंटी एड वाली होती है, तो एंटी एड कराएंगे तो will give mixture of geometrical isomer on comparable amount. बेटा Br2 यहां पे एंटी जाएगा, मतलब डबल बॉन्ड पे एक Br ऐसा जुड़ेगा, एक Br ऐसा जुड़ेगा, मैथिल एक तरफ रहेगा, साइक्लोहेक्सिल एक तरफ रहेगा, ऐसा सा एक प्रोडक्ट ट्रांस आइसोमर बनेगा। पर वो कहना चाहता है, बिल्कुल ये जीआई शो कर रहा है, ज्योमेट्रिकल आइसोमर है, लेकिन ज्योमेट्रिकल आइसोमर की फॉर्म जो है वो कंपेरेबल अमाउंट में बननी चाहिए। गलत बात बेटा, जब उसमें डोमिनेटिंग ट्रांस बन रहा है तो सिस का तो फिर वहां पे क्या अस्तित्व है, बोले तो नेग्लिजिबल है, तो ये भी स्टेटमेंट कोई काम का नहीं। फिर देखिए, चलो दोबारा से बात को शुरू करते हैं, दो स्टेटमेंट अपने गलत हो गए। तीसरा, B on treatment with sodium liquid ammonium.
इसको कहते हैं बच्चों कौन सा अपचयन, कौन सा रिडक्शन, बर्च रिडक्शन। बर्च क्या करता है, बर्च आपकी जो ईन है उस ईन को ट्रांस, सॉरी जो एल्काइन है उसको ट्रांस ईन में बदलेगा। तो यहां पे अपने कुछ इस तरह का प्रोडक्ट इसमें बना लेंगे। ये ये आपका साइक्लोहेक्सिल ऐसा का ऐसा यहां जुड़ा रहेगा। अब और दोनों एच जो हैं अपोजिट आएंगे क्योंकि बर्च लिया था। Followed by addition of Br2। ये काम होने के बाद आप Br2 की रिएक्शन करा रहे हैं, गिव रेसेमिक मिक्सचर। तो बेटा जी अब Br2 आ रहा है, Br2 बिल्कुल एंटी आ रहा है, पहले से भी आपका मॉलिक्यूल ट्रांस है, ट्रांस के ऊपर एंटी, तो यहां पे अगर मैं कहूं तो ट्रांस के ऊपर एंटी वैसे तो क्या है, मीजो बनने की बात होती। इसमें ट्रिक काम करती है, सेम सेम मिले तो सिमेट्री आती है, सेम डिफर मिले तो रेसेमिक बनने का चांस होता है। दो ट्रिक काम करती है, लेकिन ये ट्रिक होती है बच्चों सिमेट्रिक मॉलिक्यूल की। एसिमेट्रिक में आप ट्रिक काम में लो, लेकिन प्रोडक्ट के अंदर सच्चाई भी जानो। वो क्या, देखो मैं जब प्रोडक्ट बनाना चाहूंगा तो इस तरह मैं उसका फीचर बना लेता हूं। Br2 अगर इस पे गया तो ये ये मॉलिक्यूल ट्रांस है, ये एंटी योग कर रहा है, तो मीजो पैटर्न का मतलब मैं Br Br को ऐसे लगाऊंगा एक तरफ, मतलब बीच में से कटने का चांस बने। ऐसे मैं दो ऑप्शन बनाऊंगा, Br Br यहां आया और यहां पे अपन कहें, लेकिन ये मीजो क्यों नहीं कहलाएगा, क्योंकि बेटा प्रॉब्लम इसमें और इस, इस वाले और इस वाले ग्रुप में, ये वाले में, क्योंकि ऊपर तो एक तुम लगा दोगे साइक्लोहेक्सिल और एक लगा दोगे मैथिल, और साइक्लोहेक्सिल और एक लगा दोगे मैथिल, तो इसका मतलब इसको अपन मीजो कैसे कह सकते हैं। तो यहां पे अपन कहें तो ये किस नाम से जाना जाएगा, रेसेमिक, बिल्कुल स्टेटमेंट ओके। देखो यहां पे आपका शानदार ऑप्शन था पहला, पहले में लग रहा था मीजो बने पर मीजो नहीं बना वहां, और लास्ट वाले में लग रहा है मीजो बने पर वहां पे रेसेमिक बनता है, क्योंकि ट्रिक से काम कर रहे हो तो वहां ट्रिक सिमेट्रिक की लगा लगा रहे हैं अपन, लेकिन वो क्वेश्चन जो मॉलिक्यूल आपको जो दे रखा है वो एसिमेट्रिक एल्काइन दे रखा है, ठीक है, एसिमेट्रिक एल्कीन बनेगी उससे। तो समझ आई होगी बात बच्चों। तो ये था यहाँ पे ये 19 नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ इसमें देख लो बच्चों एक बार, अगर आप इस कंसेप्ट को मैं आपके सामने रिपीट कर दूं, क्योंकि अच्छा कंसेप्ट का सवाल था ये आपके पास। आपके पास कुछ इस तरह की एल्कीन होती है बच्चों, या इस तरह की कोई एल्कीन होती है, तो यहां पे आप जब भी कभी सिन या एंटी की बात करते, ठीक है, एंटी में कहूं तो जैसे आपको पता है बी आर टू ऐड होता है, सिन में कहूं तो आपको मालूम है निकल एच टू में जो रिडक्शन करते हो वो होता है, या सिन में अदर भी अपने पास रिएक्शन है जैसे के एम एन ओ फोर वाली, अगर अपन कहें के M N O four basic वाली जो अपने दी हुई थी, अपने को ये दो दे रखी है, ठीक है। तो यहां पे पैटर्न ये कहता है इसकी रिएक्शन अगर आप ये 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 आपका सिन एड है, ये आपका सिस मॉलिक्यूल है, तो सेम सेम मिलना, सिमेट्री आना, मतलब अपने प्रोडक्ट में आप कुछ इस तरह दिखाओ, OH OH एक तरफ, बाकी जो आपके मॉलिक्यूल में गिवन है टॉप बॉटम पे वो दिखाओ जो दे रखा है, और एच एच, ये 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 इसका पैटर्न हुआ। यही रिएजेंट इस पे अटैक करता तो इस पे अटैक करता तो सेम डिफर, ये सिन वो वाला ट्रांस है, तो इसको कहते हैं अपोजिट का मिलना, और अपोजिट के मिलने से रेसेमिक जैसा चांस बनता है, तो रेसेमिक वाले चांस में क्या करते हैं, OH OH अपन अपोजिट लगाते हैं, ठीक है। तो, तो ये ये पैटर्न चलता है। लेकिन बच्चों यहाँ पे टॉप और बॉटम आपको देखना जरूरी है, ये बात मैं आपको बता रहा हूं। सिमेट्रिक पे आप एसिमेट्रिक पे इसे बिल्कुल लागू करें, लेकिन एसिमेट्रिक पे या तो आप उसे एरिथ्रोथ्रियो बोले, और एरिथ्रोथ्रियो नहीं बोलना तो फिर आप उसके अंदर ऑप्शन चेक कर लो बच्चों, ये रहेगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखें, इसके बाद अपन ये अपनी बातें हो गई। अब आते हैं बच्चों सेक्शन बी में एंटर करते हैं बच्चों। सेक्शन बी में देखिए क्या है। सेक्शन ए कंप्लीट हुआ, थर्टीन क्वेश्चन सिंगल चॉइस के थे, सिक्स क्वेश्चन आपके पैराग्राफ के थे। अब देखिए सेक्शन बी में this section contain thirteen question, यहां पे भी आपके पास थर्टीन क्वेश्चन रहेंगे। Each question and four option for correct answer, one और मोर देन वन। सभी के पास फोर फोर ऑप्शन है, लेकिन आंसर वन भी हो सकता है, मोर देन वन भी पॉसिबल है। Of these four option is our correct option. For each question choose the correct option to answer the question. तो आप इसमें से वो जो परफेक्ट आंसर है वो सेलेक्ट करिए। Answer to each question will be evaluated according to following marking scheme. Full marks आपको दिए जाएंगे if only all correct option are choose. अगर आप सभी के सभी ऑप्शन जो उसमें करेक्ट हैं वो चूज करते हैं तो आपको फोर मार्क्स दिए जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग रहेगी माइनस वन की इन ऑल अदर केसेस, बाकी केस में माइनस वन, उसमें माइनस भी होगा, नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी बच्चों, ठीक है। चलो ये तो रूल की बात आई, अब अपन क्वेश्चन पे चलते हैं इस सेगमेंट में। क्वेश्चन नंबर वन आपका क्या कहता है, which of the following reaction involve free radical as a intermediate. मतलब मैकेनिज्म में जाके पूछना चाह रहा है रिएक्शन में फ्री रेडिकल रिएक्शन कौन सी होगी, तो बेटा पहले वाली मुझे बिल्कुल नहीं लगती। क्यों? क्योंकि बेंजीन के ऊपर आप हेलोजन और हेलोजन कैरियर लेके आए हैं। लेविस एसिड क्या करेगा, Cl का लोन पेयर लेकर के Cl plus बनाने का काम करेगा, वो उसमें इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन करेगा, फ्री रेडिकल की कोई जगह नहीं है। अगले में जाएं, बिल्कुल आपका आंसर ठीक है। क्यों? क्योंकि इन के बाद यहां पे एक H पड़ा है एलाइलिक, यहां पे एक H पड़ा है एलाइलिक, एलाइलिक H का FSR reaction है ये वाला, तो बिल्कुल फ्री रेडिकल से ही होता है। अगले में जाएं, ये तो बच्चों कॉम्बिनेशन ही पूरी तरह FSR का एल्केन पे कराओ, एलाइल पे कराओ, बेंजाइल पे कराओ, तो बोले तो यहां पे ब्रोमिनेशन है तो थ्री डिग्री उसके लिए काफी सेलेक्टिव अच्छी लोकेशन रहेगी, पर FSR, FSR में फ्री रेडिकल होते हैं। ये बच्चों आपको दिया कार्बोक्सिलिक एसिड का सिल्वर सॉल्ट, और ये पूरा कॉम्बिनेशन जाना जाता है, आप इसे पढ़ते हो बोराडिन हुंसडीकर रिएक्शन के नाम से, जिसमें एजी पहले Br को निकाल लेता है तो यहाँ पे कुछ इस तरह की एक स्पीसी बन जाती है, फिर होमोलिसिस होकर के Br एक बार हट जाता है और हटने के बाद यहाँ पे आ, ये ये एक फ्री रेडिकल हमें बना बना देता है, ठीक। फिर उसमें से अपन CO2 cut कर देते हैं और बचे हुए कार्बन के साथ ये Br जोड़ के हैलाइड बनाते हैं, डीकार्बोक्सिलेशन और हेलोजिनेशन। तो बोराडिन हुंसडीकर का मैकेनिज्म भी फ्री रेडिकल पैटर्न से चलता है बच्चों। तो ये तीन आंसर इसमें आएंगे, पहला इसमें नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद बेटा अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में क्या कहता है, अगले क्वेश्चन में आपको दे रहा है वो which of the following reaction take place mainly by SN2 reaction. आपको SN2 बतानी है इनमें से कौन सी बेटा, NaI acetone, NaI acetone, NaI acetone. NaI acetone आपको याद है फिनकेल्स्टीन एक रिएक्शन थी, फिनकेल्स्टीन SN2 pattern से होती है। और बाकी भी देख लो, आप इस मॉलिक्यूल में किसको हटाएंगे, इसे हटाएंगे। तो ये ये वाली जो लोकेशन है जिसके ऊपर पेंटावैलेंट ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, SN2 में PVTS बनती है, पेंटावैलेंट ट्रांजिशन स्टेट के पास एक बहुत अच्छा विड्रॉवर CO साथ में पड़ा है, तो बिल्कुल SN2 का वैसे भी वो फेवर कर रहा है बच्चों, क्योंकि कार्बोनिल के नेक्स्ट लोकेशन पे जो हेलोजन होता है, यहां पे SN reaction होनी हो तो SN2 के लिए बहुत फेवरेबल लोकेशन होती है बेटा वो, तो बिल्कुल SN2 pattern से हो सकती है। अगले में जाए, OTS टोसिलेट एक अच्छा लिविंग ग्रुप है, और टोसिलेट रिमूव कहां से होगा, ये वाले कार्बन से, और कार्बन वन डिग्री है बच्चों, बिल्कुल आप प्रोसेस कराएं SN2 pattern से हो सकता है, अच्छा लिविंग ग्रुप रिलीज हो जाएगा, आई वहां पे आएगा, SN2 हो जाएगी ये भी। यहां मैं कहूं बच्चों तो ये OTS एक अच्छा लिविंग ग्रुप यहां से रिलीज होगा, और यहां पे इस कार्बन के ऊपर जब पेंटावैलेंट ट्रांजिशन स्टेट बनेगी तो उसकी बैक साइड में एक ऑक्सीजन पड़ा है, तो अच्छी बात है बच्चों, विड्रॉवर पड़ा है, तो यहां पे भी अपन उसको करा सकते हैं। लेकिन यहां मैं कहूं बच्चों तो आपका मॉलिक्यूल ये कार्बन ध्यान दो थ्री डिग्री पड़ा है, थ्री डिग्री के ऊपर आप इतने बल्कि न्यूक्लियोफाइल को अटैक कराने वाले हैं, तो ये बच्चों SN2 नहीं हो सकती, ये तो SN1 pattern से होनी है, तो आंसर वन टू थ्री देना है, बस SN2 ही तो पूछा था आपसे। चलिए बेटा नेक्स्ट देखिए इसके बाद, हाँ तो बच्चों बात करें अपन क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या कह रहा है, which of the following reaction give diastereomeric product, विवरीम रूपी उत्पाद डाइस्टीरियोमर बनते हैं। तो डाइस्टीरियोमर बनाने हैं बच्चों, तो यहां पे देखो आपके पास जो चार ऑप्शन दिए हैं यहां आपको देखना है। देखो यहां कुछ तो ट्रिक काम करती है बच्चों। ट्रिक ये कहती है कि अगर आप कोई रिएक्शन स्टार्ट कर रहे हैं और रिएक्शन स्टार्ट करने पे आपके मॉलिक्यूल में जीरो कायरल सेंटर है और फर्स्ट कायरल सेंटर प्रोडक्ट, मतलब जब आपने रिएक्शन स्टार्ट की कायरल सेंटर नहीं था, रिएक्शन के बाद फर्स्ट आया तो वो रेसेमिक मिक्सचर होता है।
और इस टाइप के जो मॉलिक्यूल होते हैं, ये ये जो मॉलिक्यूल हैं, इन पे अपने पास, इन पे भी ट्रिक रहती है कि सेम सेम मिले तो सिमेट्री आके मीजो बनता है, सेम डिफर मिले तो रेसमिक पैटर्न का बनता है। लेकिन एक कंडीशन है, मॉलिक्यूल जो है वो कैसा होना चाहिए, सिमेट्रिक। सिमेट्रिक मतलब ये दोनों मेथिल समान है, ये दोनों मेथिल समान है, तभी ये ट्रिक काम करती है। अगर एसिमेट्रिक हो तो ग्रुप का एडजस्टमेंट तो आपको बता देती है, लेकिन टॉप बॉटम के हिसाब से आपको देखना होता है मीजो है या नहीं, ठीक है। और एक ट्रिक ये होती है कि रिएक्शन स्टार्ट करी उस समय आपके पास मॉलिक्यूल में पहले से कायरल था और फिर उसमें आपने एक आध दो तीन कुछ कायरल और ऐड कर दिए तो फिर वो डाइस्टीरियोमर होता है। तो जैसे मैं यहां पे इस सेकंड वाले ऑप्शन की बात करूं बेटा, तो ये वाला कार्बन मेरा पहले से कायरल है, मैंने रिएक्शन अभी शुरू ही नहीं किया, अभी भी ये कायरल है। अब अब जब मेरा यहां पे Br2 की एंट्री होगी, वो Br Br आपको पता है यहां जाके एंटी ऐड होगा तो वो भी अपने आप में कायरल सेंटर पैदा करेगा। पहले था, नया और आएगा तो इसका मतलब डाइस्टीरियोमर है ये, ओके। बिल्कुल ऐसे ही यहां पे ये कायरल सेंटर आपके पास है और यहां इस डबल बॉन्ड पे आपकी रिएक्शन होनी है MCPBA की। MCPBA क्या होता है, मेटाक्लोरो पर बेंजोइक एसिड। तो ये ये बच्चों अपना बेंजोइक एसिड होता है और उसमें एक ओ एक्स्ट्रा डाल दिया तो पर बेंजोइक और मेटा पे क्लोरो है, तो इसमें से जो एक्स्ट्रा वाला ओ है वो जाके इस ईन के अंदर एंटर करता है। तो यहां पे एंटर करता है तो इसको एपॉक्साइड बनाता है। एपॉक्साइड बनाएगा तो यहां कुछ इस तरह का होगा, यहां पे मैं कहूं तो यूं एपॉक्साइड बन जाएगा इसका। ये जो ग्रुप आपके पहले थे वो तो पड़े रहेंगे, एपॉक्सी बनेगा। लेकिन एपॉक्सी बनने से क्या हुआ, पहले जो कार्बन sp2 था वो कार्बन sp3 हो गया और वो कायरल हो गया, पहले कायरल आपके पास था ही। तो जैसे यहां अपन ने माना कि पहले कायरल है, नए कायरल बन रहे हैं, डाइस्टीरियोमर, पहले कायरल है, नए कायरल बन रहे हैं, डाइस्टीरियोमर, तो ये भी डाइस्टीरियोमर दे रहा है, ये भी डाइस्टीरियोमर दे रहा है, ये दोनों तो कंफर्म हो गए। अब इसके बाद अगर मैं कहूं इन इनके अलावा यहां पे इस टाइप के जब मॉलिक्यूल होते हैं तो यहां पे आपको मालूम है कैसा मॉलिक्यूल है, सिस, और एडिशन HOBr का कैसा होगा, एंटी, क्योंकि Br2 water मतलब HOBr। तो यहां पे अगर अपन कहें इसके अंदर तो सेम सेम मिलना नहीं है, जिस नेचर का मॉलिक्यूल है उस नेचर का उसके ऊपर एडिशन नहीं हो रहा, तो इसका मतलब कैसा प्रोडक्ट, रेसेमिक मिक्सचर टाइप का प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। तो रेसेमिक मिक्सचर को आप यूं शो करेंगे, OHBr है तो OH और Br को आप यूं दिखाइए, दूसरे प्रोडक्ट में आप यूं दिखाइए मिरर इमेज पैटर्न से, और टॉप बॉटम आपके पास है ही पड़ा, टॉप बॉटम जो आपके मेथिल मेथिल दिया हुआ है ये मिरर इमेज और non super imposable racemic mixture, तो ये अपन को आंसर में नहीं लेना क्योंकि अपन को तो डाइस्टीरियोमर चाहिए। तो यहां गए, अब ये, ये आपको मालूम है कैसा मॉलिक्यूल है, ट्रांस, और ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड कैसा OH OH का ऐड करता है, सिन, तो इसका मतलब ये भी आपका किस तरह का रहा, ये दोनों के बीच भी जब आप इंटरेक्शन करेंगे तो इंटरेक्शन जो इन दोनों की रहनी है वो भी कैसी, रेसेमिक मिक्सचर पैटर्न की, जैसे मैंने ये पहले करवाया वही वही वाला पैटर्न अपन को यहाँ लेना है। अगर ये रेसेमिक नहीं मीजो टाइप का होता तो बस इतना ही है कि ग्रुप जो है जैसे इससे दो OH आने वो दोनों के दोनों में एक साइड लगाता, ठीक है। हालांकि ट्रिक आपकी एसिमेट्रिक एल्कीन पे काम आ जाएगी, पर उसको मीजो नहीं कहना होता, क्योंकि यहां यहां वाला ग्रुप सेम नहीं होता तो मॉलिक्यूल में प्लेन ऑफ सिमेट्री या सेंटर ऑफ सिमेट्री आ नहीं पाती, ठीक है। तो इस पैटर्न से चलोगे तो आपके पास ये टू थ्री जो है ये आपको कैसा दिखाई दे रहा है, डाइस्टीरियो पर, ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया होगा। ट्रिकी होने वाला सवाल था ये। क्वेश्चन नंबर फोर पे आए अपन। फोर पे क्या कहा जा रहा है, which of the following reaction are correctly represent. आपके पास एक एसिमेट्रिक एल्कीन है, आप HCl की एंट्री करा रहे हैं और Cl आपका स्टेबल कार्बोकेटायन पे जा रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है। आप यहां पे एक एसिमेट्रिक एल्कीन लेके HI की रिएक्शन करा रहे हैं, पेरोक्साइड ले रहे हैं या नहीं ले रहे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि HBr के साथ पेरोक्साइड AMKR product देता है। HI, HF और जो HCl है इनके साथ खराश इफेक्ट नहीं देखा जाता। तो यहां भी आपका I यहीं पे जाना चाहिए जहां ऊपर वाले में Cl गया, तो आपने ऐसा नहीं किया, इसका मतलब ये ठीक नहीं है। यही पूछा है उसने, which of the following reaction are correctly represent, तो सही से रिप्रेजेंट कौन सी है, तो सही से रिप्रेजेंट अपन कहें तो पहली है, दूसरी तो सही से रिप्रेजेंट नहीं है। यहां पे अपन एच आई को ऐसा मान लिए जैसे पेरोक्साइड इफेक्ट शो कर रहा है। अगले में गए एच बी आर पेरोक्साइड, बिल्कुल उल्टा बी आर जाना चाहिए, बीच वाले पे नहीं, वन डिग्री पे, बिल्कुल ऐसा ही दे रखा है, तो ये वाली बिल्कुल करेक्ट रिप्रेजेंट की गई। आगे वाले में एच आई वही वाली रिएक्शन दोबारा की और आई अंदर वाले पे जा रहा है, बिल्कुल ठीक जा रहा है, तो इसका मतलब आंसर वन थ्री फोर देना है आपको। चलिए बेटा नेक्स्ट देखें इसके बाद अपन, तो क्वेश्चन नंबर अपन देखते हैं फाइव। फाइव नंबर पे आइए बेटा। फाइव में क्या कह रहा है, फाइव में कहता है मेजर प्रोडक्ट बताना है। इलेक्ट्रोलाइसिस, कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस याद होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड का कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस, ये के KOH बना लेगा, KOH बना लेगा, CO2 CO2 निकल जाएगा। इस तरह की आपके पास एक स्पीसी होगी, क्योंकि कोल्बे में आयोनिक फ्री रेडिकल दोनों पैटर्न चलते हैं। अब बच्चों यहां पे इसमें सबसे Best ऑप्शन है यू से दोनों का मिल जाना, इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन। तो ऐसा सा एक प्रोडक्ट हम बनाने वाले हैं, ठीक है। तो कहता है degree of unsaturation major product, ये जो प्रोडक्ट बनाया इसकी डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन, तो डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन का फंडा क्या है, अगर मॉलिक्यूल में एक साइकिल है तो एक डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन और एक पाई है तो एक डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन। तो ओवरऑल अभी मेरे मॉलिक्यूल में दो साइकिल है बच्चों, क्योंकि मेरा जो सिस्टम है वो बाईसाइक्लो है, दो साइकिल आपस में फ्यूज पड़ी है, तो डिग्री ऑफ अनसेचुरेशन कितना बनता है मेरा, दो बनता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद बेटा आगे वाले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे।
सिक्स क्या कह रहा है देखिए, सिक्स में दिया हुआ है which of the following reaction give the correct product. Reaction और रखिए, करेक्ट प्रोडक्ट है वो अपने रिएक्शन ले लेंगे, बाकी छोड़ देंगे। यहां पे देखो बच्चों एथेनॉल की रिएक्शन थी सामने वाले मॉलिक्यूल में, और यहां पे जहां क्लोरो लगा था वहां उसने एथॉक्सी एंटर कराया बिल्कुल, और फिर एक बार उसने उसी एथॉक्सी को इस मेथिल पे भी अटैक कराया। तो इसका मतलब आप क्या समझे, आप समझे रिएक्शन एस एन वन हुई, क्योंकि आपका मोली ये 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 एक क्या है एक्चुअल में सोल्वोलाइसिस प्रोसेस। आपने जो एथेनॉल लिया है वही न्यूक्लियोफाइल है, वही सॉल्वेंट है, और वो बच्चों उसको वहां से निकालेगा, ऐसे वाला कैटायन बनाएगा, तो नो डाउट कैटायन अपडेट होगा। यहां से बच्चों H नेगेटिव को उठा के वो थ्री डिग्री बनने वाला है, तो आपके पास दोनों तरह के ऑप्शन उसने दिखाए, तो पॉसिबल प्रोडक्ट कह रहा है, बिल्कुल ओके है ये। अगले में गए बच्चों, अगले में भी क्या है, ये ये भी सोल्वोलाइसिस प्रोसेस फिर दे रहा है, हेलाइड दे दिया, सामने आपको एसिटिक एसिड दे दिया, न्यूक्लियोफिलिक पार्ट कौन सा होगा, ये होगा, तो उसको आप ये आई निकाल के उसकी जगह डालें, बिल्कुल देखो डाल रखा है इसने, इस पूरे पोर्शन को न्यूक्लियोफाइल बना के यहां एंटर करा रखा है। और फिर आप जानते हैं ये ये वाला जो कैटायन आप बनेंगे उसको आप रीअरेंज भी कर सकते हो, एलाइल भी बना सकते हो, देखो एलाइल बना के भी एंट्री दी है, पॉसिबल प्रोडक्ट में आप इसको भी ले लो। इस वाले के अंदर बच्चों ये आई निकालना और एथेनॉल का एथॉक्सी डालना, देखो यहाँ पे ये ये बस इसमें सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए इसको ईटी लिख दिया, पर एक ही चीज है बच्चों, ये ये वाला प्रोडक्ट बनता है और रीअरेंजमेंट इसमें भी पॉसिबल है, क्योंकि यहां आया हुआ कैटायन जो है वो यहां से H लेकर के थ्री डिग्री भी बनेगा, थ्री डिग्री पे भी एथॉक्सी दिखा दिया, तो ये भी पॉसिबल प्रोडक्ट है। आगे वाले में अपन कहें मेथेनॉल लिया, मेथेनॉल का मेथॉक्सी कहां एंटर करा रहा है, ये Cl निकाला और मेथॉक्सी डाला, वो Cl ऐसा का ऐसा पड़ा रहने दिया, बिल्कुल गलत, ऐसा नहीं करना चाहिए था। अब आप कहेंगे क्यों बेटा जी, ब्रिज हेड लोकेशन पे SN1 SN2 दोनों में ही प्रॉब्लम होती है। हालांकि आप तो SN1 करा रहे हैं, आप तो मेथेनॉल ले रहे हैं, आप SN1 pattern से चल रहे हैं, तो SN1 pattern में बेटा जी आपको पहले ये Cl निकालना पड़ेगा, कैटायन बनाना पड़ेगा। तो ब्रिज हेड पे जब कैटायन स्टेबल ही नहीं है तो फिर ब्रिज हेड रूल लग रहा है यहाँ पे, तो इस तरह से अपन इसको रिमूव करने की बात ना सोचें, ये ये इस वजह से अपन कहें, और ये इसको मेजर प्रोडक्ट और बता रहा है बच्चों। और हालांकि अपने पास और भी ऑप्शन था क्लोरो का, ये ये थ्री डिग्री हेलाइड अपने पास यहां भी पड़ा था, तो वो नहीं लिया अपन ने, ठीक है, तो इसलिए ये ठीक नहीं है, फर्स्ट ठीक है, सेकंड ठीक है, थर्ड ठीक है, यही देना था। चलो बच्चों नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं अपन। सिक्स के बाद आपका सेवन नंबर, सेवन नंबर में देखिए बेटा क्या कह रहा है। सेवन में फिर आपसे पूछ रहा है identify correct reactivity order of S N one. S N one के लिए Best ऑर्डर पूछ रहे हैं। पहले में देखो बच्चों, क्लोरो निकलने के बाद बना हुआ प्लस सीधा पाई से रेजोनेंस में, क्लोरो के निकलने के बाद बना हुआ प्लस पाई से रेजोनेंस में नहीं है, तो बिल्कुल पहला ओके है, क्योंकि एस एन वन में कैटायन अच्छा बनना चाहिए, क्योंकि स्लो आरडीएस में पहले लिविंग निकलता है। अगले में देखा बच्चों, क्लोरो निकलने के बाद प्लस का पाई का रेजोनेंस है। इसमें गए क्लोरो निकलने के बाद प्लस का सीओ से विड्रॉविंग इफेक्ट लग रहा है, तो नो डाउट ये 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 जो कंडीशन दी है ये एस एन टू का टॉप मॉलिक्यूल होता है बच्चों। तो यहाँ पे अपन कहें ये एस एन टू का होता है तो वो एस एन वन का अपने आप हुआ, ये रहा। अब इसमें कहें बच्चों सी एल माइनस को जब मैंने यहां से निकाला तो बने हुए प्लस के लिए नाइट्रो माइनस आर लगा रहा था, तो ये कोई एस एन वन के लिए फेवरेबल बात थोड़ी है बच्चों, ये आंसर नहीं देना। यहां देखें जब आपने इसे निकाला, जब यहां प्लस लाए तो मेथोक्सी बच्चों वहां प्लस आर दिखा रहा था, जबकि यहां पे इसको निकालने के बाद प्लस जो आया उसके लिए क्लोरो विड्रोविंग ग्रुप का, हालांकि पुअर विड्रोवर है, कोई बहुत अच्छा तो नहीं पर फिर भी विड्रोवर है, तो आपका ये पहला मॉलिक्यूल दूसरे से अच्छा है। जबकि यहां पे अपन कहें तो ये दूसरा ज्यादा अच्छा था, क्यों? क्योंकि कम से कम प्लस एच से दे रहा था, लेकिन अपने को तो जो दिया है वो ठीक नहीं दिया, तो ये ले लो, फर्स्ट ले लो, सेकंड ले लो, फोर्थ ले लो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए बच्चों, इसके बाद अगले क्वेश्चन में देखें अपन, क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। एट पे देखो बेटा क्या कहता है। एट में अपन को कहा identify major product for the following reaction. आपके पास जो मॉलिक्यूल गिवन है उसका मेजर प्रोडक्ट बताना है। एक्सेस में आपको मेथिल मैग्नीशियम क्लोराइड दिया, जीआर। तो बेटा आपको मालूम है ये जीआर जो होता है नेगेटिव होता है, आप उसको क्षार बना के काम में ले लो, बेस बना के या न्यूक्लियोफाइल बना के। तो मेरे मॉलिक्यूल में क्या चांस है, मेरे मॉलिक्यूल में एक तो इस न्यूक्लियोफाइल के लिए ये लोकेशन पड़ी, नेगेटिव न्यूक्लियोफाइल है, Best न्यूक्लियोफाइल है, तो बच्चों उसका जो अंदाज रहेगा वो एस एन टू अंदाज रहेगा। और एस एन टू में क्या होना चाहिए, इन्वर्जन, मतलब अबव the plane CL जा रहा है तो पीछे से अटैक मारा है तो बिलो द प्लेन मेथिल आना चाहिए। देखो कहां दिया, पहले ऑप्शन में नहीं दिया, दूजे में नहीं दिया, तीजे में बच्चों अबव द प्लेन ही मेथिल लगा दिया, बिलो द प्लेन बच्चों ये दिया है। तो ये ऑप्शन मुझे बाकियों से बेहतर लग रहा है। और सुनो क्या होगा, यही मेथिल बच्चों न्यूक्लियोफाइल यहां जाके अटैक करेगा और इसे ओपन करके हाइड्रोलिसिस के बाद अल्कोहल बनाएगा। तो क्या भाई, अब ये तो एक्सेस, जब यहां मुझे एक्सेस वर्ड दिया गया था तो मैं दोनों रिएक्शन पे विचार करूंगा ना, तो यहां तो मेरे पास वो वाली रिएक्शन ही नहीं हुई जो मुझे करानी थी, तो मेरे पास ऑप्शन ही यही बचा। तो ये देखो बच्चों यहाँ पे अल्कोहल भी बना दिया, बिल्कुल यही वाली रिएक्शन है बच्चों। तो आपके पास यहाँ ऑप्शन था, सिंगल आंसर भी हो सकता है, आंसर का नंबर एक से ज्यादा भी हो सकता है, तो यहाँ एक सिंगल आंसर वाला ही था बच्चों ही। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन में आते हैं। नाइन में क्या कह रहा है? नाइन में देखो बच्चों, नाइन में उसने आपसे कहा the sequence of reagent which can efficiently bring about the above conversion. आपके सामने कन्वर्जन कर दिया गया, आपको ऐसा कराना है, बताओ कौन सा रिएजेंट ठीक रहेगा। अगर मैं Br2 को सनलाइट में लूं तो ऐसा हो जाएगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा। क्यों? Br2 काफी सेलेक्टिव होता है एफएसआर रिएक्शन में, और अगर उसे 3 डिग्री H मिले तो वो बताओ 2 डिग्री H को निकाल के ऐसा प्रोडक्ट क्यों बनाए? तो इसलिए पहला ऑप्शन तो छोड़ दीजिए। Br2 और सनलाइट और हीट, अगर आपने ऐसा किया तो बेटा जी उस रिएक्शन में ये वाला H अफेक्ट हुआ होगा और इस H के अफेक्ट होने के बाद आपको प्रोडक्ट ऐसा मिला होगा। ठीक, फिर आगे कहता है सोडियम एथॉक्साइड एथेनॉल, तो आपको मालूम है ये कौन सी एलिमिनेशन है, E2 elimination. E2 elimination में प्रोडक्ट कौन सा बनाओगे, एल्कीन कौन सी बनाओगे, स्टेबल एल्कीन सेटजेफ। तो बेटा बीटा एच यहां पड़ा है, हालांकि इधर भी पड़े हैं, लेफ्ट में भी पड़ा है, राइट में भी पड़ा है, पर मैं हाफमान नहीं बनाना चाहता, तो मैं इस H को और इस Br को निकाल के ये बॉन्ड यहां शिफ्ट करके इस तरह की एक एल्कीन बना लेता हूं। अब बनने के बाद मैं उस पर एनबीएस की रिएक्शन कराऊं। एनबीएस कहां अटैक करता है, एलाइल या बेंजाइल लोकेशन पे, तो मुझे यहीं पे इस जगह पे तो Br चाहिए। तो बेटा यहां पे मैंने एनबीएस सनलाइट ली, तो इस वाले H को निकाल के मैंने यहां पे क्या कर लिया, ब्रोमिनेशन। और फिर उसके बाद ये पूरा कॉम्बिनेशन यहां से लेके यहां तक क्या है, हाइड्रोबोरेशन। लेकिन अगला स्टेप ऑक्सीडेशन नहीं है बच्चों, हाइड्रोबोरेशन के बाद आपको H देना है। हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन में तो H O H A M K R add होता है, यहां एच एच ऐड करना है। तो हाइड्रोबोरेशन कराओगे तो क्या होगा, ये जो डबल बॉन्ड है बच्चों, इस डबल बॉन्ड पे बॉन्ड ओपनिंग के साथ एक तरफ Br और दूसरी तरफ क्या जुड़ेगा, H, Br नहीं बोरोन, BH3 का बोरोन, और फिर बाद में फाइनली एच एच। तो इस बॉन्ड को बीच में अपन खत्म कर देंगे इस रिएक्शन से, क्योंकि ये पूरा कॉम्बिनेशन एक ईन को एन बनाने के काम आता है, दो एच देता है, सिन एच देता है। तो ओवरऑल अगर मैं यहां पे कहूं तो मुझे भी ये बीच का बॉन्ड हटाना था, क्योंकि Br मेरा अपनी जगह पे ऐसा जैसा मुझे फिट चाहिए था वैसा हो गया, बिल्कुल सेकंड सीक्वेंस ओके है। लेकिन अभी और चेक करें, ये तो बच्चों एक ऑप्शन आया है, हो सकता है किसी और ऑप्शन में भी अपन को परफेक्ट मिले। चलो देखते हैं क्या होता है। ये ये सेकंड हुआ, अब थर्ड पे चलना शुरू करो। थर्ड में क्या कहता है, मॉलिक्यूल ले लो Br2 sunlight heat. तो बेटा जी यहां पे सबसे पहला स्टेप वही वाला, आप यहां पे ब्रोमिनेशन कर दो, ब्रोमिनेशन थ्री डिग्री पे ज्यादा बेहतर होता है। फिर आप उसको ये दे दो, ये क्या है? ये भी बच्चों एलिमिनेशन का रिएजेंट है, लेकिन यहां पे आपने बेस काफी मोटा ले लिया है। मोटा बेस लेने का मतलब होता है आपको हाफमान एल्कीन बनानी होती है। तो बेटा आप इस एच को अब की बार अवॉइड करिए, अब ये वाला HBr निकालिए। ऐसा ऐसा करेंगे भाई, इधर से निकाल सकते हो पर मैं थोड़ा सा उसके साथ कनेक्ट कर रहा हूं बात को, जैसे आपका प्रोडक्ट है ये रहा। अब उसके बाद बच्चों आपको दिया गया HBr peroxide, बनी हुई एल्कीन के ऊपर AMKR BR add करना है। तो बेटा वैसे तो थ्री डिग्री लोकेशन है, पर हम वहां नहीं जाएं, हम यहां जाएं, ये ज्यादा बेटर लोकेशन है, तो यहां पे आपका थ्री भी आ जाएगा। अब फोर में जाएं, फोर में जाते हैं तो कहता है एनबीएस लेके सनलाइट। बेटा सीधा सीधा एनबीएस लेके रिएक्शन कराओगे तो रिएक्शन कहां होगी, एन ब्रोमो सक्सिनेमाइड लोगे तो थ्री डिग्री पे, तो थ्री डिग्री पे अपना ब्रोमो जा ही नहीं रहा, तो ये भी वैसे उसी तरह छोड़ दो जैसे पहला छोड़ा है, ठीक है। तो टू और थ्री सीक्वेंस सही है यहाँ पे। चलो बेटा नेक्स्ट देखते हैं नाइन नंबर के बाद क्वेश्चन नंबर टेन। टेन नंबर में क्या कहता है, टेन नंबर में कह रहा है आपको which of the following reaction represent major product. आपने एक एल्कीन ली, एल्कीन के ऊपर HOBr की एंट्री करानी है, एंटी करानी है, और उसके अंदर यहां पे देखो एक OH और एक Br आना चाहिए। तो बच्चों आपने OH करा दिया, Br कहां है, Br दिखाया ही नहीं। और एक केस में आपने यहां पे एल्कीन बना, अच्छा ठीक है यहां तक ये तो खत्म हो गया, तो ये अपना ठीक नहीं है बच्चों, क्योंकि डबल बॉन्ड पे आपको OH और Br दो स्पीसी अटैक करानी थी। पहले Br ने ब्रिज बनाना था, फिर ब्रिज खुलना था, OH आता और OH मेथिल के नीचे आता, तो ये तो बच्चों रॉन्ग हो गया अपना। आगे बढ़े सेकंड रिएक्शन में, सेकंड रिएक्शन में आपको क्या दिया हुआ, ये मॉलिक्यूल है और ये उसके ऊपर अटैकर है। क्यों? ये बच्चों NBS की स्ट्रक्चर है, एन ब्रोमोसक्सिनेमाइड। तो इसका ब्रोमो जो है वो कहां जाके अटैक करने वाला है, ब्रोमो जाके अटैक करने वाला है आपका एलाइल या बेंजाइल लोकेशन पे। तो बेटा ये रही एलाइल लोकेशन, ये रही एलाइल लोकेशन, ये दो डिग्री एलाइल है, ये तीन डिग्री एलाइल है, हालांकि एक डिग्री भी पड़ा है। तो भैया मैं एक क्यों लूं, मैं दो क्यों लूं, एक और दो डिग्री क्यों लूं, मैं तो तीन डिग्री लूंगा। यहां पे मेरे को Br चाहिए, ये देखो बिल्कुल परफेक्ट दिया है, तो ये सेकंड रिएक्शन बिल्कुल ओके दिया बेटा। थर्ड में HBr की रिएक्शन, यहां पे आपके पास दो इन है, इस इन में बॉन्ड ओपन करो तो प्लस जो बनेगा वो टू डिग्री, इस वाले बॉन्ड को ओपन करो तो थ्री डिग्री भी बन सकता है। अगले ने थ्री डिग्री पे Br दिया है और कहता मेजर प्रोडक्ट की बात है, मेजर प्रोडक्ट ही तो पूछ रहा है, तो बिल्कुल सही दे रखा है बच्चों। और फोर्थ में जाएं तो आपको फिर यही एनबीएस, ये ऊपर वाला फिर दे दिया। तो एनबीएस का काम क्या होता है, बेटर वाली लोकेशन पे जाके सेलेक्टिव तरीके से Br एंटर करना। तो बेंजीन के आगे ये जो H है यहां पे आपको ब्रोमिनेशन करना चाहिए, जो उसने नहीं दिखाया, उसने इस H पे ब्रोमिनेशन दिखाया, तो थ्री डिग्री के चक्कर में पड़ गया, टू डिग्री पे नहीं जा रहा। तो डिग्री मुद्दा नहीं होती बच्चों, स्टेबल फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट, जब मैं इसे कट करूंगा तो ज्यादा स्टेबल बनेगा, तो ये भी बच्चों गलत हो गया। तो टू सही है, थ्री सही है।
चलो और देखिए इसके बाद फिर अपन कहें तो टेन नंबर क्वेश्चन के बाद कहें तो इलेवन नंबर पे आ जाइए। इलेवन नंबर में आपको क्या कहा जा रहा है? इलेवन नंबर में आपको कह रहा है which are correct. आपके सामने कुछ सीक्वेंस दी है, उनमें से करेक्ट देखना है आपको। एस एन टू रिएक्टिविटी का ऑर्डर, एस एन टू रिएक्टिविटी में ये मॉलिक्यूल है और ऑर्डर ये है, सबसे अच्छा फोर को बता रहा है। तो बेटा यहां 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 ये फोर, फोर काफी अच्छा है बच्चों। बी आर निकलेगा, इस कार्बन पे पेंटावेलेंट ट्रांजिशन स्टेट बनेगी और पेंटावेलेंट को स्टेबल कर देगा पीछे से सी ओ। बहुत बेहतर मॉलिक्यूल होता है फोर। फोर के बाद अगर अपन कहें टू, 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 वन और फिर उसके बाद थ्री, तो बेटा ये तो आपको मालूम है इस लोकेशन पे अगर आपको एस एन टू करानी है तो क्राउड ज्यादा है, ये दोनों अच्छे होने चाहिए और इन दोनों में लिविंग ग्रुप इसका अच्छा है, तो टू को लिया, फिर वन को लिया, फिर थ्री को लिया, तो ओवरऑल अपन पहले आंसर से सेटिस्फाई। अब आइए बच्चों एस एन टू की रिएक्टिविटी, ये मॉलिक्यूल दिए थे, सबसे पहले फर्स्ट को लेता है इन सारों में से, बिल्कुल ये वाला कार्बन थ्री डिग्री, थ्री डिग्री पे भी बेंजीन का रेजोनेंस भी है, ऐसा मुझे कहीं और नजर नहीं आता है। थ्री, वन के बाद थ्री लेता है, इसके बाद ये लिया, बिल्कुल ये भी थ्री डिग्री, पर यहां पे सिर्फ हाइपर कॉन्जुगेशन का बेनिफिट है, बेंजीन का रेजोनेंस नहीं है, तो बाद में आ सकता है ये, बिल्कुल ठीक है। फिर टू लिया, टू बोले तो इन दोनों में से ये, क्योंकि ये दोनों वैसे तो बराबर है पर इसका लिविंग अच्छा है तो टू ले लिया, फिर लिविंग बेकार है ये ले लिया, तो ओवरऑल ये भी अच्छा था। एस एन वन की रिएक्टिविटी बतानी थी, मॉलिक्यूल आपके सामने थे, थ्री नंबर मॉलिक्यूल को सबसे अच्छा बता रहा है, मतलब इसे, तो बेटा यही गड़बड़ हो गई। अरे टू डिग्री को कैसे अच्छा बता रहे हो, आपके पास थ्री डिग्री पड़ा है ना, एस एन वन के लिए थ्री डिग्री सबसे फेवरेबल है, और थ्री डिग्री में भी देखो बेंजीन का रेजोनेंस, इधर थ्री डिग्री एक और पड़ा है, उनको छोड़ के इसको आगे बता रहा है, तो बाकी भले मत सोचो, ये तो गलत हो ही गया। अगले में क्या कहता है, टर्शियरी ब्यूटिल क्लोराइड को deuterium substituted tertiary butyl chloride से कंपेयर करें तो रिएक्ट फास्टर देन दिस. बेटा इन दोनों में अगर आप E2 कराते हैं तो E2 उसमें फास्ट होती। देखो यहां पे क्या है, आपके मॉलिक्यूल जो दिए हैं वो पहला मॉलिक्यूल आपको दिया है कुछ इस तरह का, यहां पे आपको क्लोरो दिया है, और दूसरे मॉलिक्यूल में क्या डिफरेंस है बच्चों, यही थ्री डिग्री वहां दिया है पर इधर आपको ड्यूटीरियम दिए हैं। आपको यहां मैकेनिज्म की बात याद रहनी चाहिए कि E2 mechanism में क्या होता है, आरडीएस में ही बीटा एच निकालना होता है, आरडीएस में ही ये एच निकलेगा, ये डी निकलेगा। आपको मालूम है एच इजीली निकलता है, डी निकलने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है। एच या डी का निकलना, टी का निकलना आरडीएस में हो तो सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोपिक इफेक्ट लगता है, और सेकेंडरी काइनेटिक आइसोटोपिक इफेक्ट लगने का मतलब होता है अगर आपके पास एच है तो रिएक्शन फास्ट होगी। बिल्कुल इस मॉलिक्यूल में एच है तो रिएक्ट फास्ट करेगा सेकंड वाले के कंपैरिजन में, तो ये वाला स्टेटमेंट भी ओके है बच्चों, वन भी ठीक, टू भी ठीक, फोर भी ठीक, क्लियर है। चलो बेटा और देखें इसके बाद नेक्स्ट।
चलिए नेक्स्ट, इसके बाद 11 नंबर के बाद आते हैं 12 नंबर पे। 12 नंबर पे अपन को क्या कह रहा है, 12 में कह रहा है which of the following will not produce, not produce same product when treated with dilute H2SO4 with HgSO4, uh, undergoes hydroboration oxidation. बेटा अगर मैं यहां पे देखो पूरा जो रिएजेंट है HgSO4 की प्रेजेंस में वाटर और H plus आपको दिया है, इसको कहते हैं बच्चों कुचरोव रिएक्शन। एक आयन के ऊपर वाटर ऐड करने का तरीका होता है जो ये बोल रहा है, लेकिन उसमें कंडीशन वो आपको दे रहा है which of the following will not produce same product, मतलब आपको लेना है वो मॉलिक्यूल जो सेम प्रोडक्ट वहां पे प्रोवाइड नहीं करेगा। तो बच्चों सेम प्रोडक्ट प्रोवाइड करने के लिए अगर अपन कहें तो सेम प्रोडक्ट वही प्रोवाइड कर पाएगा जहां सिमेट्री हो, क्योंकि अगर एक ईन या एक आइन दोनों तरफ से सेम ग्रुप से अटैच होती है तो वहां मार्कोनिकोफ रूल की कोई जरूरत नहीं होती, वहां पे प्रोडक्ट सेम ही बनता है। तो यहां उसने कहा सेम कौन नहीं बनाएगा, नॉट प्रोड्यूस सेम प्रोडक्ट। तो ये ये वाली एल्काइन मेरी बेटा सिमेट्रिक नहीं, तो सेम प्रोडक्ट कैसे देगी? इसके ऊपर आप वाटर ऐड करेंगे, OH यहां ऐड करेंगे तो अलग प्रोडक्ट होगा, OH यहां ऐड करेंगे तो अलग प्रोडक्ट होगा, तो ये अपने आंसर में आएगा। ये वाली एल्काइन भी आप देखो बच्चों, कार्बन है, कार्बन है, कार्बन है, प्रोपाइन है, एसिमेट्रिक है, बिल्कुल सेम प्रोडक्ट यहां पे नहीं बनने वाले। यहां पे देखें तो ये भी एसिमेट्रिक है, सेम प्रोडक्ट नहीं बनने वाले। लेकिन ये वाली आपकी बिल्कुल सिमेट्रिक है बेटा, आप यहां कुचरोव का वाटर का OH यहां अटैक करा दो तो भी वही वाला कार्बोनिल बनेगा, यहां अटैक करा दो तो भी वही सेम बनेगा। लेकिन उसने कहा है नॉट प्रोड्यूस सेम प्रोडक्ट, वो लेना है, तो वन टू थ्री लीजिए, फोर अपन को नहीं लेना। चलिए और देखिए इसके बाद फिर इस सेगमेंट का लास्ट सवाल देखते हैं। लास्ट सवाल में क्या कह रहा है हमें, यहां वो कह रहा है which product formation take place according to Hofmann rule. देखो बच्चों, एल्कीने जब हम बनाते हैं, एलिमिनेशन कराते हैं, तो सेटजेफ एक डोमिनेटिंग प्रोडक्ट बनने के पॉसिबिलिटी रहती है, लेकिन वो सेटजेफ पे नहीं जा रहा, वो हाफमान की बात कर रहा है। हाफमान किसमें बने, तो हाफमान बनने की कंडीशन होती है बल्कि बेस लेना। जैसे यहां पे ये देखो बहुत bulky base, tertiary potassium tertiary butoxide लिया, तो बल्कि बेस अगर आप ले लेते हैं तो इस Br के लिए ये भी बीटा एच है, ये भी बीटा एच है, इस क्राउड वाले एच को निकालने में इस बल्कि बेस मोटे बेस को जोर आएगा, तो बच्चों ये एच ये वाला निकालेगा, Br ये निकालेगा, ये नहीं निकालेगा, तो हाफमान बनेगा। आपको बताना चाहिए इसे। फिर अगले में गए तो अगले में बच्चों ऐसा नहीं है, अगले में आपका जो बेस है वो नॉर्मल है, बल्कि नहीं है, तो बेटा वो इस एच को निकाल के आपको सेटजेफ देगा। ये अपना आंसर नहीं, अपन को तो हाफमान लेना है।
ये है बच्चों अपना quaternary ammonium salt. Quaternary salt के अंदर भी ऐसा ही आ, आपका ये जो नाइट्रोजन है इसे फ्री करना है, ये ये अल्फा लोकेशन है, इसके बाद यहां बीटा एच है या यहां बीटा एच है, ये बीटा एच वन डिग्री है, ये बीटा एच टू डिग्री है, आपका ये बेस इसे आराम से निकाल लेगा, इसे आराम से निकाल लेगा क्योंकि एनायन अच्छा बन रहा है। तो यहां पे भी बच्चों फिर वही बात, अगर इसको निकालोगे तो बॉन्ड यहां डालोगे, मतलब एल्कीन बनाओगे, कौन से वाली बनाओगे, टर्मिनल एल्कीन, हाफमान, ये भी रह सकते हो। और पुअर लिविंग ग्रुप में तो वैसे ही हाफमान बनता है क्योंकि इवन सीबी मैकेनिज्म होते हैं, पुअर लिविंग ग्रुप, एफ काफी पुअर है, तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शन इसमें आएंगे बेटा। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद फिर अब बात करें बच्चों अपने नेक्स्ट सेगमेंट पे आते हैं। आपका सेक्शन डी शुरू होता है, पेपर का लास्ट सेगमेंट है। देखिए क्या है इसमें, this section contain thirteen question, last thirteen question और है। The answer of each question is integer ranging from zero zero to nine nine, मतलब आप उसके अंदर जो भी आंसर देंगे वो जीरो जीरो से नाइन नाइन के बीच। You will be awarded three marks for correct answer and zero marks for incorrect answer. मतलब इनकरेक्ट देते हैं तो वो नेगेटिव वाला रूल नहीं है, लेकिन करेक्ट देते हैं तो फिर आपको थ्री मार्क्स रहेंगे। देखो बच्चों, how many of the following on reductive ozonolysis will give only glyoxal. आपको मैंने मॉलिक्यूल दे दिए हैं, आपको टारगेट दिया गया है कि जब आप उनका ओजोनोलाइसिस करें, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस मतलब ओजोन से वाटर से जिंक की प्रेजेंस में रिएक्शन आप कराएंगे। और इस रिएक्शन की फाइनल ट्रिक क्या होती है, जहां पे मॉलिक्यूल में बॉन्ड डबल है वहां से बॉन्ड को तोड़ो, ऑक्सीजन जोड़ो, कार्बोनिल बना लो, और बने हुए कार्बोनिल में से चाहे एल्डिहाइड बने चाहे कीटोन बने, उसे आगे ऑक्सीडाइज नहीं करना, इसको रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस कहते हैं। ये तो बच्चों रिएक्शन है। और वहां पे टारगेट है ओनली ग्लाइऑक्सेल। आपको वो वो वाला ऑप्शन चूज करना है जहां ग्लाइऑक्सेल और ओनली वो बने, कोई दूसरा नहीं बनना चाहिए। तो बेटा आपको ये भी पता रहना चाहिए ग्लाइऑक्सेल किसे कहते हैं। एथेन वन टू डाइओल को, वन टू डाई एल को ग्लाइऑक्सेल कहा जाता है, कॉमन नेमिंग। चलो अब देखते हैं बच्चों, ये ओनली प्रोडक्ट बने ओजोनोलाइसिस से बने, तो देखो एथिलीन में ऐसा पॉसिबल है क्या बेटा, काटने के बाद कहां ग्लाइऑक्सेल है, दोनों फॉर्मेल्डिहाइड है। वन थ्री ब्यूटाडाइन में ऐसा पॉसिबल है क्या, तो वन थ्री ब्यूटाडाइन जो होती है अपनी, मतलब पहला ऑप्शन अपना कट हो गया, ये अपन को नहीं लेना। वन थ्री ब्यूटाडाइन ऐसा दिखता है, इसे जब मैं यहां से कट करूं तो बिल्कुल ये ग्लाइऑक्सेल बीच में से निकल आया, पर साइड में से तो बच्चों फॉर्मेल्डिहाइड भी तो बन गई। तो आपने तो कहा ओनली ग्लाइऑक्सेल, तो ये भी आपको कट कर देना चाहिए, ये भी नहीं लेना चाहिए। बेंजीन, ऐसी होती है बच्चों बेंजीन। इसको ओजोनोलाइसिस में यहां से यहां से यहां तीन जगह से काटोगे तो दो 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 कार्बन के आपको तीन ग्लाइओक्सैल ही मिलेंगे। तो ये बिल्कुल अपन को अपने जवाब में लेना है। काउंट कर रहे हैं, टोटल नंबर बता देंगे लास्ट में। तो यहां पे अपन कहें तो ये ये आएगा। फिर ऑर्थोजाइलिन, बेटा बेंजीन रिंग ले लो, बेंजीन रिंग के ऊपर दो मेथिल लगा दो, लगा दो कहां पे, ऑर्थो पे, तो वो ऑर्थोजाइलिन है। अगर वही आप बेंजीन लेके मेटा पे लगाते हैं तो वो मेटाजाइलिन है, और वही आप अगर पैरा पे लगाते हैं तो पैराजाइलिन है। ये आपके तीन ऑप्शन आ गए बच्चों। इसमें अगर मैं इसको यहां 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 से कट करूं, ग्लाइओक्सैल निकल के आ रहा है, पर ये दोनों तो ग्लाइओक्सैल नहीं है ना। यहां से काट के देखूं ग्लाइओक्सैल बन रहा है, पर ये दोनों तो ग्लाइओक्सैल नहीं है ना। इसको काटूं तो यहां पे ग्लाइओक्सैल ये बन रहा है, पर ये दोनों तो ग्लाइओक्सैल नहीं है ना। तो इसलिए इसे भी छोड़ दो, इसे भी छोड़ दो, इसे भी छोड़ दो, ये भी नहीं है। अपने पास अभी तक सिर्फ बेंजीन आंसर में आया है। और देखते हैं और क्या है ऑप्शन, और पढ़ते हैं क्या कहा कह रहा है। साइक्लोब्यूटाडाइन, साइक्लोब्यूटाडाइन ऐसा होता, इसको काटोगे यहां से और यहां से तो ऊपर वाला हिस्सा भी ग्लाइओक्सैल, नीचे वाला भी ग्लाइओक्सैल, बिल्कुल आंसर में लेना बनता है। साइक्लोऑक्टाटेट्राइन, तो साइक्लोऑक्टाटेट्राइन के लिए क्या करो, इस तरह का एक मॉलिक्यूल ले लो बच्चों, ये वाला मॉलिक्यूल होता है साइक्लोऑक्टाटेट्राइन। यूं से यूं से यूं से और यूं से अगर आप काट रहे हैं तो चार हिस्से इसके बने, सारे ग्लाइओक्सैल बने, बिल्कुल इसे भी लेना है। तो ओवरऑल कितने मॉलिक्यूल हुए बेटा, तीन हुए, तो आंसर दे दो बच्चों जीरो थ्री, क्योंकि zero zero two zero nine nine ये ये आंसर आपको देना है, ठीक है। चलिए बेटा नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं अपन। अगला क्वेश्चन आपको क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कहता है how many carbon atom are present in the larger ring of product. भाई पहले तो प्रोडक्ट बनाओ, फिर लार्जर रिंग के अंदर कार्बन बताना। तो बेटा जी आपके पास क्या है, छह की एक, पांच की एक वलय, पड़ोस में आपके पास चार की एक वलय है। आप कराना चाह रहे हैं HCl की इंटरेक्शन। HCl की इंटरेक्शन मतलब एक एल्कीन पे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होगा। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन में मैं ऐसा करता हूं, इस बॉन्ड को यूं ओपन करता हूं। अब आप पूछेंगे यूं ओपन करने का बेनिफिट क्या है। देखो बच्चों आ, मेरे पास ऑप्शन था प्लस, मैं मैं बॉन्ड को वहां भी ओपन कर सकता था, प्लस मैं फोर मेंबर रिंग में भी ला सकता था, पर फोर मेंबर रिंग में आपको मालूम है स्ट्रेन ज्यादा रहेगी, क्योंकि प्लस वाले का मतलब होता है sp2 carbon, और sp2 को एंगल डिमांड होती है 120 की, तो मैं अच्छा कैटायन बनाऊं ना, बुरा क्यों बनाऊं। तो मैं इस तरह से चला, तो इस फाइव मेंबर रिंग में एक प्लस आ गया बच्चों, और साथ में ये फोर मेंबर पड़ी रही। अब अब इस फोर मेंबर में एक रीअरेंजमेंट स्टेप होगा। रीअरेंजमेंट में ये हो जाएगी फाइव की, ये लो बच्चों ये तो फाइव की थी ही, इसके साथ यहां जो थी ये आपके पास जो था उसका बॉन्ड यहां से कट होके यहां बन गया, लेकिन यहां पे तो बच्चों प्लस आ गया होगा ना। अब उस प्लस को हटाने के लिए ये रिंग खुलेगी और ये बन जाएगी सिक्स की, तो ये ये बच्चों इन दोनों के बीच में बन जाएगा ब्रिज हेड लोकेशन। तो एक एक रिंग बना लो कितने की, सिक्स की, और सिक्स के साथ ये जो ये ये दोनों कार्बन तो शेयरिंग मान लो अब आप, क्योंकि ये यहां आया है तो एक पे प्लस भी होगा क्योंकि यहां से बॉन्ड कट कर रहे हो। बाकी देखो कितने बचे, तीन, तो एक दो तीन ऐसे करके जोड़ दीजिए। अब इस प्लस के ऊपर आप अपना Cl रख दीजिए, उसमें हमारा इंटरेस्ट नहीं है, उसने तो कहा फाइनल प्रोडक्ट के अंदर लार्जर रिंग में कार्बन कितने हैं, तो बच्चों कितने हैं, सिक्स है, तो आप आंसर दे देना जीरो सिक्स। ठीक है, चलिए बेटा नेक्स्ट देखते हैं। इसके बाद ये क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है। Question number three, calculate total number of alkene product when two chloro two cyclobutyl cyclohexane react with alcoholic H। पहले मॉलिक्यूल बनाओ, two chloro two cyclobutyl hexane. बेटा ऐसा सा तो होता है हमारा हेक्सेन सिक्स कार्बन का, टू पे ही आपको क्लोरो लेना है और टू पे ही आपको लेना है साइक्लोब्यूटाइल। ये लीजिए, ये आपका मॉलिक्यूल मैंने दे दिया। अब उसको आपको क्या कराना है, एल्कोहलिक OH से रिएक्ट कराना है और प्लस हीट करना है। तो आप अगर ऐसा कर रहे हैं तो ये ये जो रिएजेंट है ये E2 elimination का फेमस रिएजेंट। तो E2 elimination कराने का प्लान करते हैं। E2 में क्या होगा, इस Cl के यहां पे H है, इस Cl के यहां बीटा H है, इस Cl के यहां पे बीटा H है, क्योंकि कोई रीअरेंजमेंट तो होना नहीं E2 में, तो बस HCl HCl निकालने हैं। तो यहां पे calculate total number of alkene product, तो टोटल काउंट करने तो फिर सेटजेफ हाफमन सारे ले लो। तो बेटा सबसे पहले आप देखेंगे इधर डबल बॉन्ड आया, साइक्लोब्यूटिल अपना पड़ा रहा, इधर बाकी के चार कार्बन पड़े रहे। दूसरे ऑप्शन में आप देखते हो कि यहां पे डबल बॉन्ड आया, साइक्लोब्यूटिल जहां पे जुड़ा हुआ था, मतलब आ, इस तरह से आप देखो ये वाला, ये ये H और ये Cl में टारगेट करता, पहले मैंने इसे और इसे टारगेट किया, अब मैं इसको इसको कर रहा हूं, और इधर की तरफ अगर मैं कहूं तो बिल्कुल ऐसे चार कार्बन पड़े रहे। फिर तीसरे केस में मैं क्या करूं, ये दोनों ही अनअफेक्टेड रखते हैं, ये H और ये Cl निकालते हैं तो डबल बॉन्ड यहां आएगा, बाकी तीन आगे पड़े रहे। ये प्रोडक्ट बने बच्चों, calculate total number of alkene product, ठीक, तो ये तीन है, लेकिन तीन में और दिमाग लगाओ बच्चों, ये वो इन है जो जीआई शो नहीं कर रही, मतलब ये अपने आप में एक है। ये वो एल्कीन है जो जीआई शो नहीं कर रही क्योंकि ये और ये ग्रुप सेम है इस डबल बॉन्ड पे, तो जीआई नहीं हो रही, यहां एच एच सेम है तो जीआई नहीं हो रही। जबकि इस सीन में बच्चों ये जो डबल बॉन्ड है उसका ये दोनों ग्रुप अलग है और इधर भी एच और प्रोपिल अलग है, तो ये जीआई शो करेगा, तो इसके तो दो फॉर्म होंगे और दो के बाद ये तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया, तो आपका आंसर टोटल हो गया जीरो फोर।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं अपन। अ, अगले में देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर दिया आपको। फोर में क्या कहता है, how many different alkyne including stereoisomer on catalytic hydrogenation give the same three methyl hexane. देखो बच्चों, आपको प्रोडक्ट चाहिए थ्री मेथिल हेक्सेन, ये तो है आपका टारगेट, थ्री पे मेथिल हेक्सेन, ऐसा प्रोडक्ट आपको चाहिए। और ऐसा प्रोडक्ट आप कैसे बना रहे हो, कैटेलाइटिक हाइड्रोजिनेशन से बना रहे हो, और उसके लिए आप डिफरेंट एल्काइन ले रहे हो और आपको बताना है कि कितनी एल्काइन आप ले पाओगे। देखो बच्चों क्या होता है, अगर कोई आइन है और हाइड्रोजिनेशन करा के एन बना रहे हो और एन की स्ट्रक्चर आपके सामने पड़ी है, तो आप उसी में देख लो ना आइन कितनी हो सकती है। सबसे पहला ऑप्शन मुझे ऐसा चाहिए तो मैं नंबर वन तो देखता हूं, यहां पर ट्रिपल बॉन्ड होता तो मतलब कुछ इस तरह की पोजीशन होती और मैं उसका रिडक्शन करता तो वही बनना था। फिर दोबारा मैं, अ, इसी स्ट्रक्चर में लेकर के सोचूं, ये मेरे पास मॉलिक्यूल है, क्या मैं यहां ट्रिपल बॉन्ड दे सकता हूं? बिल्कुल नहीं। यहां तो दे सकता हूं, यहां देने का मतलब वैलेंसी गड़बड़ हो जाएगी, छोड़ो इसे। और इधर वाली साइड पे दे सकता हूं, वहां भी नहीं दे सकता, ये भी छोड़ दो बच्चों। यहां पे दे सकता हूं क्या? हाँ, यहां दे सकता हूं। ये होता तो वही प्रोडक्ट बनना था। और अगर ऐसा है तो फिर मेरे पास एक ऑप्शन और भी बन रहा है, वो ये वाला। लेकिन ऐसे करने से नहीं, ये तो मैंने बीच, बीच में बॉन्ड रख के देख ली और एक, एक ऑप्शन दिमाग में आएगा, सर यहां ट्रिपल बॉन्ड लगा दो, नहीं लग पा रहा। ट्रिपल बॉन्ड लगाने के लिए वैलेंसी भी तो परमिशन दे, तो जहां जहां वैलेंसी ने परमिशन दिया वो मैंने लगाया। अब मैं इसको आईयूपीएसी के लिहाज से सोचूं तो one two three four five six, three methyl hex one yne. इसके लिए आईयूपीएसी के हिसाब से सोचूं तो one two three four five six, four methyl hex two yne, उससे अलग है। इसमें देखूं one two three four five six, four methyl लेकिन हेक्स वन आइन, ये हेक्स टू आइन, तो ओवरऑल ये सारे अलग हैं। लेकिन ये तीन नहीं है, क्योंकि उसने कहा how many different alkyne including stereo. Stereo भी देखो अब आप, तीन आपके पास नॉर्मल है, लेकिन इस नॉर्मल में बच्चों ये कार्बन कायरल है, ज्योमेट्रिकल तो नहीं ऑप्टिकल होगी। यहां पे ये वाला कार्बन कायरल है, यहां पे ये वाला कार्बन कायरल है, तो दुनिया में इनके दो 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 छह फॉर्म है बच्चों, डेक्स्ट्रोलेवो डेक्स्ट्रोलेवो डेक्स्ट्रोलेवो। तो ओवरऑल यहां पे आंसर देना आपको जीरो सिक्स। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर आता है आपका फाइव। फाइव क्या कह रहा है? फाइव में अगर मैं कहूं तो देखो, if one chloro four methyl cyclohexane is treated with aqueous KOH, molecule draw करते हैं, वन क्लोरो फोर मेथिल साइक्लोहेक्सेन, ये तो होता है बच्चों साइक्लोहेक्सेन, वन पे क्लोरो हो, फोर पे अपना क्या हो, मेथिल हो। Cyclohexane treated with aqueous KOH, आप इसको एक्वस KOH से ट्रीट कर रहे हैं, रिएक्शन करा रहे हैं, both substitution SN2 and elimination E2 reaction occurred. ये लो, अब वैसे तो क्या है बच्चों, आप जो रिएक्शन करा रहे हैं वो डोमिनेटिंग SN2 का रिएजेंट, पर अगला आपको कंडीशन दे रहा है both substitution and elimination reaction occurred, मतलब दोनों रिएक्शन करानी है। आप तो ये मानो आपको इस रिएजेंट से एलिमिनेशन भी कराना है E2 और SN2 भी कराना है साइमल्टेनियसली इन कंपेरेबल अमाउंट, मतलब जो प्रोडक्ट बनेंगे वो दोनों कंपेरेबल हैं, तुलना करने लायक हैं। In total how many substitution plus elimination product would result. तो अगर आप ऐसा करते हैं, मतलब आप इसको E2 अंदाज से देखते हैं, आप इसको SN2 अंदाज से देखते हैं, तो कितने प्रोडक्ट बताओ बेटा जी। अगर मेरी SN2 reaction करे तो ये जो OH है ये जाकर के सीधा सीधा इस Cl को यहां से रवाना कर देगा, और रवाना कर देगा तो इसका मतलब मैं देखूंगा कि मेरे यहां पे OH की एंट्री हो गई, मेथिल यहां पड़ा है, एक बात, क्योंकि और तो कुछ रीअरेंजमेंट वगैरह तो होना नहीं है, और यही है। और E2 कराऊं तो मैं क्या ढूंढूंगा, Cl के पड़ोस में बीटा H, ये और ये है, और दोनों मुझे सेम प्रोडक्ट देने वाले हैं। सेम कैसा, ये डबल बॉन्ड और ये मेथिल यहां पे पड़ा, ये प्रोडक्ट। लेकिन यहां पे अपन कहें तो इंक्लूडिंग स्टीरियो भी कह रहा है वो, दो नहीं बताने, स्टीरियो देखो। अब इस मॉलिक्यूल की स्टीरियो क्या कहती है, इस मॉलिक्यूल की स्टीरियो कहती है कि यहां पे कायरल सेंटर है तो इसकी डेक्स्ट्रो एंड लेवो दो फॉर्म नेचर में, जबकि इसमें अगर मैं कहूं तो कायरल सेंटर तो नहीं है, लेकिन इसको मैं ड्रॉ करना चाहूं तो मैं एक तो इसको यूं ड्रॉ करूंगा, OH और मेथिल जो है वो सेम साइड में, और एक मैं इसको यूं ड्रॉ करूंगा OH और मेथिल अपोजिट साइड में, एक को सिस कह दें, एक को ट्रांस कह दें, ई या जेड कह दें, तो ओवरऑल ये दो, हालांकि दोनों में से एक्टिव कोई भी नहीं है, क्योंकि मैं यूं कट डालूंगा तो प्लेन ऑफ सिमेट्री दोनों में है, तो इनएक्टिव है दोनों फॉर्म, लेकिन दो तो है, दो वो, टोटल कितनी हो गई चार, तो आप आंसर दीजिए बच्चों फोर। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखिए इसके बाद, अब अगले में आपको दे रहा है वो सिक्स नंबर क्वेश्चन, देखिए क्या कहता है। सिक्स नंबर में उसने दिया आपको if two four dichloropentane, two four dichloropentane, ये लो बच्चों पेंटेन दिया, टू पे दिया, फोर पे क्लोरो दिया, तो टू पे फोर पे डाइक्लोरो पेंटेन है, is treated with one equivalent of Sodium ethoxide in ethanol. तो यहां पे अगर आप इसको सोडियम एथोक्साइड के साथ एथेनॉल के अंदर one equivalent of this, only one HCl is eliminated. तो आप जब ये रिएक्शन कराते हैं तो उसने कहा वन इक्विवेलेंट ही है आपके पास, आप वहां पे टोटल एलिमिनेशन नहीं कर सकते, आप एलिमिनेशन कर सकते हैं ओनली वन HCl का। आप या तो ये Cl किसी बीटा H के साथ निकाल दो या ये वाला Cl, ये इसकी लैंग्वेज है। गिव क्लोरोपेंटेन, पेंटीन, मतलब आप एक क्लोरो निकाल दोगे तो एक क्लोरो बचा रहेगा और एक डबल बॉन्ड आएगा, क्लोरोपेंटीन बनेगी। How many different chloropentene including stereo would be form. तो बेटा जी अपने पास क्या ऑप्शन है, दोनों के दोनों सिमेट्री में है। अगर आप ये लेते हो तो इसका बीटा एच ये भी है, बीटा एच ये भी है, और वही सेम कंडीशन इधर वाले के साथ है, इधर भी बीटा एच वही है और ये तो दोनों का कॉमन ही है, इधर वाला टर्मिनल ले लो। तो मैं यहां पे ऑप्शन एल्कीन के क्या ले सकता हूं, पहली एल्कीन जो मैं ले सकता हूं, मान लो मैं इसे निकाल रहा हूं तो बेटा मेरे पास इस तरह का क्लोरोपेंटीन बनेगा, और या फिर एक ऑप्शन ये वाला भी हो सकता है, ऐसे वाला क्लोरोपेंटीन बने। दो तरह के क्लोरोपेंटीन पे अपन बात कर सकते हैं, लेकिन आपको दो नहीं बताने, आपको स्टीरियो भी इंक्लूड करना है। तो बेटा ये जो मॉलिक्यूल है मेरा, वो मेरा जीआई शो नहीं कर रहा क्योंकि डबल बॉन्ड पे दो एच सेम है, पर कायरल सेंटर होने से डेक्स्ट्रो और लेवो दो फॉर्म इसकी दुनिया में है। जबकि यहां पे बच्चों ये वाला बॉन्ड जीआई भी शो कर रहा है, ये अपना कायरल सेंटर भी फंक्शन में है, तो एन का वैल्यू स्टीरियो सेंटर दो है, तो यहां पे स्टीरियो आइसोमर कितने होंगे, टू की पावर टू, फोर होंगे। तो फोर ये और टू ये, टोटल क्या आंसर आया, सिक्स आंसर आया बच्चों। ठीक है, चलिए और देखिए इसके बाद अगले में चले अपन, सिक्स के बाद सेवन नंबर पे आइए। सेवन नंबर क्या कह रहा है, सेवन नंबर कह रहा है how many different ketone on treatment with GR followed by hydrolysis can give two cyclopentyl two butanol. देखो टू ब्यूटेनॉल तो होता है बेटा इस तरह का, और टू पे ही साइक्लोपेंटिल, ये लीजिए बच्चों, आपको टू साइक्लोपेंटिल टू ब्यूटेनॉल ऐसा आपका टारगेट है, ऐसा आप बनाना चाहते हैं, और उसमें आप लेंगे क्या क्या, उसमें आप लेंगे बच्चों कीटोन, रिएक्शन कराएंगे किसके साथ, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट्स। तो आपसे उसने पूछा कि आप कितनी वैरायटी के ऐसे कीटोन ले सकते हैं जो आपको ये प्रोडक्ट दे दे। देखो बच्चों इसमें होता क्या है एक्चुअल में, यहां तरीका ये है कि अगर आपके पास कोई कीटोन होता है तो जीआर का आर नेगेटिव उस पर एंट्री करके उसे अल्कोहल में कन्वर्ट कर देता है थ्री डिग्री अल्कोहल में, जैसा आप देख रहे हो।
तो अब आपको क्या चाहिए, आप जो कीटोन बनाना चाह रहे हो उसमें मेथिल है, उसमें एथिल है, उसमें साइक्लोब्यूटिल है। तो आप ऐसा करो, दो पोर्शन तो कीटोन में ले लो और तीसरा आप जीआर से अटैक करा दो। कॉम्बिनेशन बनाऊं जैसे मैं, तो सबसे पहले मैं एक ऐसा कीटोन ले लेता हूं, ये लीजिए ब्यूटेन टू ऑन। अगर ऐसा लिया तो यहां मेरा अटैक करने वाला जो जीआर है वो ऐसा होगा और वो यहां जाकर के यहां अटैक करके वही वाला अल्कोहल मुझे दे देगा। अब बिल्कुल ऐसे ही अगली बार मैं क्या करूं, एथिल को मैंने इधर रख लिया और मेथिल को तो मैंने निकाल लिया, क्योंकि मेथिल को मैं वहां अटैक कराऊंगा मेथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड बना के, तो ये अटैक कराऊंगा तो ये दो ग्रुप मेरे पास पहले से पड़े हैं, मेथिल यहां आ जाएगा। अब एक, एक ऑप्शन और ले सकता हूं, वो क्या, कीटोन तो ले ही लूं, कीटोन पे दो ग्रुप देने, एथिल मेथिल दे लिया, एथिल साइक्लोपेंटिल दे लिया, तो एक अपन मेथिल और साइक्लोपेंटिल दे लेते हैं। तो अटैक किसका करा लेंगे, एथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड का, तो ये न्यूक्लियोफाइल बन के अटैक कर देगा, और तो कोई ऑप्शन ही नहीं। मतलब कीटोन ऐसे बनाओ जिसके दो ग्रुप आप वो रख लो, इन तीनों में से अलग अलग बदल बदल के, एक बार ये दोनों, एक बार ये दोनों, एक बार ये दोनों, तो तीसरा जो बच जाएगा उसका अटैक करा देना। तो बच्चों आपके पास कीटोन जो हो सकते हैं वो one two three, three variety के कीटोन आपके पास पॉसिबल है। ठीक है, तो जीरो थ्री आंसर दे दीजिए बच्चों इसका। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद एट नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, क्या कह रहा है। एट में कहता है how many different six carbon hydrocarbon on reductive ozonolysis give the same product shown below. आपके पास सिक्स कार्बन का कोई हाइड्रोकार्बन होना चाहिए और रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस मतलब आप उसको ओजोन, वाटर और प्लस जिंक देंगे, जिसमें होता क्या है, आ, कोई कार्बोनिल, आ, कोई अल्कीन होती है और बॉन्ड कट के कार्बोनिल बनता है। तो वो कह रहा है कि जो, जो आप यहां मॉलिक्यूल लेंगे वो सिक्स का होगा और सिक्स जब ऐसा करेगा तो वो आपको ऐसा देगा। तो बताओ आ, वो सिक्स कार्बन के मॉलिक्यूल की कितनी पॉसिबिलिटी। तो बच्चों ओजोनोलाइसिस की ट्रिक है कि बॉन्ड तोड़ो, ऑक्सीजन जोड़ो, ऐसे आप ओजोनोलाइसिस के प्रोडक्ट बनाते हो। तो इसका उल्टा चल लो, बॉन्ड ऑक्सीजन को निकाल दो और बॉन्ड को वापस जोड़ दो, तो आप वहां पहुंच जाओगे, प्रोडक्ट आपके सामने पड़ा है। तो आप उस स्ट्रक्चर तक जाना चाहते हो जिसने इसे बनाया। तो देखो कैसे बनाऊंगा मैं, मैं इस ओ को इस ओ के साथ निकाल दूंगा, इस ओ को इस ओ के साथ निकाल दूंगा, क्या होगा इसमें बेटा, ये ये दो कार्बन तो आप यूं मान लो ये, ये कार्बन पड़ा, एक कार्बन ये पड़ा, तो यहां पे आप <coughs> देख रहे हो एक दो, दो के बाद तीसरा इसका कार्बन, तो ओवरऑल यहां पे अगर मैं चलूं तो इस तरह से एक रिंग बन रही है। ये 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 वाला ये कार्बन है, इसके बाद दो और लेने थे तो दो मैंने और ले लिए, और यहां पे मैंने क्या देखा, इन दोनों के बीच डबल बॉन्ड है, यहां वाले कार्बन के बीच और यहां के बीच, तो यहां पर डबल बॉन्ड बना दो। अब ये ये इस कार्बन के बाद ये आया, इसके बाद अपन कहें तो यहां पे अटैच हुआ तो यहां भी पैकेज कितने का बना, वन टू थ्री का, तो वन तो आपके पास है, एक और ये दो और ले लो, ये लीजिए बच्चों। अब इन दोनों के बीच भी अगर अपन देखें तो कौन सी बॉन्डिंग आ रही है, मतलब इस कार्बन के बाद देखो तो डबल बॉन्ड स्टार्ट हो रहा है, ये लीजिए, ये ये आपका मॉलिक्यूल है बच्चों जिससे आप ये कर पा रहे हैं। एक तो ये है। अब अब ये समझने के बाद आप इसको दोबारा से फिर देखें, अब फिर से देखिए, ये यहां तो मैंने ये ओ ओ, मैंने कहा ओ निकालो, बॉन्ड को वापस जोड़ दो, तो मैंने उस पैटर्न से एक अणु निकाल लिया ये वाला। अब यहां पे मैं कहूंगा अपन ये वाला कर सकते हैं तो अपन ये भी तो कर सकते हैं, ओ और ये ओ, और बिल्कुल यहां से अपन करें तो ये ओ और ये ओ, तो लेकिन अब की बार क्या फर्क पड़ेगा, अब की बार एक दो तीन चार की रंग बनेगी, यहां पे एक दो तीन चार की रिंग बनेगी। हालांकि उसमें अब तुम्हारे पास चार चार आठ थोड़ी है, आपके पास कार्बन तो टोटल कितने दिखाई दे रहे हैं आपको, एक दो तीन चार पांच छह ही दिखाई दे रहे हैं। छह में आपको चार चार की दो रिंग बनानी। देखो ये वाले कार्बन तो दोनों में आएंगे, इधर वाली रिंग में भी आएंगे, इधर वाली में भी आएंगे, तो इसको तो बीच में रख लो। अब मैंने यहां चार की रिंग बनाई, तो चार की रिंग बनाई तो बच्चों यहां पे क्या था, आ, ये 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 वाले कार्बन के ऊपर जो चार की रिंग बनेगी, तो चार की रिंग बनेगी तो इसका मतलब ये जो ब्रिज हेड बन रहा होगा, एक चार की बिल्कुल इसके साथ और बनेगी, ये बन गई आपकी टोटल दो दो चार दो छह, ऐसा सा सिस्टम बनेगा। अब देखो जो यहां ब्रिज हेड बन रहा है उसके दोनों तरफ डबल बॉन्ड जा रहा है, एक इधर जाएगा एक इधर जाएगा। और बाकी अब अब आपको लगता है कि आ, मैच करना है, दोबारा काट के देख लो, ये लो बच्चों, ये लो बच्चों, काट के देखो क्या ऐसा बना क्या। यहां पे आप देखिए ये ये रहा, इसमें अपन गए तो यहां पे आपका कार्बोनिल बन गया, यहां पे भी कार्बोनिल बन गया, और इस तरफ अपन जाएं तो यहां पे कार्बोनिल था ही, और इसमें अगर अपन चलते हैं तो ये ये वाला सी एच टू और यहां पे इसके बाद आपका ये ये कार्बोनिल आ जाता है कार्बन के ऊपर। तो ओवरऑल देख लो एक दो तीन चार पांच और छह, बिल्कुल ये वही वाला मॉलिक्यूल बन जाता है, बस ड्रॉ करने का है। और इसमें भी अपन देखें तो वही स्थिति आती है, ठीक है। तो ये बच्चों दो मॉलिक्यूल के चांस, तो इसमें आपको क्या चलना था, रेट्रो ओजोनोलाइसिस, बैक चलना था, ओजोनोलाइसिस का प्रोडक्ट नहीं बनाना, प्रोडक्ट पे वहां जाना था। तो यहां पे आ, कितनी डिफरेंट सिक्स कार्बन के हाइड्रोकार्बन हो सकते हैं बच्चों, टू, तो जीरो टू आंसर दीजिए बेटा। नेक्स्ट देखो इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन में क्या कह रहा है वो आपको, नाइन में कह रहा है बेटा कि find the total number of stereoisomer for the most stable monobromo product formed. यहां पे अगर आप ब्रोमिनेशन कर रहे हैं, मोनोब्रोमिनेशन, एक ही ब्रोमो देना है और मोस्ट स्टेबल बनाना है, तो मोस्ट स्टेबल अगर आपको बनाना है तो इस पूरे मॉलिक्यूल में सबसे शानदार लोकेशन ये एच, क्योंकि जब इस एच को निकलेंगे निकालेंगे तो उसको बेंजीन का भी रेजोनेंस मिलेगा, पीछे से ये पाई का भी रेजोनेंस मिलने वाला, यहां से भी, तो सबसे अच्छी लोकेशन यही है। तो फाइनली हम कैसा प्रोडक्ट बनाएंगे, बेंजीन के पास वाले पे ब्रोमिनेशन हो जाएगा, फिर आगे डबल बॉन्ड है ही, फिर आगे तीन कार्बन पड़े ही हैं, ऐसा प्रोडक्ट बनेगा। तो इसके लिए आपको प्रोडक्ट जो बनाया total number of stereoisomer, तो बेटा ये एक कायरल सेंटर है मेरे प्रोडक्ट में, ये मेरे मॉलिक्यूल में जीआई सेंटर है, एसिमेट्रिक मॉलिक्यूल है, एन का वैल्यू टू है, तो टू की पावर टू आता है स्टीरियो आइसोमर, क्या आएगा, फोर आएगा बेटा, तो जीरो फोर आंसर दे दीजिए। नेक्स्ट देखिए इसके बाद अगला टेन नंबर, टेन नंबर में देखो बेटा क्या दिया है आपको, यहां पे पॉसिबल HYDROCARBON प्रोडक्ट बताने हैं। देखिए ये आपको देता है, ये इसमें आपको HYDROCARBON प्रोडक्ट बताने की बात कह रहा है, पॉसिबल HYDROCARBON. तो रिएक्शन आपको समझ में आ रही होगी, हेलाइड हेलाइड की कपलिंग रिएक्शन है, वुड्स रिएक्शन है, possible hydrocarbon product will be, कितने प्रोडक्ट बनेंगे। तो बच्चों वुड्स में उसने दो तरह के हेलाइड लिए हैं, तो आपको सेल्फ और क्रॉस दो ऑप्शन देने होंगे। लेकिन सेल्फ क्रॉस करने से पहले आप देखो क्या क्या स्पीसी आपके सिस्टम में है। सबसे पहली बात, आपके पास ये जो स्पीसी है इसका जब बीआर जाएगा तो यहां पे फ्री रेडिकल बनेगा, लेकिन वो जो फ्री रेडिकल है उसको अलग से मार्क करके देखो क्योंकि अगले ने स्टार दिया है। ये तो नेचुरली बनेगा, लेकिन इसके बनने के बाद बच्चों इस बॉन्ड के कट होने पे रेजोनेंस होने से ये वाली स्पीसी जहां पे से आपने बीआर निकाला वो तो स्टार से मार्किंग किया ही पड़ा है, वो तो वहां पे रहेगा ही, बॉन्ड बेटा यहां पे आ जाएगा और फ्री रेडिकल ऐसे, क्योंकि ट्विस्ट है, नंबर में सही नंबर में जाना तो आपको ये भी ध्यान रहे। ओके, अब उसके अलावा ये दो बन गए और इस आरबीआर में तो आपको पता है ये आर ही बनेगा, ये जब बी आर निकलेगा, ठीक। अब ये आपके पास फ्री रेडिकल है वुड्स में, इनको कंबाइन करने के बच्चों ऑप्शन क्या क्या है। सबसे पहले आप बात करो सेल्फ के, आर को आर से अटैच करो, इस वाले को इस जैसे से अटैच करो, इस वाले को इस जैसे से अटैच करो, क्योंकि वैसे अगर आप इस पे नहीं जाते तो फिर फिर आप सही आंसर पे जा नहीं पाते। इसकी सेल्फ, इसकी सेल्फ, इसकी सेल्फ, मतलब आर आर जो है वो आर से ही जुड़े। दूसरे केस में ये जो साइक्लोपेंटिल फ्री रेडिकल है, स्टार मार्किंग यहां पे हुई हुई है, तो यहां पे सामने भी बिल्कुल ऐसा ही स्टार मार्क वाला कार्बन आता और डबल बॉन्ड यहां लाता, ये हो सकता था। और तीसरे केस में अगर मैं कहूं तो आप ये देख सकते हैं कि ये फाइव वाला, फाइव वाले में मान लो ये स्थिति पड़ी है, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड वाले पे स्टार पड़ा है, तो उससे आगे वाली लोकेशन पे, मतलब इसी को इसी फॉर्म में ले लो भले, ये देखो जैसे आपको दिया है उसने, ये, ये दिया है, यहां पे ये दे रखा है बच्चों ये, तो दूसरे वाला अपन बिल्कुल इसी अंदाज का फिर यहां पे बना ले, तो इसमें बनाओगे आप तो इसके अंदर अगर यहां पे दिखाना है मुझे तो उसके जस्ट आगे वाले पर डबल और यूं दिखाओ और फिर इनको बॉन्डेड कर दो। तो ये आपके पास कौन से प्रोडक्ट आए, सेल्फ, क्रॉस के भी, सेल्फ के तीन तो क्रॉस के भी बनाओ। क्रॉस के बनाने जाओगे तो क्रॉस वाले के अंदर आप देखो क्रॉस क्या क्या करोगे, इसको इससे अटैच करो, फिर इसको इससे भी करोगे, फिर इन दोनों को भी आपस में करोगे, ये क्रॉस होगी, इसको इससे, इसको इससे और इनको आपस में, तो ओवरऑल तीन वो बन जाएंगे। टोटल कितने हो गए, छह। पॉसिबल HYDROCARBON प्रोडक्ट बताने हैं और एक्सक्लूडिंग स्टीरियो। अब आगे उसमें आपको ऑप्टिकल ज्योमेट्रिकल नहीं बताना है, ठीक है। तो ओवरऑल आपका आंसर सिक्स रहेगा और बिल्कुल इजी है। आप पहले उसके प्रॉपर फ्री रेडिकल बना ले। अगर आप सिर्फ इतने ही फ्री रेडिकल बनाते हैं तो आपका आंसर ठीक नहीं आया होगा। अगर आप ये बना लिया, फिर आपको पता है सेम को सेम से जोड़ना सेल्फ है, सेम को अपोजिट से जोड़ना, इसको इससे, इसको इससे, फिर इन दोनों को आपस में, तो ये क्रॉस है। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अगले सवाल पे चलते हैं। टेन नंबर के बाद आपके पास आया ये वाला सवाल। इसमें क्या कहता है आपको, आ, आप एक्स मेथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड लीजिए और एक्स लेन, एक्स का नंबर बताना, find out the value of X, X बताना आप। देखो बच्चों, इस एस्टर के अंदर इसको निकाल के और इसको इसने अल्कोहल में बदल दिया, मतलब रिएक्शन कैसी हुई, दो बार हुई, दो बार हुई तो दो मॉलिक्यूल तो यहां कंज्यूम हो गई, लेकिन यहां पे आंसर दो नहीं आएगा क्योंकि दो आता तो फिर खास बात ही नहीं थी। देखो यहां पे क्या था, जब आप सबसे पहले रिएक्शन शुरू करेंगे मेथिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड की, क्योंकि वो आपको यहां पे दिया गया है, फिर आप हाइड्रोलिसिस करेंगे, मतलब आप जितना चाहें उतना इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि प्रोडक्ट में दिखाई दे रहा है कि आपने अल्कोहल जो बनाया है वो यहां पे <clears throat> एक्सेस अटैक कराया तभी अल्कोहल बना, वरना वो कीटोन में बदलता। तो यहां जो मेथिल था वो मैथिल बच्चों इस एसिडिक एच को निकालेगा, इस एसिडिक एच को निकालेगा, क्योंकि जीआर का जो आर पोर्शन होता है वो बेस बन के एसिडिक एच को एब्स्ट्रैक्ट करता है। इस पूरे प्रोसेस में दो मॉलिक्यूल लग जाएंगे और उसके बाद एक तीसरा मॉलिक्यूल और जाएगा, C S three M G B R का एक तीसरा मॉलिक्यूल जाएगा, वो यहां जाके इस लिविंग ग्रुप को निकालेगा। तो ओवरऑल पहली बार में आप देखेंगे यहां पे इस तरह का एक केस बनेगा, यहां पे सी एस थ्री आ जाएगा और फिर यहां अपन कहें तो इसके ऊपर S negative M G B R आ जाएगा, फिर इसके बाद अपन कहें तो यहां पे O negative M G B R आ जाएगा। ये तीन मॉलिक्यूल यूज हो गए बेटा। अब उसके बाद एक मॉलिक्यूल और आएगा C S three M G B R, जो यहां जाके अटैक करके इसके लिए फिर सॉल्ट बनाएगा। फिर उस बने हुए सॉल्ट को जब आप हाइड्रोलाइज करोगे, क्योंकि हाइड्रोलाइसिस भी करना है, तो हाइड्रोलाइसिस में वो जब अल्कोहल बन रहा होगा उस समय बेटा इनका भी हाइड्रोलाइसिस होके ये रिकवर हो जाएंगे। रिकवर हो जाते हैं तो बच्चों ये दिखते अपने को ऐसे हैं कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं किए, पर सबसे पहले रिएक्शन इन्होंने की थी, तो जीआर के टू मॉलिक्यूल इन्होंने कंज्यूम कर लिए और बाकी टू तो सीधे सीधे भी पकड़ में आ जाते हैं। लेकिन आंसर आपको क्या देना है, जीरो फोर, चार मॉलिक्यूल लेना है बेटा। चलिए नेक्स्ट देखिए बेटा, इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व में क्या कहना चाह रहा है वो, ट्वेल्व में आपसे कह रहा है how many substrate will rearrange during S N one. S N one में रीअरेंजमेंट होता है, पर कौन सा सबस्ट्रेट रीअरेंजमेंट करेगा? तो बेटा ये मॉलिक्यूल रीअरेंजमेंट इसको करना होगा। क्यों? क्योंकि जब Br निकलेगा तो कैटायन टू डिग्री बनेगा और अगर वो यहां से H नेगेटिव शिफ्ट कर ले तो अपडेट हो सकता है, बिल्कुल करेगा। अगले में रीअरेंजमेंट क्या कराओगे बेटा, टू डिग्री है, रीअरेंजमेंट के बाद वन डिग्री नहीं बनने वाला, टू भी नहीं बनने वाला, छोड़ दो। आगे वाला फिर रीअरेंज होगा, क्यों? क्योंकि ये ये जब रिमूव होगा टू डिग्री कैटायन, फिर ये यहां से बेटा पूरा मेथिल शिफ्ट करके थ्री डिग्री बनेगी। अगले में जाएं, रीअरेंजमेंट की कोई डिमांड ही नहीं है, डायरेक्ट ही Best बनेगा, उसके बाद और अपडेशन नहीं होगा। यहां जाएं बेटा बिल्कुल रीअरेंजमेंट होगा, क्योंकि निकलने के बाद टू डिग्री बनेगा और फिर यहां से मेथिल का जंप करके थ्री डिग्री हो जाएगा। यहां पे कोई रीअरेंजमेंट नहीं चाहिए, कारण टू डिग्री बनना और अपडेट हो नहीं सकता। यहां जाऊं बच्चों, इसके निकलने के बाद रिंग एक्सटेंशन होगा, पांच की रिंग छह की बनेगी, बिल्कुल रीअरेंजमेंट में रखिए इसे। इस वाले में भी ऐसा ही है, इसके निकलने के बाद चार की रिंग पांच की बनेगी, रीअरेंजमेंट होगा। इस वाले में भी इसको निकालने के बाद ये आ, ये ये अभी टू डिग्री है, फिर ये कौन सी लोकेशन पे जाएगा, थ्री डिग्री, और थ्री डिग्री में भी एलाइलिक, तो इसे भी लेना है। इस वाले में क्या करोगे बेटा, बी आर निकालने के बाद डायरेक्ट एलाइल बन रहा है, तो ओवरऑल one two three four five six, six molecule हैं जिनको रीअरेंजमेंट भी करना है। ठीक है, इजी क्वेश्चन था, अगर आपका कंसेप्ट अच्छा है इसके बारे में तो कोई ज्यादा दिक्कत इसमें नहीं आई होगी आपको। चलिए और देखिए इसके बाद लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों। तो ये आपका क्वेश्चन था इसमें क्या कहना चाह रहा है, find out number of reaction those product which retention of configuration. आपको वो रिएक्शन देखनी है जहां कॉन्फ़िगरेशन रिटर्न होता है, सेम आता है, धारण, एक होता है प्रतिपन, एक होता है धारण। तो आपको ये पूछ रहा है कहां पे SN2 है, कहां पे SN1 है, कहां NGP है, कहां SNI, क्योंकि ओवरऑल समरी है कि SN2 में इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन, SN2 में इन्वर्जन होता है, SN1 में इन्वर्जन प्लस रिटेंशन दोनों होते हैं, ठीक। क्योंकि रेसमिक मिक्सचर बनाते हैं तो इन्वर्जन भी रहेगा, रिटेंशन भी रहेगा। लेकिन SNI जो होती है इंटरनल न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, जैसे अपन SOCl2 से पढ़ते हैं, उसमें अपन कहें तो क्या होता है, रिटेंशन। और उसके अलावा NGP, SN NGP जो आता है उसमें भी दो SN2 लगातार होने की वजह से रिटेंशन आता है। चलो बाकी ऑप्शन देखते हैं। जैसे मुझे ए रिएक्शन दी, ए में आपको मालूम है पोलर प्रोटिक वाटर दिया हुआ है, SN1 pattern से चलेगी, और SN1 में बच्चों रेसेमाइजेशन अगर बताते हैं, बिल्कुल मेरे को कायरल मॉलिक्यूल दिया, रेसेमाइजेशन होगा यहाँ पे, रेसेमाइजेशन के चांस यहाँ पे बन रहे हैं। तो जब मैं वो प्रोसेस कराऊंगा तो उसमें रिटेंशन भी होगा, इन्वर्जन भी होगा। तो उसने आपको कहा find out number of reaction those proceed with retention of configuration, मतलब आपको वहां पे बताना है कि धारण होना चाहिए, रिटेंशन होना चाहिए। तो उसने ऐसा नहीं कहा केवल रिटेंशन, माने रिटेंशन हो तो रिटेंशन के लिए मैं इस, इस ऑप्शन को ले सकता हूं। बी वाला जो है मुझे नहीं लेना चाहिए, क्यों बेटा, मेरा जो रिएजेंट है वो SN2 का है और SN2 में इन्वर्जन फेवर करता है, तो ये नहीं लेना। सी में जाना है तो बिल्कुल आपको मालूम है अल्कोहल पे SOCl2 की रिएक्शन विदाउट पिरिडीन कौन सी होती है, SNI होती है, और SNI में जिस लोकेशन से वो जा रहा है, डैश पे जा रहा है तो डैश पे ही Cl आएगा, ठीक है, तो ये अपने आंसर में आ जाएगा। आगे वाले में जाएं बच्चों, अपने को आंसर नहीं लेना चाहिए। KCN का CN minus SN2 pattern से चलेगा और SN2 में अपन को मालूम है कि कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, इन्वर्जन करता है। तो इस पेज पे आपके पास कितने आ गए, दो आ गए, ए और सी आ गया। अगले पेज पे और देखते हैं, इसके बाद नेक्स्ट पेज पे यहां तक फाइनल कर लिया आपने, कितने कितने मॉलिक्यूल हैं जो रिटर्न करेंगे, रिटेंशन जिनमें दिखेगा वो होगा दो मॉलिक्यूल में। अब देखो बच्चों अगले पेज पे ले चलता हूं आपको, नेक्स्ट पे देखिए आगे वाले में और चार मॉलिक्यूल हैं, इसमें क्या दिया है आपको, यहां पे देखो बच्चों ये जो ई है इसमें क्या होगा, एक्वस KOH में सबसे पहले बच्चों ये लोन पेयर यहां पे एनजीपी इफेक्ट दिखाता हुआ इसे भगा देगा, ये SN2 हो गई बैक अटैक, फिर ये वाला OH यहीं पे आ जाएगा और वापस कॉन्फ़िगरेशन मेंटेन कर देगा, मतलब Br वाली जगह पे OH आएगा। एनजीपी की वजह से यहां भी रिटेंशन होगा।
इसमें जाऊं तो बच्चों एनजीपी के लिए जो ग्रुप होते हैं वो सेम साइड नहीं होने चाहिए, एंटी होने चाहिए, तो एनजीपी हो नहीं पा रही, नॉर्मल आपकी SN2 होगी और नॉर्मल SN2 के अंदर रिटेंशन नहीं होता, इन्वर्जन ही होता है। अगले में गए NaI acetone, बिल्कुल SN2 है, पर इतना मत देखो, आगे देखो, इस SN2 में आपका आई जो है पीछे से जाके Cl निकालेगा और फिर उधर लगे हुए आई को ये KSH, ये फिर एक बार SN2 होगा और दो बार लगातार SN2 होने की वजह से जिस साइड आपका क्लोरो है वहीं पे SH आए, क्योंकि एक बार SN2 में इन्वर्जन, फिर दोबारा SN2 में रिटेंशन, सेम कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा बच्चों, एक बार आई बैक साइड में और अब वहां पे आई जब होगा, मतलब जब ऐसा प्रोडक्ट होगा, आई आई यहां होगा, CH3 होगा, फेनिल होगा और यहां पे अपन कहें H होगा, तो अगली बार KSH लाओगे तो वो भी तो बैक अटैक करेगा, तो बैक अटैक करेगा तो फिर SH यहां आ जाएगा, CH3, phenyl और H। तो अब आप फर्स्ट से लास्ट वाले को देखेंगे तो आपको लगेगा रिटेंशन हुआ है, तो थोड़ा स्पेशल वाला था ही। अब लास्ट वाले में देखें बच्चों, SOCl2 अकेला आता तो SNI, pyridine लेके आया है तो SN2 mechanism, तो ये अपन को अपने आंसर में नहीं लेना है, SN2 में इन्वर्जन होगा। तो यहां इस पेज पे कितने हुए, दो, पीछे पेज पे कितने हुए थे, दो, टोटल आंसर कितना हो गया, चार। क्लियर है बच्चों? तो ये आपका पेपर था, ये आपका इस सेगमेंट का, डी सेगमेंट का लास्ट क्वेश्चन। तो आपको सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा बच्चों, बिल्कुल इसको आप कहीं कोई आपको प्रॉब्लम लगी है तो वो अपन ने सॉल्व करने की कोशिश की है बेटा। बाकी आप लगे रहिए, तैयारी करते रहिए और अपनी रैंक को इम्प्रूव करने का काम करिए। जय CLC बच्चों, फिर मिलते हैं।